अब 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 कि अब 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 हलो भाई वेनों आवाज आ रही मेरी जल्दी सकंफर्म करिए आज important दिन है देखें कौन कौन जूट चुका है हमारे साथ हमारे साथन चतुरता जी जूट चुके हैं अब अब सब का स्वागत है धूस सीकर जी जूट चुकी है हमारे साथ कह रही है कि I am time on time गुड़ा जी कह रही है कि आ रही है बहुत बहुत धन्यवाद और इजूनाज जी भी हमारे साथ जूट चुके हैं आजकल प्रेंच हो गए है और हुला बोल लाए है आपको भी हुला सर्ट नियू वन जी जूट चुके है कह रहे है नमस्ते जी नमस्ते आपको हमारे साथ अभी कुछ देर में जो है हमारे अजय आरया जी जूट जाएंगे अजय आरया जी कह रहे है कि जल्दी जल्दी आप लोग शेयर कीजिए सो लोग जैसे ही क्रॉस करते हैं हमारे साथ अचे भाई हमारे जुड़ जाएंगे तब तक हमारे साथ हमारे पार भाई जुड़ चुके हैं पार जी सागत है आपका क्या हुआ लेट हो गया आज आपको और थावाज आ रही है मेरी जी भीया आ रही है नमस्ते सभी को आपको नमस्ते भीया नमस्ते कैसे हो नमस्ते मज़ा आ रहा था एक जगह की थोड़ी किसी की बगबग सुन रहा था अभी जैस्ट फिर मैं बोला आ जाता हूं यहाँ अब इनों कुमार जी अब पूछ रहे हैं कि हीटे डिबेट्स नरूर नरूटो आर्या भाई क्यों आते हैं वो थोड़ा बिजी हैं धर के कामों में बिजी हैं कुछ सिच्वेशन से इस वजह से आजकल जोइन नहीं कर पा रहे हैं बट वह बहुत जल्दी आएंगे अब प्रशना आया है कि आप आज लिए नमस्ते फी टे डिवेट्स यह नमस्ते नमस्ते बाबु ठीक है हमारे सो विवस क्रॉस हो गए हैं हम अजे को वेलकम करते हैं अजे जी आप रेटी हो तो अपना हैंडरेज कर दीजिएगा और हम ये चला देखते हैं कुछ अच्छा सा चतुर वर्णम मया शश्टम गुड करम विभागशा इससे लिए कुछ बाते भी होने वारी हैं और अजय जी जुड़ चुके हैं हमारे साथ अजय जी कैसे हैं अरे बढ़िया नमस्ते अभी को नमस्ते नमस्ते क्या हल है अरे मस्ते बस फड़ा भी मारो गए अभी मस्ते अभी मस्ते अभी अभी हमारे भाई जो हैं वो अच्छाइबी से लड़के आ रहे हैं अरे यार क्या अजय बदनाम कर दोंगे अजय का निया अजय कि थोड़ी तव्यद वस खराबती अभी कैसी आजय बाइब बताईए अरे मस्ते है आपका दोबारा वापस ऑनलाइन आने की आपको ऑनलाइन ही रहेंगे वेकली स्ट्रीम करेंगे वाब भाई वाई आप सब के लिए खुश ख़बरी है कि जिनके नाम से जिनके जाने के बाद भी जिनके नाम के गुनज गाये जा रहे थे इमान यूनियन के चैनलों पे वो दुबारा आ रहे हैं तो काफी डर का माहौल है वो डर हम आज आपको दिखाएंगे भी और गुलाफ ही कि है हमारे भाई के लिए हमारा भाई वापस आया है मुझे तो अपडेट भी नहीं क्या चल रहा है सब अरे सारा अपडेट देता है तुबको आज सब को सब को रिव्यू किया जाएगा यह देखो समर कुमार जी का पहला गुलाब आया है आपके लिए गुलाब के जाए लिए निको मैं हमेशा देखता हूं हमारी प्यार बहुत दिल भी आ गया है गोभी का फूल भी आने वाला होगा अरे निया आइकॉन आ गया है ना तो कल मैं साहिल की स्ट्रीम में देख रहा था कि हाँ गुलाब पेकने कली कहा गया तो लोग गोभी के पूल पेक रहे थे हैं यह आ रहा है यह वाला यहां के वाला यह बहुत है अन्षिका शुकला जी अनुराग यादो जी आपसे कुछ जदा यह देखिए क्या क्या सभी फूल आ गया है वाई सभी भाहियों को बहुत बहुत दन्यवाद अनानासी आ गया है आपके लिए अजी भाई बरो साना कोई को तुमने क्या बताया भाई नाम भी बरो से वाला और अजी अगया है हाई अन्ने ऐक अपंत किया बढ़ाती है अन्यवाद ना मिए कुछ कि अधिकैंन कि आची अर्थ में ने कृइब च्चल इन बाई च्चल ऑज क्ट अरव्रक ने थे daha मटविश, खकी अन्यवे अने और नीपार्थ में जोबैस अधिकों बहाई आँम प देखके लगता है मतलब तुमको देखके उन्हें खुशी नहीं हुई मुझे वैसे लग रहा है वो वाली खुशी नहीं हुई अच्छा, coming back to the point, कैसे हो अजय? अजय जी हमारे शायद इदर उदर हुए हैं, अजय कैसे हो, बताओ, क्या प्लान्स हैं कैसे अब आगे क्या करना चाहते हो और क्यों इतने दिन तक नहीं आ रहे थे? अरे याद देखो हम हैं कुछ काम में फज़े थे हाला कि हम नहीं बताएंगे अब हमारे गूप में दो लोग हो गए जो पर गुरुकुल से पढ़े हुए होंगे यह कंप्लीट करने के बाद क्या बनुगे ज़े जो गुरुकुल में कर रहे हुआ विद्या लंकार है पहत्रीन पहत्रीन हमारे सुपर स्टेट भी आ गये हैं कह रहा है हाफ स्टाल जी कह रहा है भीया में को शैव मत में जाना है कोई सुझाओ जी बिल्कुल आप जॉइन कर सकते हैं कश्मीरी शैवपंद से हमारे भाई हैं वह आपको अच्छे से बता देंगे कौन-कौन से पुस्तक हैं पढ़नी है आप उनको पढ़ सकते हैं उसे सुझाओ भी ले सकते हैं मलंग जी ने हमें सही हुग दिया है बहुत बहुत धन्यवाद त्यारे भाई तो आज हम लोग ने एक नई चीश शुरू की है कि तुमारे तरह उसे बैग्राउंड नॉइस आ रही है बैग्राउंड नॉइस को हम देखते हैं कि हम लोग जो है शुरुआत के जो पंद्रा मिट होते हैं वो अपनी ओडियंस के कुश्चन आंसर के लिए रखते हैं उसके बाद जो है अपना पूरा सिस्टम जो रहता है उसको शुरू करते हैं तो आज हमारे साथ अजे भी जुड़े हुए हैं जो डिवाइस डिसकनेक कर चुके हैं भी डूमेंट लिए को इश्चन नहीं है भी आ जाएंगे तो हम अपनी कूप रथा शुरू करते हैं और आपके प्रशन लेना शुरू करते हैं आजे समझ गया है हां तो अब आप अजे भी आ गये हैं तो अजे को भी टैक करके कुश्चन पूछ सकते हैं और पहला कुश्चन आया है गुड़्डा जी के तरफ से अब अच्छा पॉड्कास्ट होए वह आपका परसों है और जो पॉड्कास्ट होगा वह सुल्ताना जी के साथ होगा इंट्रेस्टिंग पॉड्कास्ट होगा हम कंड़क्ट करेंगे क्योंकि इस बार वाले पॉड अब कि इस चीज़ते वाई वो तो तुम और बहुसे वाला ही जानते हैं मोविनों की बात कर रहे तो नहीं वाई मोविनों के बिलकुल नहीं है इजुना जी पूछ रहे हैं कि आस्क ब्रमराक्षस अकल बढ़ी या भैस भाई अगर साइज में तो भैस ही पढ़ी है यह क्या बहुत खतर नाक आवाद लेके आई है फैज इजी ओ भाई कह रहे हैं आज अब बहुत ज़्यादा ते जा रही है अ तुम आदा मार्क भी नहीं सेट कर सकते हैं आप टीक है यहारा सेट कर दिया फ्लोर कम करो अउटमेटिक है अउटमेटिक है मेरे पास एक्सेस थावने कर दिये को चालो फैज इजी ओ जी कह रहे है आसके प्रमराक्षा सजे भिया और पार्त भिया सब एक बार बोलो दो कयो शूतिया है नहीं हम ऐसा नहीं बूलेंगा क्या कहते हो क्यास अरे क्यास हमारा प्यारा भाई है एर चूतिया मत बोलेंगे और क्या पता क्यास क्याड़ी हो इक्सेक्ली दीजे जी कह रहे है हीटे डिबेट के मेडिटेशन करके सूपर पावर मिल सकती है पर पावर आजे इस हां बताओ सूपर और कैसी चाहिए वह लेदर भी मदली नहीं बहुने मिलेगी देके जिन चीजों को हम अभी नहीं समझ पाते हैं तो वो चीज हमारे लिए सूपर ही होती है तो अभी आपकी जो सिती है मेडिटेशन करके तो नहीं मैं नहीं कहुंगा को इसी चीज़ जाएंगे योग-धर्षन पड़े योग-धर्षन में कोच शिध्धिया आए वह आपको मिल देखे योग से मिलेगी मेडिटेशन करके अगर आप सिफ मेडिटेशन करते रहेंगे तो जो है आप बुद्धिस्ट हो जाएंगे और बुद्धिस्ट तो नहीं होते हैं एक दिन वाल गाया हो जाएंगे अपने अप्रोटे वेट गीर हो जाएंगे इग्जाक्ली शुन्य में भी लीन हो जाएंगे पर अपरागत रूप से भी और आबाती में भी तो डीजे भाई कहा रहे हैं कि आस्क अजे भाई क्या में डिया जा चुका है कि अध्याए आठ श्लोप पांच और शेक्स पें करोगे क्या बाव उसके पर पूरी स्टीम कर दी जाएगी अजय तुमको कुछ कहना हो तुमको कुछ करना हो तो बता सकते हैं अब देखना पड़ेगा तो को देखिए लेते हैं अगला देखना पर हाँ कि अध्याइब करते हैं इसमें कुछ को प्राप्त करते हैं इसमें कोई संशे नहीं है इसमें बिल्कुन कोई जै, तो इसमें बल्कुन कोई प्रोब्ल्माटिक नहीं है जिसरूप को ध्यान लगाए है ब्रह्म को आदियात करते हैं और तो ब्रापऴ को वह जारा है एसा भी नहीं है कि मतलब सोच लिया क्रिशन जी के बारे में और लास्ट में जिसे कमा पढ़ लिया है अब लोग ध्यान देख जा कि क्या होता योग दर्शन में वैसा दाला देहान जान देन कि बैट के बस सुन दिया क्रिशन प्रिशन हो गया यह दूब ही हो जाएगा ना जो अपने अबित्यू समय में जो खुश भी ध्यान लगाता है जिस तरब भी उसका ध्यान जाता है वो उसी प्रकार उन चीजों को ही प्राप्त करता है जो उसके ध्यान में आता है लोग कहते हैं कि वित्यू का आता है यह जब इसकी फिशक को पहले आपके सामने से आपका पूरा जीवन गजर जाता है तो जासा जीवन जीएंगे वेसा नतिम समय में आपके मन में ध्यान आएगा कि अजय को पर पहला टार्गेट करें इंगे लुग नाम कमेंट कि अजय को लाइब करेंगे कि इसको करें इसका नाम ले जब लेना बहुत से बीच में तब तक आपके कमेंट करेंगे तब तक हम इसको मिस्स नहीं करते हैं और अच्छा हां मैं उस पर थोड़ा सा क्लारिफिकेशन देर देना चाहता हूं क्योंकि कुछ मुमिन भाई हमारे जो हैं वो इस तरीके से प्रिजन करने का प्रैतने करेंगे कि तुमारे गीता में भी यही लिखा हुआ है नहीं ऐसा नहीं लिखा हुआ है जैसा जीवन आप जी अंतिम समय में कुछ ऐसी चीज़ा है कि कटोरा लौ मुझे मूपना है बागके जिसको कड़ी से कड़ी मिलानी हो वो मिला सकता है जानते हुआ कि इसके अंतिम शब्त थे जानते हुआ है इस वह मुद्ध वाले है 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 अब उनके ध्यान में तु जो है भगवान कृष जो यह आसमान और जमीन को अलग करने में बिग बैंक दिखाते हैं उसका कंपैरिजन किया जाएगा ना सदिये सुक्त से बहुत इंट्रेस्टिंग स्ट्रीम होगी आज ये के लिए क्वेशन आया अभिनो कुमार जी का कि पहला टार्गिट कौन होगा वह सबके कमेंट ले लेते हैं देखे किसको किया गया है अरे ये बड़ा आपने अंब्रेला टम बोल दिया भाई ये देखो अरे लेकिन कौन सा ये भी सही है कौन सा मुलना कौन सा दीजे जी कह रहे हैं कि आज करजे भाई हीटे डिबेट्स मुझे पहले से अध्यात्म में रुच्छी थी पर कोई गाइड करने वाला नहीं था बट यूटूब के माध्यम से आपकी कृपवा से बहुत कुछ सीखने को मिला है और आग अंकित कुमार जी कह रहे हैं आस एक स्ट्रीम प्रेजर्वेशन ऑफ वेदास पे अब अजय आ गया है अब पिल्कुल स्ट्रीम की जाएगी पिल्कुल की जाएगी अब इग्जैक्ली होता गया ना जै कि तरस फूली सी फिट बैक आ रही है कि अब मतलब जैसे एक्स मुसलिंस की वज़े से उन की स्ट्रीम देखते हुए हमारे लिए प्रेजर्वेशन का हमारे लिए खुद के लिए भी प्रेजर्वेशन का मतलब हो गया है कि सनत और मैनिस्क्रिप्ट राइट अल थैंक्स टू मिस्टर पिंकी पिर्णी तो उसको समझाया जाएगा डीटेल में इसके बारे बात तो सबको ऐसा लगता है ना कि अगर और टेडिशन है उसमें एक चेन होगा कि इसने सुनाया इसको ऐसा नहीं होता है ठीक है अगर तुम यह चेन बना के चलो को सपोस कर लो कि इतने साल रख पाऊगे इसको 200 साल तक 500 साल तक 1000 साल तक भाई फिर उसके बाद वो जितना बड़ा वेद नहीं होगा उससे बड़ी तो केन का नामे हो जाएगा केन का नामे आदा रखोगे वेदी आदा रखोगे Exactly और कौन उसमें क्या मिला दे रहा है आप कैसे बता पाएंगे कोई कहता है मैं किसी का अपमान नहीं कर रहा कि जो आयत बकरी खा गई थी उसमें पाँच बार एक बड़े मर्त को दूत पिलाना है कोई कह रहा है दस बार पिलाना है कही तो एक ही बात गई थी ना तो वो तो दुनिया के सबसे बड़े मूर्ख हैं जो chain of narration को proof मानते हैं authenticity का in fact ये counter proof है कि ये चीज authentic नहीं हो सकती क्योंकि ये 50 लोगों से हो के आ रही है chain of narration तो तुम्हारा loophole दिखा रहा है कि भाई ये हो चो कि तुम्हारी पूरी कुरान की transfer हुआ है जो वो एक बंदे से हुआ है वो एक बंदा कभ का जुड़ बोल दिया होगा विशन पता ही चलनेगा पता ही जलनेगा पता ही बंदे बंदे बंद कर रहे है लिटरली गजर चूती होते हैं ये लोग शौरे सिंग जी कह रहे हैं आस सर कें यू क्लियर माइड डाउट विए रियल आर्यन और आर्यन कें फॉम आउटसाइड और रॉट हिंदुजम विद देंसेल्ब्स हिंदुजम का मैं अपना परजी बाते हैं मैं अपना पस्पेक्टिर रहा हूं मैं चाहता हूं वजह इस कि मानते हैं कि इतिहास का वर्डन नहीं किया गया है और हम भी नहीं कह रहे हैं कि इतिहास का वर्डन किया गया है लेकिन जिन जगहों के उदाहरन लेके आपको चीजों को समझाया गया है वो जगह भारत में ही है तो वैदिक धर्म आपका अपना धर्म है वैश्विक धर् प्रक्रण आते हैं वो भारत के ही आते हैं तो आरेन हो सकता है आरेन उन लोग को कहते हैं जो बाद में आये या पहले आये या थीरे-धीरे आये वेद आपका इंडिया का हिए दोक्टर नीज राये ना उनका वो देखो पॉड काई साइंटिस्ट एमोजनेटिक साइंटिस्ट पूरा डिबंग है वो सिनॉली के अंदर भाई तुम बोलता है इन्होंने के अरेन इंडियर माना था मैस्टु मैक्स अरेन लिए ने अरे तीने यार साल मैस्टु मैक्स मान अरे उससे पुराना अरे इंडिया ने मिल गया भारत के अंदर वहीं सिनॉली ऐसी जगां मिला है जो कि उदर साइट पढ़ता भी नहीं है बहुत इंटीरियर में है वहीं एक बात बताओ आरेन इन्वेयं का नाम तुम किसी का अतियाद उठागे देखो भारत का किसी का अ पारत का उठालो माना पता उठालो एक तुजड किसी आज तब चर्चा हुई ही नहीं कि हम बाहर से आए कभी बात के अंदर इस ता डिवेटिंग तर राय फिर भी कभी बात ही नहीं हुई एक बात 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 है पार्ट तुम कुछ पह रहते हैं जी मैं वह अमरकोष्ट के साथ तीन में मैंने पढ़ा था वहां पर तो आरे शब्द का पूरा आपको आर्थ समझाया कि कुलीन वेक्तियों को जो स्वेत वस्तर धारन करते हैं यानि कि उच्छ स्वेश्ट को जिनकी विचार स्वेश्ट होते हैं उस तरह के लोगों के ग् अब पहले तो यह आप सबसे अनुरूत है कि आर्यन कहना और धर्मा कहना और कर्मा कहना यह तो छोड़ दीजिया पूरा बोली है कर्मा धर्मा आर्या आर्यन यह सब छोड़ दीजिया आर्यन कुछ नहीं होता कुछ होता ही नहीं है आर्यन हमारा शब्द है यह गुड़्डा कहा रही है जैसा करोगे वैसा भरोगे बिल्कुत से कह रही है डेवी जी आपके लिए राया यह अजे जी वाजिदी जी को मतब़ा अपने टार्गेट की बात पूछी थी वाजिदी जी आज जायत पटेल आया है आप चाहते हैं कि मरे हु को समझ जी का है वाजिदी को नुमैट जी का है मुफ्ती डोरेमौन हमने नाम करन कर दिया है जैनका डोरेमौन मुफ्ती साधान चतुर्ता जी कह रहे हैं कि आज ब्रह्मराश्चस मैंने तत्यूबूद दो बार पढ़ लिया पर समझ नहीं आया क्या मैं गधा हूं बिलकुल सर और दूसरी बात है कि आप सत्यात प्रकाश पढ़िए अगर तत्यूबूद नहीं समझ में आ रही है तो अगर सत्य प्रकाश से आपके संका का समाधान नहीं हो रहा है तो तत्यूबूद पढ़िए मैं अपनी जर्नी बता रहा हूं आपको दस्यौद जी कहा रहा है कि आज प्रहमध्ष्य संलीना भावी के साथ पोड कास्ट क्यों नहीं अई है इसर वो भाव नहीं बीटिक भी ना समझ में आपको पढ़ ले ना भाई फिर कुछ नहीं है किसा है कि हमारे पहरे पैनलिस जो है अपने पुरानी हिटे डिबेट की टीम कंप्लीट हो गई है इस दुना से भी प्रशन कर सकते हैं आप कि क्या अंजाने में किए गए कार अगया करंफल बनता है अजे कर अंधा इतना सिंपल नहीं है मेरे भाई विवेक या आप सांस भी लेते हैं तो आपका करफल बन रहा होता है अच्छा दूरा देखो एक एक जामपल में देता हूं लाइक तुम गाड़ी चला रहे हो और तुमने किसी को ठोक दिया और तुमने जान बुझ के नी ठोका फिर भी तो तुमने पाप तो कर दिया ना यार तो तुम्हारे लापरवाही के वज़ा से वह अन जाने से हुआ है ऐसा ही समझो ऐसा नहीं कि पूरा चुड़ जाओ गया है तुम गाड़ी ऐसे चला रहे हो और अगर वह आकर सामने से भीड़ जा रहा है तो तो मुझे ने लगता कि कोई पात है नहीं फिर कोई करम पले अग नहीं कोई बच्क है आपके निकाल कर लेसा है तो आपकी लापरवाही है ना वहां पर नहीं रहे हैंख कारम का क्या फल में यह दुनिया में कोई नियुक्त किस कारम का क्या पल है को बता ही नहीं हां कि इस दिन स्ट्रीम के लिए आइडिया कतम हो जाएंगे मेरे पास यह कि जिस दिन स्ट्रीम के लिए आइडिया कतम हो जाएंगे प्रेपरेशन नहीं रहेगे वही स्ट्रीम दुबारा कर लेंगे शुहम संग पूछ रहा है आजए भी आवाजदी को ठेल दो करते हैं के वाजदी नहीं अधार बार मेरे पास अधार आज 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 ही ठोग देते हैं है को इस दिए कि ए आज ही ठोटेते हैं मतलब क्या ही बूला जाए नारायन को स्वामे जी कह रहे हैं आस्क हाव इस भाष्य और भागवत पुरान अभी पढ़ा नहीं है रिपो कुछ उसके बारे में कह नहीं सकते कुंदर शर्मा जी कह रहे हैं कि आस्क ब्रह्म राक्षास भी लव यू वोईस बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे भाई कि अध्युक्त बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे भाई कि ठीक है पंद्रा मिट हो गये हैं बहुत बहुत धन्यवाद आप सब का जल्दी जी जितने भी सूपर चैट आएं सूपर चैट लेकि फिर हम स्ट्रीम शुरू करते हैं बागी एक हमारा अल्टरनेट चैनल है उस पर वो पूरी फुल स्ट्रीम जो है वो अपलूट की जा चुकी है अगर कोई मेरा प्यारा भाई है तो डिबेटर्स कॉर्णर की जो लिंक है वो शेर कर दें और वहां से आप देख सकते हैं बागी देखो जिन वगेरा जैसी कोई चीज तो होती नहीं है अजय है यह यह तो हमनों को भी पता है तुमको पता है अब वहां पर जो लोग थे लंबे चोड़े और मतलब मुझे नहीं लगता कि कोई और हो सकता है बहाई कद काठी भी जो है वो हमारे जाटों से मिल लई है हमें पता है जिन तो डेफिनेटली नहीं होते हैं तो मतलब नहीं इस तरीके से कहना चाहता है कि इतना अच्छे तरीके से यह कभूना किया गया कि उन्होंने कह दिया जिन थे साले इतना इंसान नहीं करते हैं तो हमारे पास कुछ आया है लव और ट्रूथ और डेर जी कह रहे हैं जाटों ने किसकी सवारी की थी सर यह जाट और उनके रसूली बहतर जानते हैं अज उनका बड़े भी है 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 हाँ बिल्कुल एक गिफ्ट तो हमारे जाटों ने दिया था उनको बड़े गिफ्ट अच्छा बटने के दिन एक जाट आ गया भाई वापस कब छोड़ो गया भाई उनका पीच्छा मरने के बाद मेंबर पूर वन मन्त है हमारे एक मैनिया से मेंबर रहे हैं कह रहे हैं वर्सु दैवा कुटूंबकाम को वासु देव कुटूंबकाम बोलना बंद करें बिल्कुल सब हम कभी नहीं बोलते है वो इंग्लीश लेक्ले मैं वी ए हो जाएगा ना अंग्रेज बोलते होंगे अंग्रेज बोलते होंगे एक्सेक्टली सोमेर स्वामी जी कह रहे हैं भाई उस जुल्फिकार दोगले को एक्स्पोस करें अजय भाई विक सर वो उसके साथ हम लोगने एक नई रणीती अपनाई है क्योंकि उसके साथ बहुत बार डिबेट की जा चुकी और वो आधी डिबेट छोड़के भागा है तो हम चाहते हैं कि पहले बिटा वो डिबेट पूरी करो तुम और केस गेमिंग जी कह रहे हैं ये सबसे पहली अलीना अली को इंडिया की है बिलकुल वापिसी के लिए अब मॉमिनों मसी पे चेलों और नौचुद्रूं की कहर नहीं ब्रहमराक्षल दभैया अजयए बेस चोड़ी है पिलकुल पाई भाई उन्बस जड़ी वाले कह रहे हैं कि अजय भाई तुम्हारी लॉंडी जाहिल डख आजकल कंविंस कंविंस बड़ा खेल रही है प्रमराक्षास पहले सही शब्द बोला था पिल्कुल करते हैं और पिल्कुल किया जाएगा मतला हम अपने कर्मों से करेंगे सिफ शब्दों से नहीं बठड़े कि दिया जाएगा इतना कंविंस करेंगे कि कंसीव कर लेंगी जीब सिटिंगी जी कह रहे हैं कि अपनी स्ट्रीम में इतनी गाली क्यों देते हो बिल्कुल सर मैं सो स्ट्री कोशिश करेंगे कि कम किया जाए अब नो कुमार जी कह रहे हैं कि आर्या भाई पहला टार्गेट कौन है अरे यार इसको स्टार मार्किस ने करती है अच्छा तुम ही ने क्या था पाल भाई कह रहे हैं कि मलंग भाई ने जो है दस मेंबर शिक विट की बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे भाई डॉक्टर अजे कुमार बस्वंते जी कह रहे हैं हाई हीट डिबेट भाई मुझे हिंदु धर्म के बारे में शुरू से पढ़ना है और समझना है कि कहां से शुरू करूँ गिव मी सम बुक्स सजेशन सर आप जो है सत्यात प्रकाश पढ़िए सत्यात प्रकाश पढ़िए कर दशन पढ़ो जैसे एक दर्शन आप ले सकते हैं वेदान दर्शन ले सकते हैं और संकर भाष्य जो है आप बिल्कुल संदीब सिंग बाजवा जी कह रहे हैं है अमर बलीदानी भगत भगत सिंग बिल्कुल सर्थ नमन है भगत सिंग जी को नमन है उनको वह आरे समाज से थे खता है अगर स्याही खतम हो जाए शत्यार प्रकास की बाद चली ना प्रकास की दादा जी का वह रिशी दयानां सर्थ ने खुद किया था अपने आतों किया था और भाई सिखोने के बाद भी उनका यग्यों पवित हुआ था अपने भगत सिंग जी का उस्टे खिरम फाड़ों नहीं करते हैं वह बातर लगा तबी तुन को चारिस्तानी चड़ते हैं वह क्या ना अम्रेट पाल नाम है वह क्या बोलता है कि आरे समाज ने सिख्षी को डिमॉलिश करने काम आरे समाज तुमको रियल सिख्षी बताईए तुम पूरा गुर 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 साही उठाओ पूरे पूरे में वेद भरा हुआ पूरा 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 पूरे समाजी पूरा पूरे समाजी हो गया तो यह लोग बोलते हो जी सिख्षी डिमॉलिश करी है आरे समाज ने अमनत बचाईए एक्सेक्टली और इनपाइक जो है क्योंकि सिख्ष तो अपना ही पंत है बिल्कुल कोई डाउट नहीं है इस पर बकाईदा एस्ट्रीम लगातार एस्ट्रीम शुरू की जाएगी उनका ग्रंत पढ़के एस्ट्रीम शुरू की जाएगी और सिख्षों के साथ शुरू की जाएगी ये स्ट्रीम की पूरी सिरीज की जाएगी लेकिन यह है कि अभी हमारे एक भाई हैं संदीपन रॉय जी उनके चैनल पे आप तो स्टेटर्स देखे कि लेकिन जो खालिस्तानी जो खालिस्तानी है उनकी तो आरे समाज जो है कैनेटा में भी बजा रहा है चंद्रा कि चलिए करते हैं आजे कुछ आड़ करना हो एड़ कर दो और फिर जो है हम लोग रीवीव पर आते हैं यह आला काम निप्टा लेते हैं कि हमारे वाजिदी साहब जो है जादा ही जो है अपने अपने जो दो मेति हिंदू बच्चों की खबर आई है उनके लिए उनके तंकवादियों ने उनकी हट्या किये मैं चाहता हूँ उनको फासी मिले इसके लिए मैंने ट्विटर पर ट्रेंड के लिए भी बोला आप सभी को तो हैस्टेग जस्टिस फॉर मेते ही स्टुडेंट्स के नाम से एक पोस्ट करें ग्राफिक आपको मेरी कम्यूटी पोस्ट जी पार्थ भाई जी बहुत बहुत धन्यवाद पार्थ जी और हम चाहते हैं कि जब मैथी जब कुकी आतंगवादियों ने जो है मैथी के पर आक्षेप लगाया था तो पूरे लेफ्ट मीडिया ने उसको फैला-फैला के तना फैला दिया था कि पूरा हिंदुजम जब कि मैथी एक ट्राइब है उसमें हिंदू भी है क्रिश्चन भी है लेकिन सीधे तरीके से हिंदू को टार्गिट किया गया था अब कूकी लोगों ने भी एक्जैक यही काम किया है और वो ट्राइब तो 90% से ज़्यादा जो है क्रिश्चन है उसके बारे में क्यों नहीं बोला जा रहा भाई क्या जो हिंदू लड़किया होती है वो लड़किया नहीं होती है उनका रेप रेप नहीं होता है उनका रेप करके हत्या कर दिया जाना हत्या नहीं होती है तो आप लोग इस बात को जितना उठा सकते हैं उठाएं जहां जहां उठा सकते हैं उठाएं प्रीज ठीक है आजय जी शुरू करते हैं तब तक काम करते रहेंगे जब तक कि सारी चीजे होना बंद नहीं हो जाती है यह मेरे साब से बहतर श्रद धांजली होगा मौल से बढ़ी आए कि बोलो जो होगा आज को बोलिए हाँ कि आई टी जी स्वागत है आपका रगने अपना अब रेक्ता भी भाई खुरब का अभी मैं लाइव देख रहा था वो चूतिया इंसाद उसको इतना भी नी पता है कि तू अभी लाइव कर रहा है वो तेरा फॉटो चिपका के कोई रैंडम बंदे को लाके बिठा के अधर बेट के गाली दे रहा है और तू साइट का भी पाँच मिनिट पहले वो चूतिया यही कर रहा है बेट के लिटरिश्ट उसको इतना भी बखनी कि तू लाइव कर रहा ही लाइव कितना का पर रहा है भाइ मैं उसका कॉमेंट सेक्षिन देख अजय उसका कॉमेंट शेक्शन देख माशला वन शाय अज्बानले देख वो अगरेक्षुलेसान सुब्रामराक्चस भाई सही सलामत भागने के अलियर मैं को सिरिसली कभी-कभी अल्लावाली फीलिंग आती है यहां बूँद में यही तो माया है वो मैं जो तो एक्शली बीच-बीच में म्यूट नहीं कर रहा था, मैं एक्शली इसको गालियां देने जा रहा था अच्छा दुद्रा, एक बात तो सही कहता है कि सालों बेहनों के साथ शादी मत किया करो, बच्चे सच में खुर्रम जैसे पैदा होते हैं यार, seriously, इतना कैसे कोई डफर हो सकता है भाई, आचे टिके, चलो चलो बहुत-बहुत दन्माद, LG, नहां बताँ बताँ भाई-भाई-भाई-भाई-भाई-भाई, मैं वह भाई-उस कोलों को आचे, तम लो कंटीनु करो खुरें भाई आप बहुत बहुत ज्यादा गधिय। बहुत ज्यादा गधिय। किया जाय गालाई धुल में अश्वने चेंट करता हूं के अभी चूटिया मैं ज्च्रिम कर रहा हूं। किमेंट करने हूं है क्प दढ us कलिक उविए इसके विन दिख रही है किया आप इसका इसलामिक अवेक्निंग ना इसलामिक अवेक्निंग ना इसका इसका शकल नहीं देखनी मुझे को मैं अपनी लाइव में हूँ लाइव में हूँ वो फेक है और आप क्यों दिया हाँ चलो ठीक है क्या इसको डिबेट से भागा हुआ है चलो अपने टॉपिक पर आते हैं तो बैसिकली मैं आप लोगों को बैक्डॉप दे देना चाहता हूँ कि यह पहले मैं आप लोगों को एक चीज दिखा देता हूँ मैं किसकी बात करने जा रहा हूँ अब हुआ यह कि बहुत समय पहले दो-चार महीने पहले मेरी एक वैक्टी के साथ डिबेट हुई थी जिसका आई-क्यू जो है वो इजूना की उमर से भी कम है तो मैं चाहता हूँ कि पहले उसके बारे मैं आप समझ ले फिर मुझे कुछ लोगों ने बताया जिनको नहीं पता था कि वो आदमी मुफ्ती है पहले मैं शॉट को लेकि कोई बहुत जादा सीरियस नहीं था यह वो विक्ती है एक सेकंद दीज़ेगा यह दिखिएगा अजय स्क्रीण दिख रही है नहीं अभी तो नहीं है अभी अभी पहले है यह वह वेक्ती है टारे जमीन कर गया ध्री मुद्राइड करो नो प्रष्ट कुछ नहीं आगया आप गल कि तने को बोलता है ट्रट्रट ट्रट्रट को टेरा जारीट और यहां इसे नों कतीन हो जाएगा नहीं इन यह वण थाइव पर्सेंटेज मापता है पिर में बताता तो तो टेजिए 6.7 को कहते नहीं थे इसको कहते हैं प्रक्रित अगर मैं आपको दिखा दूंगे 49 परसंट को भी हाफ कहते हैं तो तो अजय भाई वान थर्ड जो होता है वो 66.7 परसंट होता है जो हाफ होता है वो 49 परसंट होता है हाँ तो मैंने काई चलो ठीक होगा कोई नहीं वैसे भी मुमिनों के चैनल पर जैनली जो है वो बहुत ब्राइट लोग नहीं बैठे होते हैं जो लगा होगा कोई लेकिन हाँ फिर मैंने इसकी फोटो देखी बगायदा जो है इसलामी गेटप में था यह उसने लगाया भी थ यह ती-शैट होगेरा वाली ओडर बाद मैंने इसकी फोटो देखी कि जो है यह काफी इसलामी गेटप में है मुफ़ती वाले मैंने पूचा कि यह क्या यह मुफ़ती है क्या तो काफी एक क्रेडिबल सोर्स से मुझको पता चला कि यह मुफ़ती है मुझे ऐसा सुनने को म तो मैं मुफ्ती समझ के इसको डिबेट करने चला गया और इसी चकर में उसको इज्जत भी दे दि ए है अब मैंने सुझा कि थीक है मुफ्ती जी है इनको रगडा जाएगा है ईक मुफ्ती है और ब्राइट नहीं है तो फिर जो है कि अब हुआ कि पिर लास्ट में ये मुफ्ती नहीं निकले और ये चीज़ हमें कैसे पता चली कि ये मुफ्ती नहीं है उसकी बड़ी चिंट स्टोरी है जो हमारे वाजिदी साहब ने अपने स्ट्रीम में अपने चैनल पे शेर भी की है और मैं चाहता हूं कि आप लोग देखने और इंजॉय करे लेकिन हमारे मुफ्ती साहब ने वही डिबेट जो है वह अपने चैनल पे चला दी तो मैंने का चलो ठीक है डिरेक्टर मुफ्ती साहब के चैनल से लिखाते है ये एक सिकंड दीजेगा हमें यह आली देखिए ने अजय तुने पर लगाओ तो तो आएंगा अच्छा ठीक ह बाहुत बड़िया अच्छा ब्लंडर हो गया आज टीक है देखो अब बैक्ड्रॉप यह है कि जो अपने गीता में श्लोग है चतु वर्णम मैया शिस्टम गुड़ कर्म विभागशा तो मैं इसको समझाने का प्रें कर रहा हूं कि भाई जैसे आपके गुड़ विक्सित होते हैं वैसे आपके कर्म होते हैं ठीक है जैसे आप बहादूर हैं तो आप बहादूरी की क करेंगे अब क्योंकि उसको वड़ववस्था जो है वह उक्यूपेशन के आधार पर सिद्ध कर नहीं थी इसके लिए यह लॉजिक कि यह दे रहा है कि लेकिन गुड़ के विरुद्ध लोग काम करते हैं उसके लिए उसने एक्जांपल दिया कि जो है बहाल उसने एक्जा लाने के लिए या खुद जादा अमीर करने के लिए दान शीलता ना होते हुए भी दान करता है अधिक दान करता है मैंने उसको एक्जांपल दिया वह एक्जांपल नहीं दे पा रहा था लेकिन यह सामानता नहीं होता है सामानता आप वही कृते करते हैं वही कर्म करते हैं अगर आप बहादुर नहीं हैं, आप लड़ने नहीं जाएंगे, आप आर्मी में नहीं लिस्ट करेंगे, आप वो कर्म नहीं कर पाएंगे, अगर आप रेपिस्ट नहीं हैं, आप रेप नहीं करेंगे, अगर आपके अंदर वो प्रवित्या नहीं है, आप नहीं करेंगे, त लेकिन यह हमारा प्यारा भाई है इसके लिए जो जो वान थर्ड है वो 66.7 परसेंट है तो वही बुद्धी जो है इसको समझने नहीं दे रही थी तो आएए आगे की अब जैसे देखा जाए तो सबसे बेस्ट इग्जामपल है कि आग तो कभी आपको पानी वाला फिल दे नहीं ना सकते हो उसका वो गुणी नहीं है जी जाएगी कर्म जलाने करीगे लेकिन यह कि मेरा प्यार भाय जो उसको इंग्जामपल मिल रहा था तो इसको यह लेकिन मेरे भाई को स्वाभाविक रूप में जो चीजें होती वो नहीं समझ में आ रही थी तुद देखिएगा क्या होता इनके साथ लेकिन आप गालिया देने की लेकिन आप गालियां देते फिर आप अमने गुड़ विरुद्व करते हो क्या है थी जब आप एगरी हो गए कि हाँ लोग विरुद्वी काम करते तो आगी बगते ना फिर्ट लपिट नहीं नहीं आसे वही तो आपको नहीं सौंड़ना रहा है, जब वह hypothetical certain situation बनेगी तभी आप गुड़ विरुद बकार करेंगे, जैसे आपका गुड़ नहीं है गालिया देना, आप आगिरी करते हो या नहीं करते हो कि लोग गिन विरुद काम भी करते हैं, आगिरी है नहीं, आपके आप करते हैं ठरकियों वाले काम करते हैं, तो हमारे प्यारे भाई, आप क्योंकि वह ही है, छाचत पॉइंट साथ पतीशत वाला जो है, इनकी बुद्धी है, ये भी मानने को तयार हो गए कि हां मैं करता हूं लेकिन बताऊंगा नहीं, आजे प्लीज कमेंट करिए, मैं सन्यास लेने के सोच रहा हूं कि क्या किया रहा है, आदमी अपनी बुराई नहीं करता है, उसने भाई बोल दिया कि हां मैं टरकियों, ये के बाद बोलना नहीं चारा हूं, अरे यार क्या बनना है, वस है ही सकल से भी इतन, ये लगता अलीना प्लाइन मारता है, अच्छा सब्सक्राई बोलने का लायक नहीं है, उसमें भी पकड़ा जा सकता है, राइट, चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं, औरी आमिकुल्दा आसिम भाई, अस्वारी मुफ से, खेरियस से यां भजरात, तो मुफ्ति साहब जो है, नीचे बैठके घाद लगा के बैठे हुए से थोड़ा सा पुरानी इतिहास है, तो हमारी मुफ्ति साहब जो है, लपक के उपर आए, अब क्योंकि ये पूरी डिबेट जब आप उस चैनल पे, मेरे पुराने चैनल पे देखेंगे, तो आपको पता चलेगा कि, इन्होंने इतनी मूर्खता की, आसिम भाई ने, और मै क्योंकि मैंने दो-तीन बार इनको मुफ्ति साहब बोल दिया था, क्योंकि मुझे उस टाइम लगता था कि ये मुफ्ति हैं, तो मुफ्ति आने की बेजती हो रही थी, सरे आम, सरे बजार बेजती हो रही थी, ये मुफ्ति आने की इजद बशाने हमारे वाजिती साहब उप आप खुद बताना, ठीक है, सुनो, ये भाई साब कह रहे हैं कि आप अपने गुड़क के विरुद्द काम करते हैं, ये नॉर्मल चीज है, आप अपने जो आपकी टेंडेंसी होती हैं, उसके विरुद्द काम करते हैं, तब भी आप माइक्रोवेव में न रखें अपने को, बाहरी रहें, ठीक है, आप मुझे बताईए, ये ये सही है, और इस बात तो लेके परस्यू करना, असल जो हमारा सवाल है, जो मेरा सवाल है, मुझे नहीं पता कि वो अभी क्या गुस्तु को चल ले इतनी, तू तू में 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 पूरी बास सोंज़ें भी नहीं आई, आई असल बात जो आसिम भाई ने शुरू से कहना चाह रहे थे, महाँ देखंटे से कोई तकलिए, अच्छा देखिए, मैं मैं उस कल्चर से होने का आपको दाहरन देना चाहता हूं, कि हमारे मुझे साहब ये पूरी डिबेट सुन रहे हैं, ये समझ रहे हैं, कि मैं गुस्सा ह हो गया हूं, और मैं इनसे खुद पूछना चाहता हूं, कि मुफ्ती साहब किसी को इतनी सी बात ना समझ में आए, कि इनसान अपने गुड जैसे होते हैं, जैसे उसकी प्रवित्ती होती हैं, जैसे उसकी टिंडेंसी होती हैं, जैसे संसकार होते हैं, वैसे काम वो करता है, इतनी सी बात अगर किसी को न समझ में आये तो क्या उसको ठरकी ना बोला जाए क्या ऐसे उदारण ना दिये जाए तो इनको पता था लेकिन अब मुफ्तियाने की इज़द भी बचा नहीं है इनको तो इन्होंने कहा कि नहीं नहीं मुझे उस बारे में बात नहीं करनी मैं ध्यान से नहीं सुन पाया मैं समझ नहीं पाया उन्होंने पल्ला जाल लिया क्योंकि इनको कम से कम शायद समझ में आ गया था कि कितनी बड़ी मूर्खता हमारे आसिम भाई कर रहे थे आजे नहीं मुफ्ति नहीं मुफ्ति नहीं नहीं तुमने सिंपल सब्सक्राइब कर दिया जवाब वह बात यह ना कि मुफ्ति ऑन स्ट्रीम वाट डिस अग्रीमेंट कर नहीं सकता यह कई बार गरता है इसको बस अपने बंदों का साथ देना है भले वह उनकी बात से सहमत नह अपना है या अपना को सकता है उनके अगेंस से स्टेटमेंट नहीं देगा यह इसका बहुत पुराना इसका पैतरा है तो वह ही कर रहा है बीबी देखते जाए यह बहुत बहुत प्यारी कंभूसेशन है यह कि यह जो आपके यहां आपने जो एक इंफिरियर बना ली एक क खाए वह आप करम की बन्याद पर करें या उसकी शिक्षा और तालीम या स्किल्स की बन्याद पर करें यह दरजा बन्दी यह जो है कि एक इंफिरियर यह और दूसरा सुपिरियर यह बना जी तोड़ गलत है एक इनका अबजेकशन ही यह था दूसरा मैं अञ़ख करता हू वो ये है कि आप इस जनम में हैं, अगले जनम में आपका वर्ण आपके करम की बुनियाद परते होगा, या आपके गुन की बुनियाद परते होगा, या आपके शिक्षा की बुनियाद परते होगा अगले जनम में आप बरहमन अगर पैदा हुए तो वो पैदा नहीं होंगे बलके आप एक आम इंसान पैदा होंगे और उसके बात फिर आप जाके बरहमन बनेंगे जो भी बनना है आपको मैं वेद आपर मैं दो तीन चीज़ें वो कर देना चाहता हूँ कि जिस पर इन्होंने अब्जेक्शन उठाया है इन्होंने गुड का क्योंकि मंतक के स्टूडेंट होते हैं क्योंकि इसलाम बचाना है तो जूर तो बोलना पड़ेगा मकारी तो करनी पड़ेगे तो मैं मुफ्ती साथ की वहाँ पर मजबूरी समझ सकता हूँ मैं गुड की बात कर रहा था इन्होंने सिक्शा की बात लाइए और अगर सिक्शा की बात भी है मेरे प्यारे भाई तो आप मुफ्ती हैं आपका आदर सिर्फ इसलिए किया जाता है क्योंकि आपने सिक्षा प्राप्त की है भले ही जिस फील्ड में आपने सिक्षा प्राप्त की है वो फील्ड कितने ही लॉजिकल हो जहां पे लाठी साथ बन रही है और मतलब भगनी संभोग से पूरा पृत्वी चली आ रही है मैं रेफरेंस के लिए आदम और हवा के बच्चों की बात कर रहा हूँ हाबिल और काबिल की जो अपनी सगी बहन के साथ संभोग करने के लिए आपस में लड़के मर गए तो भले ही कितना इलोजिकल हूँ लेकिन आपने उसमें ग्यान ग्रहन किया इसलिए आज आपको मुफ्ती का दरजा प्राप्त हुआ है और इसी डिबेट की एंड में उस सिक्षा की वजह से मिले हुए उस तालीम की वजह से मिले हुए दरजे के लिए आप स्लिए साथ कि आसम मुफ्ती नहीं है क्योंकि आप डिस्टिंग्विश करते हैं क्योंकि आजम ने जितनी मूरखता की है आप नहीं चाहते कि वो मुफ्ती की मूरखता की तरह जाना जाए आज है मेरा point clear है प्रवाइब प्रवाइब दोनों बराबर हो जाएंगे तो अच्छा है या फिसी चीज में अच्छा है वो बाइट डिफॉल्ट पर होगा जो से कम स्केल्ड है यह पॉसिबल नहीं है इंपॉसिबल चीज इंप्रैक्टिकल चीज किसा बेक लेवल प्याइब तो तो मुफ्ती साहब अगर आप जिस चीज को कह रहे हैं उस चीज पर बिलीव करते हैं मेरे प्यारे भाई अगर आप सिक्षा के, अबिलिटीज के, गुन के और कर्म के आधार पे नहीं मानते हैं तो ऐसा करिए आप पंचर की दुकान खोल लीजिए जो हमारे बगल में जमील पंचर वाला है आप उसकी जहें चले जाएए और जमील को मैं जो है अमेरिका भेज़ देता हूँ आप की तरह स्ट्रीम किया करेगा, स्ट्रीम करके लॉजिकल लॉजिकल बाते बूला करेगा। अच्छा मुफ्ती साहब इसमें अगर रिप्लाई करते हैं, वैसे आज कल काफी गौर से देख रहे हैं हमारी स्टीम मुफ्ती साहब, मुफ्ती साहब आप अगर रिप्लाई करते हैं तो मुझे पता है कि आप का जली भी बनाएंगे, आप कहेंगे कि हम तो रिस्पेक्ट की बात कर रहे थे, तो हम भी रिस्पेक्ट की ही बात कर रहे हैं, कि कौन कितना योग्य है किस कार्य को करने के लिए, और उस कार्य करने की वज़े से, और उस योग्यता की वज़े से, उसे कितना सम्मान मिलता है, और कौन इतना सम्मान निये है, गुड़ों के आधार पे, सिक् चिक है आगे देखिए बहुत बहुत प्यारे मुटी साहब है हमारे इनका नाम करन इसलिए डोरेवान किया लिया है इसमें सवाल है कि तमाम इनसान किस काटेगरी में पैदा होता है तो हर आदमी बाइडिफॉल्ट शुद्र पैदा हुआ जब तक आपने अपना सिक्षा नहीं है और शुद्र शुद्र जो है वो इन्फेटी है ना शुद्र वो है जिसके अंदर जो है जिसके अंदर जो है वो गुस्टे पर काबू नहीं हो तो हर बच्चा जो है उसके अंदर गुस्टे पर काबू नहीं है हर बच्चा मुतकबी रहे हर बच्चा एरोगन है हर बच्चा जूटा है बाई शुद्र पैदा हुआ है ना और बेद में का एर बच्चा अनाडी है और बच्चा किसी ब्राहमन को छूबी नहीं सकता अच्छा पूरा सुल्द परेज़ ब्रहदर नायक में कहा गया है उपनिशाद है संकराचारे जी ने भासे किया ऐसा है उनका गर में गलत नहीं कहा गया है कि अगर कोई और जो है मैंसिस से पाफ होके निकले तो नाय उसके बाद उसको कोई भी सुद्र पूरुस बिखा दीजिए ब्रहदर नायक को प्रिशत का रेफरेंस बता दीजिए फूल के दिखाईए तो नहीं नहीं आपकी इसल डिवेट चल लएए आसिम भाई से हम तो वैसे ही आगए सुनने के लिए तो वो परशन उठा दीजिए वो आसिम भाई भी उसमें साथ में है तो आप चाहे मुझे दें चाहे आसिम भाई को दें एक ही बात है इसको जी फटी फैलसी कहते हैं हम लोग एक नया शब्द बनाया है क्योंकि इसे जी फटी फैलसी कहते हैं और हमारे मुफ्ति साथ का मतब जी का कोई गलत मतलब मतलब लीजिएगा मैं यह कहना चाहता हूँ कि यहाँ पर क्योंकि इनको गुड कर्म और विद्या यह डिफिरिंशियेट नहीं कर पा रहे हैं यह श्लोक असल में सकंध पुरान का है इसकंध पुरान के नगरखंड के चैप्टर 239 का 31 श्लोक है मतलब ज्यान के आधार पे जो हर मनुष्य होता है हर विक्ति होता है जन्म से शुद्र होता है संसकार और सिक्षा से द्विज होता है यह वाला कमेंडर्स ने क्या सोच के दिखाया कि एवरी चाइड इस सिंफुल वाला असल में यह शुद्रों को जो है सिंफुल समझता है तो यहां पर बात जो है वो सिक्षा के आधार पर की जा रही है यह द्विज की बात की जा रही है कि सिक्षा दिक्षा संसकार ग्रहन करके आप द्विज होते हैं जन्म से विद्या के आधार पर आप शुद्र होते हैं विद्याहीन होते हैं यह इतना सिंपल सा कॉंसेप्ट है मैंने बीश में बोल भी दिया है इनको समझ में आभी गया है कि यह विद्या के आधार पर बताय जा रहा है मुफ्ती साहब और हमारे आसिम भाई वो एक शब्द बोलने नहीं देना चाहते क्योंकि उनको पता है कि अगर बोलने दिया गया तो यह चीज़ क्लियर हो जाएगी और इनकी जो थू-थू हो जाएगी लेकिन कोई शू नहींगे बाद में हमें वास्ता बच्चा है वह अगर मानलों उसको शूद्र बोल रहा है क्या दिक्कत है बाई मानलों किसी बच्चे बोल दिया तो इसका मतलब कुछ गरब हो गया गया जो कर्म के आधार पर शूद्रता होती है जहां विद्या के आधार पर शूद्रता बताई जा रही है उसमें गुड़ और कर्म डाल देंगे मतलब बच्चा कर्म से नीच हो गया तोट शूद्र का मतलब को citr का मतलब है डिवाओ यह कॉलिटी होता ही हो सकते है तो तो तुम को वर्ड से डिफाइन करना पड़ेगा थी तो फालतू की बात एक तम मुफ्टी कते ही गदा इसको पंचर वाले बोलना पड़ेगा कि इसलाम में अज्वी लगता है एक बात बटा है तो उनका खतना किया या तो तो बिना खतने वाली नुन्नी को इंप्योर समझते हो जिसकी वह भी प्योर जाएगा साथ में पर उसको तुम बाद में प्योर करते बच्पन से बच्पन से सिनवाला चौंसेक्ट मारे में हमार तो यह डेफिनेटली देखिए मुफ्ति साब जित्ते भी हिंदू बैठे हैं मैं अपनी मत के अचार जो इस चीज को ख्लियर कर देना चाहता हूँ शुद्र एक आपका विशेशन है आप सिक्षा के आधार पे शुद्र हो सकते हैं चरित्र के आधार पे शुद्र हो सकते हैं ज्यान के आधार पे हो सकते हैं आप अपने गुनों के आधार पे शुद्र हो सकते हैं जो आज की डेट में कास सिस्टम बताये जाता है, जो आज की डेट में शूद्र की परिभाशा दी जाती है, वैसा कुछ नहीं है, मेरे प्यारे भाईयों, ना आपकी authentic स्मृतियों में, ना शुतियों में, शूद्रता एक विशेशन है, शूद्रता मतलब छोटा पन, आपको कुल छोटा मिल सकता है, आपके गुड छोटे हो सकते हैं, आपकी विद्या ही न हो सकते हैं, विद्या के अधार पे आप शूद्र हो सकते हैं, लेकिन शूद्र आप रहेंगे ऐसा वाकई में कहीं authentically नहीं लिखा है, या मैंने फिर पढ़ा नहीं है, तो यहाँ पर बात ज के अधार पे कहा रिखा हुआ है, अब जो मैंने विद्या के अधार पे बताया, तो हमारे मुमिन भाई जो इसको clear नहीं करने देना चाहते हैं, वरना इनकी खुड़ी सी, लेकिन कोई विश्य नहीं है, हमारे आसिम भाई थोड़ा सा अच्छे वेक्ती हैं, बाकि मुद्य साब की तो पूरी स्ट्राटेजी थी, कि अब बोलने नहीं दिया जाएगा इसको, लेकिन ये कि हमारे आसिम भाई ने हमें आऊसर दिया, ये doubt clear हो गया था, फिर आप मुद्य जी की शकल देखें, और enjoy करें बच्छा शुदर पैदा होता है, और शुदर को मानए आप ने वेयान कर दी ये कौन है, कि शुदर किसे कहते हैं, तो आप ये कह रहा है, क्राइप की शुद्र देखें मेरे, तो अभी आपने का ने कहा है, आभी आप ने कहा होगा, तो गोया शुद्र तो आपने डिसाइड ही किया है, गुन और करम के आधार पे, तो गोया के वो गुन और करम उसके अंदर है, तभी तो वो शुद्र है, ना, आसे बाइब समझे आपको वैसे भी लेकिन मुफ्ति साहब इतना डरने के आवशकता नहीं है समझीए हमें पता है कि आपको देखने वाली ओडियोंच जो होती है वो 80% जो होती है मुर्क होती है लेकिन अफ़े इतनी भी नहीं होती यार कितना नहीं समझ में आएगा मुफ्ति साहब आगे देखो एंजॉए कर वस बहुत त्यारा से बहुत त्यारा पार्ट है कि अपको समझ में नहीं आता है कि आपको समझ में नहीं आ रहा है और यह कि नहीं आता इसका मलब आप आसिम भाई को बेवगूफ कहने है यह प्रसनल अटाइक है मुफ्ति साहब एक दम सुन रहा है तो एक दम कमार अंपर जो दुनिया की उत्मा लेनी सारी ले लो अगर शुद्रों का एक सिर्व समय बना दी रहा है तो उस उसके अंदर जिसको में शुद्र कहेंगे वो तुमारा यह बंदा है यो भी नाम है इसका इसलिए इसलिए इनको समझ में नहीं आ रहा है कि यह बेवकूफ है तो आप मुफ्तिए में आपके साथ डिसगरी नहीं कर सकता आप इन्हें बहतर जानते हैं continue करते है मैं नहीं समझा पाता सही से इसलिए नहीं समझ में आता तो आप अपने को कहिए ना दूसरे को क्यों कह रहे हैं कि साथ तुमें नहीं आता हो सकता है टॉपिक ऐसा है जिसकी वज़स नहीं समझ में आता है को नहीं आप आप समझाएं आप इसको समझाएं कि हर बच्चा क्या पैदा होता है इसक्षा के मामले में आता है कि जब तक आपका उपनेयन नहीं हुआ है आप शूद्र ही है यहाँ पे गुड की उपलक्ष में बताया जा रहा है समझ रहे हैं मेरी बात विद्या के अनुसार जो है वो शूद्र है उसके पास कोई ग्यान नहीं है जैसे च्छत्री के पास जो होता युद्ध कला होती है वैश के पास वाडिज्य कला होती है ब्रामर के पास वेध होता है उनके पास कोई ग्यान नहीं होता शूद्र के पास शूद्र के पास कोई ग्यान नहीं होता कि रोड़ पे ज्याड़ू कैसे लगता है आपकस यह वह इसका घ्यान नी होता शुद्र के पास इसका घ्यान नहीं होता के ज्याड़ू कैसे लगा जाता है मेरे प्यारे भाई इसे उस ने ज्वाल लगाने का गयान सुरू कर दी तो ज्वाल सबस्क्राइब रहा कि इसने अपना उपनें कराया वो नहीं रहा शूद्र तो अगर उसको ज्वाल लगाने का गयान है तो अब क्या वशूद्र है पिल्कुल बहुत से लोग अच्छी लगाते हैं बहुत से लोग खराब लगाते हैं इसमें क्या बाच पूर जार साल का बच्चा जार लगाने में स्पेशलाइजेशन कर लेता है हमारे प्यारे पढ़े लिखे मुफ्ती जी के अनुसार जो है जो बहुत से हमारे मुमिन भाई इन्हें अपना रहबर मानते हैं उनके अनुसार चार साल में बच्चा जो होता है जारु लगाने का में स्पेशलाइजेशन कर लेता है इनके बाद की कथन के अनुसार 10 साल मान लेता हूँ मैं तो मान लेता हूँ लगा लिए उसने जाड़ू एक बार बताओ एक मुफ्ती जाड़ू लगाने में बहुत अच्छा स्केल उसका उसको मुफ्ती बोलेंगे मैं आजे मैं तुमको मैं चाहता हूँ कि अपने मुफ्ती आने की पूरी इज़त रख लूँ मैं तुमको 10 साल का बच्चा दिखाना चाहता हूँ एक सिकंद देखना जाए ठीक है हम तो त्यार मुफ्ती बोलने को जास त्वाइब दस साल का बच्चा तो डोरे मुफ्ती बहुत बढ़ गया है इन्नों के पास अब सिर्फ एक ही स्ट्राटेजी रह गई है कि बोलने और अपनी मूर खता करते रहों तो मुफ्ती साब मैं आपके छोड़ी सी बात बताना चाहता हूँ कि आपका भी घर होगा आपके घर में बच्चे होंगे और आप थोड़ा सा देखने का प्रहत न करिए कि मेरे प्यारे भाई वो दस साल का जो बच्चा होता है वो कांड़ होने के स्पेशलाइजेशन नहीं कर पाता है और आप जाड़ू लगाने के स्पेशलाइजेशन करवा रहे हैं बच्चे से और फिर फिर पूछ रहे हैं कि ब्रामण नहीं कहा जाता अगर मेरे भाई अगर वो स्पेशलाइजेशन करके पढ़ाने लग गया है तो हाँ वो ब्रामण है लेकिन जाड़ू लगाने का उपेशन जो होगा स्पेशलाइजेशन हो सकता है आपके मतलब मदरसों में होता हूँ लेकिन मैंने किसी यूनिवरसिटी में या किसी इनफेक्ट आइटी आई में भी जाड़ू लगाने का स्पेशलाइजेशन नहीं देखा है मुर्ती साहब अजे पांच मेट की और बची है उसके बाद जो है स्ट्रीम ओपन कर देते हैं तुमको कुछ कहना है इस पर अरे यह क्या मतलब इतना इजी कॉंसेप्ट नहीं समझ रहा भाई जो दस्वी नहीं पास करेगा उसको दस्वी के सर्टिफिकट थोड़ी देंगे हम जो गुर्कुल जाकर दुझ नहीं बन पाएगा तो उसको शूदर नहीं बोलेंगे और क्या बोलेंगे ग्यार के अधार पर शूदर है वो नहीं समझ रहे या तुम जाड़ूर लगाओ चाहिए तुम मंगल ग्रह पर जाड़ूर लगाओ में क्या मतलब उस चीज़ के तुम गुर्कुल जाकर तुम तुम तीन वन्ड मेंसे कोई धान कर पाते है तो अभी तुम को कहा जाएगा जिसको डिगरी मिलेगा कोई जीच के लाएगा अच्छा वो करने का नहीं लेकिन खेती आदी खेती हो गया शिल्प हो गया यह आदी हो गई अगर आप वो पढ़ाने के लेवल तक मास्टर कर ले जा रहे हैं चिकित्सा हो गई धनुर विद्या हो गई तो हाँ आप उसके ब्रामण हैं वो आप सिखा रहे हैं गुरु द्रोन जो है वो आपके धनुर विद्या के ब्रामण थे वो सिखाते थे वो च्छत्रियों को सिखाते थे बहुत बड़े बड़े छत्रिय उनसे सीखने आते थे और वो बिल्कुल लड़ना सिखाते थे वैसे शिल्प कला आ दिये अगर कोई सिखा रहा है तो हां उसका ब्रामण है आगे चलते हैं जाडू लगाना बहुत बड़ा स्किल है आप किसी अनाड़ी को लगाने दे दो जाडू पता चला कि एक ना साफ के दूसरा को ना साफ ही नहीं किया तो मैं उस विद्या का आपको ब्राह्मन मालूंगा अगर आपके पास ज़ाड़ू लगाने के स्किल बहुत अपक्छी है तो आपके आप मानने से क्या होता है आप कीताब में दिखाईए कि ज़ा लगाने वाले को ब्रहमन माना गया है जब दिखाईए कि जब आप उसका है तो आप वैश्य हो जाते हैं आपना गटर साफ करने वाले से पूछना कि उसकी स्पेशलाइजेशन है या आप भी सकते हो गटर साफ एक दफा पूछ के देखो उससे वह बताएगा तो आप यहां पर तोहीन कर रहें ना उन लोगों की जो लोग जो हमारे वरतर से काम करते हैं आप कह रहे हैं कि भाई उसका तो यह मुर्पता वाली बात है कि उनका कोई स्पेशलाइजेशन नहीं होता है यह उस विचार धारा को बतलाती है जो आपके अंदर कूप के भरी हुई है मैं चांडाल हूँ मेरे साथ विक्टिम कार्ड मत खेला ठीक है मैं रिवा सूनो मार दूंगा हम कुदे हमकुदे हम कुदे विक्टिम बनजाते हैं एम उमारे ताहत है क्ये लो ह महरे ताहत है हमने हमारी तोहीन करई है भाई आपने हमारी तोहिन करिये है मतल drains में जो है बहुत सालों तक अच्छूद बना कर रखा गया है जलो य देख हूँ साग्राइब तर लिए आते हैं तो सवामी दयानंचरसोती जी ने रिखा है कि चांडाल के घर का था कि जिस्म से बदू हाती है उस उस आवा की तरफ भी रहें इसका करें कि आप खुद को चांडाल कहें रहें दयानन सरस्वती ने आपकी इस पेसलाइज़ेशन है ना आपकी इस पेसलाइज़ेशन है लेहाज अब यह ब्रहमन हो गए तो फिर दयानन सरस्वती के स्कॉल का क्या करें अच्छा जै तेरे जाने के बाद ना यह मुफ्ती इतना मुफ्ती और यह जो नहीं है अपना हगू वो इतना चुड़ा हुआ है मतलब एक सिर्फ तुमारी वज़े से क्योंकि तुमसे ज्यादा डारेक्ट किसी ने उनकी वह नहीं की थी इतना चुड़ा हुआ है कि आरे समा सिर्फ परगारें जितने लोगों को इन लोगों ने आरे समाज के बारे में बताया है आज की डेट में पूरे इतना आरे समाज ने नहीं बताया होगा भाई सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो बेदांती को सवामी देयनंसरस्वती ने कुतर की कि का है अगर उण्होंने कहा है तो कह सकते हैं वरना मैं आपको फिर श्रिया रेफेंस आब कर पूछू कि ए आतेम संस्कार आपको किस पेडार किया जाता है आप अगरी कर ङुत और डिखाएगे वहाँ कि दिखाएंगे चणडल यह सब घर और मैं आप पुछ लिया है डिखाता हो कि किस सांतिम वारोइं गिए लिए वफ यहीं insects और में जाएंगे सवाल है कि देगे एक तो आपने खुझ से मैं अपनी दो एक मिनट में बात करता हूं फिर आपको एक मिनट दूँगा उसके बाद हम लोग स्टॉप करेंगे एक तो यह है कि वर्न की जो है दो वेयाख्या है जो आम तो पर एक तो वह है जैसे जो अमबेट करने की है या पेर लोगों ने इसको जाती बेस बनाके कंडेम किया है और इसके इसकी यानि उनके सपोर्ट के लिए आजय तो बोल ला दाना है कि यह लोग अपने धर्म के लिए फ्री में काम कर रहे हैं अब इतना अट कॉन डालता है भाई अधर्म बोला दाना है जो लिए जो लिए जो लोगों ने लिखा जो अपने आपको वेदिक परमपरा से असोशियेट करते हैं उनके लिए जो है उनके परमानने है तो वह तो बहुत सारा एक दूसरा यह जो अभी पैदा हुआ है मतलब मान ले इसको आपके वीवे कानन य सोफ हिया है तो आपने जो एक तीसरा जो है आपने एक व्याख्या दिया है, वर्न की, कि वो तीन चीजों पर आधारित होता है, कर्म, गुन और शिक्षा, ठीक है, तो चले मुभारा को आपने कुछ तो कॉंटिब्यूट किया है, इस सारे जो हिंदूओं का जो कास सिस्टम को डिफेंड करने का जो सारा काम चल रहा है, उसमें कुछ तो आपने कॉंटिब्यूट किया, इसके लिए आप अपने सरकल में जरूर जो है, वो मुबारत बात कुबूल करिएगा, और लोगों को कहिएगा, यह है मेरा कॉंटिब्यूशन है आपके लिए, और इस पर आप काम करियागा, ठीक है, जो अभी इन्हों ने जोटा, तब मैं वही बताना चाहता हूँ कि अगर कोई सेक्ट, किसी और ने परकार से लिख रहा है, तो ठीक है, हम उसका हवाला नहीं देंगे आपके सामने, परकार से थोपने के आवशकता नहीं है, ना, मैंने उस पर आप भी आपने बात की ना, आपने शियो का हवाला जो लोग भी, जिन लोगों ने भी, चली छोड़ी रहन दीजे, उस डारेक्शन में नहीं ले जाते है, रहन दीजे, अच्छा, मैंने यह आपे बात इसलिए चेंज की, कि मेरे दिमांग में जो कुश्चन आया था, वो यह आया था, कि जो शिया हजरात होते हैं, हमारे सेक जाल के, उसको साफ करते हैं, लाशों के साथ ही यह काम किया जाता है, तो मैं यह रेफरेंस उठाने वाला था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मुफ्ती, अभी तक मेरे, मेरे नजर में मेरे सामने दो मुफ्ती बैठे हुए थे, मैं देवबंदियों कि इसके आलिम बताऊंगा जिनके यह बातें नहीं मानता, लोगो जुटा बोल के दिखा दे, कार के न फेक देश को लोग, बढ़ा कहीं का, अब मैं नहीं चाहता थी कि डेविएट हो, और नहीं तो मैं यही वाला कुशन पूशने वाला था, अपने मुफ्ती साहथ थे, लेकिन यह कि फिर मैंने अब मुफ्ती साहब को लगेगा कि इनको इंपोर्टेंस नहीं दी जा रही है इनका हाँ भाओ देखना जरा है एक बार, concluding statement है, हम लोग इस बारे में दीटेल में बात करते हैं, मुफ्ती साहथ कभी, अपनी बात पूरी कलने हैं, आसिम जी, तो मैं यही कह रहा था, कि आप अपने circle में जाएं थोड़ा, और देखें के, आप कहें कि मेरा एक contribution है, आज अचा एक चीज़ और, आसिम भाई, इन्होंने heated debate ने आपको, चुकर इस चीज़ की वज़ाहत बहुत जरूरी है, इस debate में कई मरतबा आपको मुफ्ती साहथ कहकर मुफ्ती साहथ किया है, क्या आप मेरे लिए नहीं इतला है, क्या आप मुफ्ती साहथ हैं, नहीं मुफ्ती चला देगी, तो कहीं उसमें या आपको थमनेल में, या कहीं मुफ्ती साहथ कहकर मुफ्ती ना करें, यह मैंने पहले हैं, यह जाती वादे है, एक बराबर नहीं रख रहा है, तरी जाती वादे गए, तो फो, यह क्या कर देगा, यह इतना बड़ा डिस्क्रिमिनेशन बता आपने नहीं होगी अपने चैनल पर आपलोड करनेकी, तो आपको ये चीज़ क्लियर क्यों करनी पड़ रही है? एक बार भी, एक बार भी हमारे आसिम भाई ने नहीं बोला कि मैं मुफ्ती नहीं हूँ, जबकि मैंने कम सकम दस बार उनको मुफ्ती बोला होगा, क्योंकि उस समय मुझे लगता था, यह तो फोटो देख रहा है इनकी, देखके लगा कि यह शायद मुफ्ती हैं, चले आगे चलते हैं, अभी क्योंकि हमारे नदीम भाई, जबकि आपनों को थोड़ा सा याद होगा डिबेट के पहले, तो इन्होंने कहाते हैं, ठीक है, मैं कंस्यूटिंग स्टेटमेंटर देता हूँ, फिर आप रख दीजिएगा, ठीक है, लेकिन यासिर नदीम इस टाइम पर बि तीस सिकंड में बोलने हैं, एक मिट का दे दीजे पूरा, सर देखिए जो बाबा साम ने लिखा है, वो कहीं भी गलत नहीं लिखा है, कि एक समय था, वाकई में, जिस समय जो है एक लोग, क्योंकि उस घर में पैदा हो रहे हैं, उनकी जो दशा है, वो निंदनिये कर दी ग वज्जर सूचिका अपने सब्से कहीं है, सारी की सारी बाते हैं, वो हमारे वैदिक ग्रंत हैं, आप अगर हिस्ट्री के बारे में थोड़ा भी जानते हैं, तो कोई भी आप अंग्रेज हिस्टॉरियनों जो तुले रहते हैं कास सिस्टम दिखाने में, उनका भी यही कहना होता है कि वैदिक काइम में वड़ विवस्था जो है, वो रिजेट नहीं हुआ करती थी, और हम वैदिक विवस्था आपने धर्म को वेदों के अधार पे ही मानते हैं, मेरे प्यारे भाई, दूसरी चीज यह है कि अगर अगली बार मैं आऊंगा, और अगर अभी आप किया जाता है, मेरे ख्याल से आपका लोजिंग इस्टेटमेंट हो गया है, अब आप नहीं बात करनी है, तो इस पर हो जाए कि स्वामी दियान सरस्वती सच्चा था के जूटा, इस पर बात कर ले, अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि, हमारा उपन के लिए, हमसे करो, इतनी देर अजय, इतनी देर हिंदिजम पर बात हुई थी, ठीक है, मैं एक नॉर्मल लड़का हूँ, जिस पर ने अपने शास्त्रों को पढ़ना जो है, वो जादस जादस 6-7-8 महिने से शुरू किया है, ठीक है, हमारे सामने एक मुफ्ती बैठा हुआ है, मैंने सिर्फ कहा था कि अगर आप आउसर दे, तो अब मैं इसलाम के बारे में बात करना चाहता हूँ, ठीक है, लेकिन एक मुफ्ती, मुमिनों, देखो एक बात, देखो, अगर आपकी लीनियज, आपकी जो हेरिडिटरी सिस्टम है, वो भगनी संभोग की वज़े से विकृत नहीं और अभी भी आपके अंदर सोचने समझने की शक्ती बची है, तो उसका प्रयोग करिए और देखिए, एक मुफ्ती जिसने इतने सालों तक इसलाम पढ़ा है, मैंने उसके साथ एक घंटे हिंदिजम पे डिसकुशन किया, लेकिन वो विक्ति इसलाम के एक प्रश्न का उत् उसके पास समय है, वो डिसकुस करना चाहता है, लेकिन वो इसलाम पे डिसकुस नहीं करना चाहता है, वो यह डिसकुस करना चाहता है, कि महरी दैनन सहसोती सहीत है या गलत? इतना देख लो थोड़ी सी बुद्धी खूल लो तुमनों को एक आइडिया लग जाएगए कि क्या स्थिती है तुम्हारे इमान यूनियन की आजाए समझ रहे हो मैंने इससे सिर्फ इतना बोला कि अभी तक कितनी दे तक हमोंने हिंदुजम पर बात की मेरा इस्लाम पर प्रश्न है मुफ्ती बैठा हुआ है मेरे सामने ये quarter मुफ्ती, quarter half, one point five कुछ तो है ये मतब कितना present मुफ्ती तो है ये मतब जानकार आसिम भाई हमारे लेकिन ये दोनों मिलके इस्लाम पर बात करने को तयार नहीं है यह स्थिति हो गई है इमान यूनियम की अजय इस समय जी अजय जी अजय अमाइ ओडिबल जी आपके आवाज आ रही है जै वही मुट पर है भी चालो ठीके इसको कंट्लूड कर देते हैं फिर मुट्टी साहब की इन्ही हरकतों की वज़े से क्या हाल हो रहा है मुसल्माने को पर क्या प्रभाव पड़ रहा है वो भी दिखाते हैं और आप ने जो अपना एक कॉन्क्लूजिंग रिमार्क्स दिया है कि यह सारी चीज़ें हुई है वही मैं आपको समझा रहा था कि यह 2000 साल में हुई है बड़ी अच्छी लगी खुशी हुई कि आपने जो एक कमसका में नहीं का है आप मेरी बाद को स्टॉमान करें अशर भीमराव अंबेटकर साहब ने जो कुछ लिखका है आपने इसको इंडोर्स किया आप जाकर देख रहे उन्होंने कितने हजार साल की बात किये तो भीमराव अंबेटकर साहब की जो जद्व जयद है जो कहला कि सोशल है मेटा फिजिकल उनको थोड़ा काम करना चाहिए था इस पर यह उनकी कमी रह गए यह उन्होंने इसको स्पिर्च्वारिटी के बेस पर काम नहीं चैजिए आप चलिए बाई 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 चले चीक है आप क्या है अच्छा अतर भाई आप पूरा तो बोलने देता अरे बोल देते तो फिर जो है लोगी नहीं कुल जाती हमारे बाई एक चीज लगता है भी या जीते जी तो महरशी जी ने इनकी बत्ती लगाई हुई थी उनके जाने के बाद भी आस्टे के डर में उनके अच्छा ये मुफ्ती साहब के इसी डर की वज़े से मुसल्मानों को पर क्या प्रभाव पड़ रहा है मैं आपनों के साथ एक बार शेयर करना चाहता हूं ये एक मुमिन है मतलब इसको भाई नहीं कह सकते क्योंकि है तो ये भी गधाई लेकिन ये की मुसल्मानों पर क्या प्रभाव है अगर आपको लगता है कि मुसल्मान इतने मूर्ख हैं और लगभग सारे हैं लेकिन इतने भी नहीं हैं जितना मुफ्ती साहब उने समझ रहे हैं आपको ये वीडियो दिखाना चाहता हूं ये एक कताई डंगर किसम का मुसल्मान है इतना डंगर होने के बाव अरे शेयर तकरो स्कृरीन मेरा यह ख्याल है उनके अंदर वो कंपिटनसी नहीं है बात करने की और नहीं हो ऐसे यह नहीं कि कांफिट ऐसे बात करते हैं जिससे अगला बना मानूस हो उल्टा मायूस हो इते लोग बाजी साब की बात करूँ आप में देख रहा है मुफ्ति साब आपको लग रहा है कि आप जो है अपनी जो शानपतिया करके जो है और ये जो भी आप करने का प्रहता करते हैं ना बोलने देने की स्ट्रेजी वगरा इस्तिमाल करके आप बड़ा कूल काम कर ले रहे हैं मुसल्मान मूर्ख बन जा रहे हैं नहीं सारे के सारे नहीं बन रहे हैं लग भग 60-70% लोगों का यही कहना होता है क्योंकि आप चैनलों पे वो नाम नहीं लेते क्योंकि आपको प्रमोट नहीं करना चाहते हैं अब आप हमको टार्गिट करते हुए डारेक्ट वीडियो डालना चाहते हैं तो पहली बात तो हम आपके जो है हिम्मत की बड़ी कदर करते हैं बड़ा आपको उसके लिए वावाही देते हैं लेकिन आपको बताना भी चाहते हैं कि आपकी स्टूपिडिटी इसकी वज़े 60% जादा हो जाएगा नहीं तो 40% एक्स मुसलिम तो सिर्फ आपकी बेवकूफियों की वज़े से बन रहे हैं जो आप मुफ्ती होते हुए एक बच्चे के प्रश्णों का उत्तर नहीं दे पा रहे हैं सलाम के उपर आप टॉपिक को डेविएट करने का प्रहतना कर रहे है आप एक वेदान्ती के साथ आरे समाज पर बात करने को तयार हैं जो आप दोनों का सब्जेक्ट मैटर नहीं हैं आप उससे एक घंटे बात करने को तयार हैं वडवे वस्था पर हिंदू टॉपिक पर लेकिन आप एक प्रश्ण लेने को नहीं तयार हैं इसलाम पर हां मैक् जो आपके विवर्स हैं, उनका IQ लेबल में जानता हूँ, कि IQ लेबल जो है, इजुना की IU से भी कम है, और इजुना हमारा बेबी है, अब इसकी polydrop पीने के उमर, जो है, बारा साल पहले, गई है, बाई, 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 क्या बदनाम कर रहो तुम बे, तुम्हारी वज़ा से बहुत सार सारूरॉर पर वरिफाइन नहीं हो रहा हूँ, बालक बल बल करता है वाई, लेगन मुटिय साब देख, जिक्ने, तब सब così के बहुतرة क्या करता है, बहुतलप करता है, आपका तरीका अच्छा है बात करने का लिकिन मकारे शुरू करेंगे, मुर्तिष संहारॉ अगर आपको डाउट है कि कोई और जो है ये डाढ़ी मूश लगा के बैठा हुआ तो ने काफी फेमस आदमी है डिबेट वगेरा करते हैं और काफी पहले से डिबेट करते आएं हैं और गधे भी हैं इससे आपको प्रूफ हो जाना चाहिए कि मोमिन है ठीक है वाजिदी साहब इस पर तो आप जली भी बना नहीं सकते आप अपने कृत्तियों का फल जो है आप सामने देख रहे हैं ठीक है करो बिलकू करो बिलकु करो यह आरसामाज के पता नहीं तुम कितना बुरा इनके साथ करके गये यह समाज कभी आगे perto पाई यह, not वाजीदी साहब किसी भी प्रकार से आपका अपमान नहीं किया जा रहा है बस आपको बताया जा रहा है कि गुड़ क्या होते हैं कर्म क्या होता है और सिक्षा क्या होती छाहे होग होग जाये उसके अंदर हमारा कुट्ता भी अर्भी में आयात गाएगा बस वह बात अलग है उसकी भाशा आपको समझ में नहीं आ रही वह भी इसलाम को दिफा करता है क्योंकि आपको भाई थीडिकली नहीं समझ में आता है तो प्रैक्टिकल करके दिखाना होता है रहा है कि लिए रहा है तुमसे बहुत से कुश्चन होगे उनके क्योंकि हमारे आमिरग भाई में और हमारे वाजिती साहब ने जो है वह आरे समाज के पीछे जो है वो गुलाब लेके पड़ेंगा है हमसे करो नारी समाज पर बात करो इसलाम और कुरान और वेद पर बात करो इसलाम और वैदिक घरम पर बात करो हम तो बैठें हम तो कब से बिल्कुल अजय जी आप देखी जुना भाई अजय भाई स्ट्रीम आपकी मैं पंद्रह मिट में आ रहा हूं करो बाई कमेंट देखते कमेंट लेखते हैं अच्छा एक छोड़ास कमेंट मेरा भी लेलो तक ही पार्थ अगर कोई नॉन मोमिंट जॉइन करता है प्लीज ब्लॉक कर पीजिएगा जी जी विल्कुल और अगर कोई पॉर्ण जिहाद वगएरा करने का प्रयातने करता है तो उसको जो क्या करना उसको करने देना फिर उसका शॉट बनाके अलग से लगा देना ठीक है जी विल्कुल फेमस कर देंगे भाई को चलो ठीक है वाहित खान जी नमस्ते जी आदाग क्या हाल चाले आपके थोड़ी देर बार दाबेंकर रुक जाईए अच्छा एक बार बताएं वाहित खान जी एक सवाल है मेरा जी यह बुल लारे कि जो पंचार साट राशड़क प बोलेंगे आप आप हिंदू क्यों लग रहा है इतनी हसी क्यों आ रही है आपको बगल में कुछ देख रहा है इसके लिए लिए लुक्ती साब की डिवेट मत देखे ना भी बात करते हैं अगर कोई पंचर सांट रहा सड़क पर कटर में पड़ा हुआ है उसको आप मुफ्ती बोलेंगे नहीं यह क्यों नहीं तो इनक्वालिटी कर रहे हैं आवाज आएगी आवाज आएगी क्या रहे है यार एक काम करो वाहिद भाई आप थोड़ा से रेश्ट लेलो अपने काम निप्टालो सांत जगा पर आजाना तब तक हम एक और हमारे भाई आया उनसे बात कर लेते हैं हमारे साथ थोड़े खतरनाक नोमीन जुड़े हुए अजय भाई आपको हेंड़ोर करता हूं मैं को अरे यार बड़े दिनों बात दिखाई एक सिकेंड मेरा पहले प्यार हो गाल जी वकास बाई नमस्ते है अरे वकास बाई तो हमारे पैनलिस्ट है आज वाई आप लेट से दिख रहे हो यह तो दिखते हैं रोज ने हम नहीं आज अधा वागाज भाई आवाज आ रही है जी आ रही है जी वाकाज बड़ी जोर के आ रही है जी ठीक जबरदस्ता आप्स नहीं से ठीक है बढ़िया बड़े दुनों बाद क्या हाज चाल अगर पाद कर सकते तरीके से अरे यार आजीब है कुछ बोले भी नहीं है फिर भी आज़े क्लास में बैठा हूं मुझे टीचर समझा रहा है कोई भी बात और अगर मैं कहीं पर कुई ऐसा वर्ड आता है जो मेरे लिए यार यह क्या बोल रहा है पता नहीं क्या रट किया है वकाद भाई करें आप दूसरी वकाद भाई लगता है दूसरी स्ट्रीम में बैठे हुए मुझे लग रहा है वह कंशूद हो गया है मुझे यार यह मुस्लिम्स क्या पादल लगा लोगा है अश्वाइद खान जी जे जे आप बताए ना आप पंचर वाले को आप अच्छी क्यों नहीं बोलेंगे अच्छू कर रहें है यह देखो बाकी दो लोग और है यह मुस्लिम्स क्या है कि एक में रुको वकाज बाकी देखना एक पर यह मुस्लिम्स की नहीं है हडा रोगना बैन कर दो वैन मत कर दो कर दो कि अनुराक कि अनुराक कि वकाज बाई नमस्ते आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है आपको है बाई याज अवा जा रही है इसे एक अकाउंट लग रहा है में को में को फेक ने ने उनके नाम का बनाया हुआ हुआ है बार बार हेलो को करने से काम नहीं चलता है इस नीलम सुरानी जी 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 आप नमस्ते क्या है आप हिंदू है मुस्लिम है मुस्लिम है नहीं क्या जोइन करें मुस्लिम हमारे बीच नहीं रहे हैं महमूद जी असलाम अलेकुम नमस्ते जाल आपका जी बिल्कुल सही आप कैसे चलिए हम भी बढ़ी है जी बोले को जानते हैं चलिए बढ़ी है यह बता है किया आप कभी किसी पंचर वाले को मुफ्ती बोलते हैं यह बता आप पंचर वाले जाके बोलते हैं कि यह पर कोई पर्चून की दुकान वाला मुफ्ती साथ देना तो यह तो बहुत गलत होगी ने बात अगर आप ऐसा नहीं करते जी यह बात गलत है कि सही है आप ऐसा नहीं करते देखिए अब मुफ्ती साहब है तो तुब मैं बोलूगा है मुफ्ती साथ कैसे नहीं या वो बताओ न मेरे को क्यूंकि या अलवालती दो बोलते हैं कि आपके आथ यह पैदा पैदा होने होते टाइम ही हो जाता है ना वो जनम से होता है लोगों को ट्रीट किसे करते हो उसमें रखाए ठीक है आप तो मतलब शुद्र करते हो हम तो ऐसे यह वह यह बताओ स्टूडेंट को स्टूडेंट को टीचर बोलेंगे वही बात है ना आपके यह तो शिश्टम भी अलग है बाई हमारे शिच्टम छोड़ दो मुफ्ति साब के लोजिक के हिसाब से सब को बोलो अब भाई सुने अब दीखे उन्हों ने ये कहा था कि आप शुद्र का बात नहीं आप सब बात बता हो आप भी कुलिट्रेट ने कर रहें अच्छा ये बता है क्या फड़क चाप आदमी को के पीछे आप नमाज पढ़ने देंगे मजिद के अंदर नमाज पढ़ाता है वह मौली ही क्यों होता है अब दिखिए उसका उसका एक अलग सा हुसूल है उस पे आप टॉपि कि अब देखिए किसी नॉर्मिल को आप थोड़ी किसी को अगर कोई बाहर को बाहर करना है आप तो कि इसको कुछ आता आता नहीं है और ना उसने अब तक क्या करते है अपनी डिग्री यह अपनी थे वैसे उखिए नहीं किया है तो वह ल्ए तो वैसे विना मुफ्ति ना बोलना विने कॉलिटी आजे भाई आपके यह अलग है ना आपके यह पर तो जनम सी मुफ्ति भाई मैं हमारे यह तो सिंपल कहा दिया गया शुद्र ब्रह्मन दामीती ब्रह्मन सचिती शुद्रताम चैत्री जाता में तूविद्य तथा सब्सक्राइब को नहीं बोल रहे हैं कि आप सबको शुद्र को ब्रह्मन नहीं बोल रहे हैं तो आप बताओ आप को मुफ्ति को नहीं बोल रहे हैं अच्छा अच्छा एक बाद ने बोलना नहीं बोल रहे हैं कि अगर हम शुद्र को शुद्र बोल रहे हैं तो यह इनक्वालिटी है तो उनके साब से सबको ब्रह्मर बोलना चाहिए तो आप यह बताओ आप खड़क शाप को ब्रह्मर क्यों नहीं बोलते हैं अच्छा मेरी बात करो ना मुफ्ति का बात नहीं कर रहा है मैं आपके आपका मुझे चाहिए पर मुझे आपका उपीनियन यासर नदीम अलवाजदी की बात पर चाहिए तो यह बोलने तो तो पहली बात हो बोलने में कुछ खास नहीं रहा है लेकिन आप कैसे इसक्रिमिनेशन करते हैं इसमें डिफॉल्ट तो है कि मुफ्ति की पीछ तब पढ़ रहा है मुफ्ति की पीछे नहीं पौड रहा है तो क्या है कि मैं डिसक्रिमिनेशन ये यह है मानुसमृती ने क्या का मनुसमृती ने क्या का मुझे दिक्कत यह है कि सब कुझ नहीं बोल रहा है ब्रूट इसक्रिमेशन नहीं है आपने के बोला इकसेट कर ली बाद कि यह दिसक्रिमिनेशन को सब्सक्क्राइब कर रहे हैं आप लिए वाय्ट कर रहे हैं आप दिस्क्रिमिनेशन करें रहे हैं यहां आप और आपका उपीनियन चाहिए मुफ्ती की बात पर आप उसको ब्रामन को ब्रामन नहीं जब कर लिए देखें बुफ्ती साहब अगर आप मुस्ती साहब अगर आप स्ट्रीम देख रहे हैं तो आपके ही आप मुसलमान आपको कंडेम कर रहे हैं कि आप एकदम बहुदा भाहियाद क्या मतलब है में लुप अच्छी बात बता है कि अच्छी बात मांज़ें कर रहे होगे ना कि आपके ही मुसल्मान आपको बता रहें कि आपकी बात है कि उसके मुमीन जो है और आके कम सिकम डिफेंड कर सके सब पढ़ेंगे मुफ्ति कि पीछे नहीं पढ़ेगा बिल्कुल है मुफ्ति के साथ से मुफ्ति लिए कुछ तो बौले खे आपने तो आपने कर लिया आपने तो क्या कर दिया वह वह दने बाद मेहमूद भाई वाजिदी जी अरे महमूद भाई महमूद भाई मैं यह कहना चाहता हूं कि आज हो गया है तो पांच मुट मैं भी बात करनों भाई से मुझे सीरिसली लगता है कि हमारे मुफ्ती जी जो है क्योंकि वह अकल से इतने पैदल नहीं थे इस वज़े से अंदर से वह भी एक्स-मुस्लिम हो चुके हैं यार भी घर भी तो चलाना है उनको समझा करूं अच्छा महमूद भाई पहले जो कहना चाहते थे कह दो पहली बात तो यह मुफ्ती साब में बिल्कुल सही का है तुम लोग जो डिस्क्रिमिनेशन करते हो ना अब तरह कान में तेल डालना है कहां तेल डालना है वह भी हम डालेंगे अब डालेंगे अब मेट करो तुम अभी कान रेडी रखो अठीक है चलो हाँ मेरे बाई बाई देखे आप आपकी दर में कहा गया है कि अगर कोई नीचे जाती का इंसान ब्राह्मन को खाते हुए देखेगा तो वो पापी है नशक को दुखना रखना शहीं है तो ने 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 तुम बात पूरी कर लो फिर अभी बात करते हैं चलो महा भारत के अनुशाषम पर वो तेरा में कहा गया है चप्र नंबर एट वर्च नंबर 21 में एक शत्रिया एक दस साल का ब्राह्मन एक 100 साल की शत्रिय के बराबर होता है वाँ बताना एक दस साल की ब्राह्मन बच्चे को रिश्कर देगा वाँ अजे पढ़ेगा ने चलो पढ़ो इसको पढ़ो यह रहा क्या लिखा हुआ है बताना एक पुरान निखा है कि मैमूद भाई पढ़िए इसको पढ़कर सुना है मैमूद बाई जैसे परमेश्वर पश्पात को छोर ब्रंद दी राइट ब्राह्मन आदी यानि ब्राह्मन प्रिति करता है वैसे ही विद्यान विद्यान लोग भी समान प्रिति करें जो इश्वर की गुर्ण प्रित्वान से कैसी प्रिति करनी है हिसे किसे कि ट्रांस्रेट किया है जो वेक्टि थे थे अप्रिति करें यह उन्होंने यह भी ट्रांस्ट्रेट किया था उस एश्वर टॉपिक पे रहो, ये ट्रांसलेशन कैसे गलत है, तुम मुझे ये बता रही हो, तुम स्वामी देरा स्थाइसकर्टी को मांते हो, बिल्कुल 100 सब्सक्राइब पर बात करते हैं ना शब्द का क्या अर्थ होता है तो से हिंदी तो पड़ी नहीं जा रहे हैं जो इश्वर की गुण कर्म और स्वभाव से विरुद्ध वर्तमान है वे सब नीच और तरक्ष करने योग नहीं करता है जैसे कि एक्जामपल के तौर पर जैसे कि तुम अल्लाया महम्मद जो काफिरों के साथ काफिरों को जहांनम में डालता है विदाउट रीजन और ये सब फ्लांड मक्का जो भी है जो काम ऐसा नहीं करता तो क्या बोल दिया तिरसकार करने योग बोल दिया तो वेद बोल दिया अचा अब ये बताओ सारे ग्रंत वेद को पुर्मान मानते की नहीं मानते है यह तूजर जतने विष्णादान में वेट को नहीं मानता वो एथिस्ते कहा लिखा है अब इस वर्ड यूज हुआ है पूरी सत्यार प्रकास में इस निकालो जो वेट को नहीं मानता तुम तो निकलने वह अलग बात है अब यह बता हो सामने जो बात है तुम कहरो कि भेद भाव व कहा है अच्छा बेद बाव मनस्पूति में मनस्पूति ने क्या कहा आर्शो धर्म उफदेशा चावेदर्शास्त्र वीरोध्धिन जो वेद के विरुद बात है वो तुर शील यह नहीं बोला वेदो अखिलो धर्म अमूल क्या है वेद बोला मनुस्मृति ने की नहीं बोला यह बता वेद की बात करी यह उसने कहा है बेद की बात की बैद की बहुत की बात है चीज़े बीन की लिए मैं तुम लें दिका देगे Woah तुम οι हैं व छोड़ो तौब यह सिंपल बादय आते हैं इसके बाद पहले यह बताओ है की नहीं है बता कि अब धरम ने ब्लॉब है कि नहीं तुम्हारे तुम ने एक दिन ऐसे ले जाएगा हम् दो दिन के अंदर का अर्टिकल दिखा सकते हैं कि मौलाना ने एक मुमिन बच्चे की रहा जो गुल्लक है वो फोड दी और उसमें से सारे पैसे निकाल लिए है तो क्या वो तुमारा धर्म है क्या वो तुमारा पंथ है मेरे भाई गुल्लक का मतलब गुल्लक मत समझ लेना ठीक है जहां पहुंचाना चाहता हूं वही पहुंचना बड़ा डीप था बोला तो मैंने अच्छा भाई सलूप दीव तो मुस्ति दीव तो मौलाना के यह था अज़े टिके महमूत को दो मेंट लेके जो है क्योंकि हमारे और भी भाई जुड़े हुए है दो मेंट जो है अरे महमूत भाई अरे रूको पूरा सवाल करने का उसर दिया जाएगा एक सिकन्द दो हम पांच मिंट पर बात करके जो है जो चीज रखना चाहते हैं वो चीज रखके इसको फिर भाई को हम वेदा करते हैं ठीक है हां महमूत भाई देखो सुनो मेरी बात ध्यान से सुनन पाजी हत से इतनी फर्टी की हुए अब रुकजा बैंड के लोड़े मालुक तू सब्सक्राइब पिछली स्ट्रीम देख लेना कितनी उसकी फर्टी थी पहले देखके आया करो किसकी फर्टी है आगे जैंदेले इक बात बता है हमारे चक्कर में ना तुमारे जितने इमान कि अबादी में जिसकी आबादी दस लाख भी नहीं है तुम को उन सबके पीछे पढ़ना उन सबको मिलके उसकी पीछे पढ़ना पड़ रहा है तो फटी किसी की है वह याद रखना इए कारे समाजी के चैनल पर नहीं गये हैं उस सारे के सारे नहीं है पांचों में फरार था अभी पड़ी होई एक का डिबंक नहीं आया अज तक नहीं कर सकता कयामत तक लट देनी के आलत जो लट नहीं पाऊगा हमारा वाला क्योंकि तुम्हारे यहां लट सांप बन जाता है बहुत है यह कह रहा था कि टूल सीकर जी कह रहे हैं यह मोमिन बहुत दोस्ट है गाली देने वाला है नहीं देवी जी गाली नहीं देंगे पचास रुपए के पिनाश्टी दग रही है अच्किशन में कूकर के पास बैठे रहते हैं अच्छा पार्त रुप जाओ मैं यह कह रहा हूं कि वाकई में बहुत स्टैटिक आ रहा है रुद्रा एक बार माइक सही कर लो और दो मेट का समय दे तो हम मेहमूद भाई से बात करना चाहते हैं मुझे पता है महमूद भाई गाली दे लेना रुख जा रुख जा रहा हूं पर से लेके नीचे तो सब एक कर देंगा मरम अब सुनोगे नहीं तो फिर क्वेशन नहीं कर पाएंगे क्वेशन नहीं कर पाएंगे तो वही बकाई करें पते इसे कोई तकरीम हैं अहुध फिर कवेशन नहीं करी नहीं करें दूसरा मैं इजाफ़ा करता हूँ दूसरा मैं इजाफ़ा करता हूँ जलो ठीक है कोई बात भी वाले टॉपिक पर भी आने वाले हैं रूपरा पांच मिट बार ठीक हैं यह हमारे भाई ने बैक स्टेज में नाम बदल लिया है नोने नाम रख लिया है कि अजय आरिया का पहला गोटा मैं आप लोग को फूल स्क्रीट करके दिखा देना चाहता हूँ इसलिए नाम बदल की यह किया गया है अचा हीरो भाई आगया हमारे चल फीरो भाई मुझे पता है आप जिहाद करने के मूर में है तो यहां पर हमारे वाजिदी साहब पहले हमारे साथ डिबेट कर रहे थे और इनके जो छोटे-मोटे जो चिलर है वो कह रहे थे कि जन्म के आधार पर होता है ठीक है उसके बाद हमारे मुफ्ती साहब बोल लाए है कि जो परजाबंदी कर रहे हैं कर्म और गुड के और सिक्षा के आधार पे वो गलत है तो हमारा कुश्चन सिर्फ इतना सा है कि जो मुफ्ती साहब ने मदरसे में सिक्षा मतलब तालीम होता है जो मदरसे में इतने साल खिस-खिस के अपनी बुद्धी घिस-खिस के तालीम हासिल कि क्या उसके बदले उन्हें आधर मिलना सम्मान मिलना उन्हें अलग तरीके से ट्रीट किया जाना गलत है मेरे भाई क्या हम उनको बोल सकते हैं कि चल छोटू पंचर बना दे जैसा हम उस वेक्षि को बोलते हैं जो जिसने तालीम नहीं हासिल की है हाँ बताओ आपके आपकी किदाबों में काफी contradiction है उसमें तू प्लस तू लिखा होता है उसमें तू प्लस फो लिखा होता है आपकी किदाबों में एक किदाब में कुछ और लिखा होता है एक किदाब में कुछ और आपकी देखो मैं फिर से तुमको point पे लाना चाहता हू तुकि तुम्हारी बूर्थी थोड़ी से कम है और यह बिलकुल नॉर्मल है, को इशू नहीं है, मैक्सिमम पाकिस्तान और जो तुम्हारे साइट के मोमिन एरियास के लोग हैं, वो जेनेटिकली थोड़ा सा हो चुके हैं, तो मैं उससे बहुत जादा कंप्लेन नहीं कर रहा लेकिन फिर से कुश्चन को समझने की कोशिश करो, कि क्या मुफ्ती साहब के साथ सेम ट्रीटमेंट होना चाहिए, जैसे एक पंचर बनाने वाले वक्ति के साथ किया जाता है, मैं ट्रीटमेंट की बात कर रहा हूँ, आजए ट्रीटमेंट की बात नहीं कर रहा था, मैं ट् प्लीज मुझे आंसर करिए हिरो भाई अब मैंने करके डॉक्टर बनाओ तो डॉक्र की तरह ट्रीट करेंगा न रुकोई तो वही वही सेंग्जाट लए बिल्कुल इक्जाट ले अब मुझे तुम ये बताओ ये मुझे साहब ये मुर्खतापूर जो है वेक्टब भी क्यो दे रहे हैं फिर से ध्यान से सुनना चाटो तुम ज़्यादा बुद्धिमार करें या उसकी शिक्षा और तालीम ये स्किल्स की बुनियाद पर करें ये दर्जाबंदी ये जो है कि एक इन्फिरियर है और दूसरा सुपिरियर ये बुनियादी तोर पर गलत है एक इनका अब्जेक्शन ही ये था दूसरा मैं इजाफा करता हूँ हाँ मेरे भाई तो फिर अगर तुम कह रहे हो कि डॉक्टर बनने के लिए उसमें महनत कि उसको ज्यादा उसका आधर होना चाहिए तो मुष्ति साफ से ज्यादा हो गया है तुमको बुद्धी देखके लगता है तुमको अब मैं चाहता हूँ कि तुम टॉपिक पर बात कर लो तुमको बिल्कुल अलग है और एक मुफ्ति को भी उसी तरीके से ट्रीट किया जाना चाहिए जिस तरीके से तुम एक चोर को करते हो नहीं तुम मुफ्ति साब क्यों कह रहे हैं फिर अब वो वो शायद किसी कॉंटेक्स को लेकर बोल डे होगे तुम उन को यह चाहता हूँ अगे पीछे हर तरीके से सुनाने को तयार हूँ द्यान से सुनो और हम तुम आपे खिला इसली रहा है पागे तुम टॉपिक पे रहो बनियाद पर करें या अब चाहे वो आप करम की बनियाद पर करें या उसकी शिक्षा और तालीम ये स्किल्स की बनियाद पर करें ये दर्जाबंदी ये जो है के एक inferior है और दूसरा superior ये बनियादी तोर पर गलत है एक इनका objection ही ये था दूसरा मैं इजाफ़ा कर रहा है करम के आधार पे, सिक्षा के आधार पे, गुणों के आधार पे अगर आप दर्जाबंदी नहीं कर रहे हैं आप differentiate नहीं कर रहे हैं डिफिरेंटली ट्रीट नहीं कर रहे हैं तो क्यों मुहम्मद साहब को special treatment दिया जाए और क्यों उस चोर को special अलग treatment ना दिया जाए मुहम्मद साहब से जिसके करम अलग है, सिक्षा अलग है और आपके गुन भी अलग है क्यों ना किया जाए मुफ्ती साहब क्यों नहीं कह रहा है यह चीज अब देखो है मुफ्ती साहब का बात चुरो मैं जो बोलना उस पर कंसिट्रेट करो नहीं आज डिबेट का टॉपिक यह ही है तुम बहुत भाग लिए मेरे प्यारे भाई तुम आज मुझे टॉपिक बताओगे मुफ्ती जी जो है इतनी मुर्खतापूर बाते क्यों कर रहे हैं आप मुझे यह बताएंगे क्यों ना मैं मुहम्मद साहब को उसकी तरीके उनकी तरीके से ट्रीट करूँ जिस तरीके से दीपक कलाल को किया जाता है अगर कर्म सिक्षा और गुन के आधार पे नहीं करना है तो क्यों मैं दीपक कलाल की तरे ट्रीट ना करूँ मुहम्मद साहब को मुफ्ती साहब का उपीनियन क्यों गलत है मुझे बताएंगे मुफ्ती साहब चूतिया है मैंने कहां बोला बोला तो सही है तो फिर क्यों मैं मुहम्मद साहब को दीपक कलाल के तरे ट्रीट ना करूँ जब उनके गुन कर्म और जो है सिक्षा अलग है तो भाई दीपक कलाल की बेश्टी अब भाई देखो तुम लोग देखो किसी भी मासुम शुद्रो को भी मिरे भाई प्लीस टॉपिक पर रह लीजे आपसे मिरे प्यारे भाई क्यों ना मैं ट्रीट करूँ मुष्टी साहब के अनुसार मैं क्यों ना ट्रीट करूँ प्लीज मुझे बताइए तो कर्म के आधार पर आप की बात गलत है इस पॉइंट में मैं बोलूँगा यह पॉइंट बिल्कुल सही है कि उसको अपने मतब प्रोफेशन के आधार पे उसको मतब इनो चुट किया जाए मुफ्ती साहब सही है या गलत है आप उचे इतना बता दीजे फ्रीज मुफ्ती साहब का बता नहीं लेकिन मैं सही हूँ मुफ्ती साहब सही क्यों नहीं है मैं यह जाना चाहता हूं मुफ्ती साहब सही क्यों नहीं है और आप क्यों सही है मुफ्ती साहब कुछ गलत है क्यों मुफ्ती सब्सक्कित तुम्हारा हो गया खतम हो गया तुम मैं तो कुछ बैंद नहीं कर रहा जाओ आराम से चिल मारो और स्ट्रीम को दुबारा देखना मोर्की साहब की जो मूर्पता है उस पर अगर यह तुम्हें जूता को चूमने से अगर तुम अला के करीब जाते तो उन्हें जूते को चूमों तो कि तुमको अल्ला के नजदीक लेगे जा रहा है इतनी इंपोर्टेंस से वाम अभू अनिवाति और यह उनके ही बो हैं मुकल्द है इसके उपर इंब्रीडिंग का भी इतना प्रभाव नहीं हुआ है इसके उपर बहुत जाता हो चुका है मेरे भाई समझ रहे हो ना मुफ्ति साथ से एक नहीं करता यहां तर उनसे गलती होगी मेरा खतम हो जाती बात इतने मूर्ख जहनी गुलाम है लोग यह दूसरों का बोलते हैं कि भाई यह मारे साथ क्या थिया यार इन लोगों ने और शिगाव में तो पूरी हायारकी है कौन सिखास तूपर है जो कौन से अली से जो डारेक्ट आती है फासिमा से वो प्योरिस्ट है फिर जो उनकी लॉंडिया होंगी या लिकी वो फेकेंड नमबर पर है फिर उसके बाद थर और सिर्फ अरे कर्म के आधार पर अगर आप डिफ्रेंशेट नहीं कर सकते ना रू को गलत मानते हैं तो आप तो जन्म के आधार पर मानते हैं भाई आप तो बिलीफ सिस्टम के आधार पर मानते हैं कि कोई किसी मूर कता पर विश्वास रखता है या नहीं रखता है करम के साथ से नहीं है वहां तो वह उनकी जबरदस्ती है एक सब्सक्राइब करते हैं अच्छाना के बेसिस पर सबको समान रूप से देखने के लिए बोला गया है लेकिन जब तुम विवार कर रही है जो बॉड़ी विवार करते तो उसी साथ देखने हैं तो आत्मा के बेसिस पर गीता मैं 5.80 में बोला है कि शुद्र को चैन्डाल को ब्रह्मार को अहांति को प अगर तबियत अच्छी है तब की बात कह रहे हैं यह लोग मैंने शेयर कर दिया गीता का श्लोक साफ साफ लिखा हुआ है यहां पर कि the truly learned with the eyes of divine knowledge see with equal vision a ब्राह्मिन, a cow, an elephant, a dog and a dog eater डॉग eater का चांडाल सब्द है चलिए बिल्कुत सही कह रहे हैं कि जो ज्यानी लोग हैं वो समाने त्रिष्टी से देखते हैं आजे लोग तुमको बहुत पसंद कर रहे हैं तुम्हारे लिए ठीर सारे वो आएं हैं मैं पढ़ लेता हूं और हम चाहेंगे तुम रहों कि आरे समाज में बहुत भॉका है बहुत भॉका है करेंगे आज रुप जाओ रुप जाओ रुप जाओ आज रुप जाओ आज रुप जाओ भाई मैं बता रहा दिक्कत ही है ना एक तो मुझे सुबह जाना पड़ेगा या जिगर ने ठीक है दूसरा मस्तोंगा नहीं तो मेरे को बेटरेस दे रखा वैसे भी डॉक्टर ने न अपने चैनल को दुबारा से शुरू कर रहे है अजय आरए का मारी जो नहीं जानता है वह पथर के नीचे जी रहा है वह पथर के नीसे जी रहे उनके लिए प्लीज लिंक शेर कर दीजे ठीक आज है बहुत बहुत थेनलाद है नमस्ते रूद्रा मैंने शेर कर दिया रूदरा जाँ गया रूदरा रहमतुला लादे यार इतने प्रेम सबाब करने के बाद भी वो वनदेल साहवाथा जी कि कैसा नीटाना आर McK attain तो आगे चलते हैं यह हमारे सूपर चैट आए हैं हमारे साथ रूद्रा है उर्लेडी निर भाई भी हमा, भी हमारे साथ है आमिर हक इस आईट एड़ी बना के भी आए है नायट्मेट बीटाइयर नाम से वह भी मह्व Takes में मुद भाई बता रहे हैं कि जोग सपाट दीपक कलाल असल में इन मौमिनों से ज़्यादा इंटेलिजेंट है उस बंदे की नॉलेज देख देखा करो वीडियोस में इन मुफ्तियों को तो ऐसे ही धो देगा बिल्कुल धो देगा इसलिए में हम लोगों ने दीपक कलाल को हम ओफिशिल अपॉलजी भेज रहे हैं रोशन महासेट जी कह रहे हैं I think वाजदी और कैसर रजा शुड़ अप्लाई फॉर रिफंड रिक्वेस्ट फॉर एजुकेशनल एक्सपेंस आयम शूर देविल गेट फुल रिफंड बिकॉ और नॉट डिलिवर्ड यार इनके कहनेकारत ही है कि यहां से इन लोगों ने जहां से भी तालीम पाई है वो रिफंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि क्योंकि तो तालीम मिली नहीं है अभी का पाई का सुवाग हूव पिल्कुल स्वागत है सुवागत हूथ हूथ है अरे एक बहर अमीर को लेकर देख लो अरे यह वही है उसका मैने नाम चेक कर लिया ना बैकस्टेज पर यह वही है जो गाली दिखे गया अभी अर्पनत्री जी कह रहे हैं इसा नहीं है जो नाइंटीन हंट्रेट्स में और इसे साफ करना आता लेकि तब भी बारत की और बंग्लदेश पाकिस्तान डिवाइड हो चुगा था तो मैज और इंडोनेश्य वगहरा तो मैजर्टी पॉपलेशन तो यहीं की है यह अपने साथ इस्या की तो नहीं वहीं ऐसा गज़त बाते हैं तो उनको देना पड़ेगा ना की सइयद हैं वो कुरेश हैं यह तो इनका भाई थूका भी तबाब है तो देते थे करोड़ों रुपए और भारत में लोग उससे मर जाते थे पुके से राइट अब शेक सिंग जी कह रहे हैं अजय आरया की तेज के सामने मुमिन भस्म होने आते हैं बिलकुल गुरू हिंदु positively कह रहा है जैशी राम जैशी राम आरपन अत्री जी कह रहे हैं आजय आ रहयाने चुफ Ti बाजिदी कि कब बजाई लिंक दो यार और रिपीट देखूँगा मुफ्ती साहब की अभी अच्छा से नहीं है अजे ने बजाई है अमिर हक की अजे ने बजाई है सैम स्टलोन की साइन जटनी की और इसकी एक गधा नहीं है जो जिसने लाइव करनी बंद कर दी है अबुजर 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 इसकी स्ट्रीम, रूद्रा की स्ट्रीम आपको जो है रीसिंट पर मिल जाएगी बजाए इन दसन्स तरकों है अर्पन अतरी जी कहा रहे हैं ये इन ब्रीडिंग वाले हमेशा डंगर ही रहेंगे ब्रह्मराक्षत तुमारी वोईस हमेशा लोग क्यों रहती है जब भी इनके चैनल पर जाते हूं कुछ तो गड़ बड़ा है सरी लोग कर देते हैं पाई भाई इनबसर्टी वाले कह रहे हैं देखो अरे यार किसी को गाना आता हो रुदा तरी आवाज कैसी है तुमसे गंदी ही है इचलो ठीक है फिर तो आपस कोई आप्षिन नहीं है इस जो ना गानेवाने में ठीक हो तम पंका चलो रहा है बाई मरी हाँ हवन समझके मतब वेद मंतर समझके गादो यह जो लिखा हुआ है बहुत प्यारा लिखा हुआ है तुम्हें गादो बाई तुम्हारा अच्छा है अभी ठोड़ दर पहले ही अपने सूपेरियोर्टी देखा रहे थे अभी देखाओ आच्छा ठीक है हम यह कह रहे हैं कि प्रॉपर रिकॉर्ड करके जो है जिसकी आवाज सर्वन में अच्छी होगी उससे ऐक बढ़ी आपसा जोए रिकॉर्डिंग अप्नूद कर दियाएगी अमान अली भाई हमारे साथ चुड़ेएगी अमान अली भाई हमारे साथ बैठे रहीएगा पाई भाई वाले कहनेए देखो इन्हें ये हैं देखो इन्हें ये हैं लाहन का बोरा अकल से पैदल हैं ये छिछोरा रिष्टों में खुदाई का है ये नतीजा ज्यादा बकबक ना कर ब्रहमराक्षत तेरा जीजा लेंगे तेरी सारे जमीन पर बिल्कु सर इन्होंने तारे जमीन के तरज पर गाया है और मैंने इसको फक अप कर दिया लेंगे आज सारे जमीन पर बहुत त्यारा सुपर चैट है अब शेक सिंग जी कहा रहे है सुप्त सिंग शावकों जागो छत्रपती महराणा जी जैसे विभूतियों पर भी जरूर आर ये बंधूओं सब्ता में एक बार स्ट्रीम करिए कैसे इसलाम से लड़े वे प्रेड़ना मिलेगी इसके हिस्टोरिकल परस्पेक्टिव पर स्ट्रीम करने के लिए हमारे टूर्थ भाई जब फ्री हो जाएंगे वो चैनल ओपन करेंगे उसके लिए हमारे करना जी का अगर करना जी चैट एक्रतों देख सकते हैं pega, इसके लिए हमारी ही तीन से हैं वो अरनो भाई जी ना हमें सहीुब दिया बहुत दन्यवाद मेरे प्यारे भाई sazg site भाई ना हमें सहीुब दिया बहुत बहुत दन्यवाद ssd aa नरेश भी अमेंबर में। स्वागत है परिवार में। डॉक्ट देव जी चाहँ महादेव सबको खुश रखे। खरहर महादेव भाई। गुरु आई-ती जी हमारे मेंबर बने थिज्ए सवागत है आपको परिवार में। मुफ्ति सारी बाते भूल जा मेरा पकड़ के जूल जा मैंने वजिन पर लाए नहीं है तो आप्टेंशन ना ले और हमारी शुवा जी बता रही है कि HD जी अगें थाइंक्यू बोली एश्टी भाई को और आपका स्वागत है परिवार में हमारे एश्टी भाई ने फिस्ट सही हो किया है बहुत बहुत धन्यवाद भाई अब शेक्सिक जी कहा रह रहा है सुनात्नी जागरत प्रतेक जागरत सनात्नी का उत्तारदायती है अब बहुत से हिंदू हुख हम लोग बच्चे हैं हम लोग कुछ नहीं हैं जिस दिन हमारे जैसा काम अगर हमारे गुरु जो वाख़ई में जिन्होंने सिक्षा दिक्षा प्राप्त की है वो करने लगे यूटूब पे फिर आप देखे नॉलेज होती क्या है जिस दिन आरे समाज यूटूब पे आ गया आप हमारे महिंदरपाल आरिया जी को देखिए देखिए हम कोशिश करेंगे सिर्फ पॉड्कास्ट वाले में उनसे संपर कर स्थापित हो सका क्योंकि इतनी प्यारी इंफर्मेशन इतना ज्यान जो है वो कही न कही हम लोग सही तरीकिस उसका फाइदा ने उठा पा रहे है समर कुमार जी बता रहे है जी भाई ने जो है 5 plus 5 plus 5 plus 5 membership गिट की है बहुत बहुत धन्यवाद मेरे पहरे भाई संदीप सिंग बाजवाजी कह रहे है Mr. VB सिंग चैनल देख सकते हैं आप HD भाई कह रहे है वेलकम बैक अजय ब्रहमर आक्षास पाथ जुना राम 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 मेरे भाई HD भाई ने फिर से कहा है बहुत सबसे solid support कर रहे है HD जी बहुत धन्यवाद आपका कहने है join head debate joined heated debates discord thinking ज्यान मिलेगा ज्यान तो ज्यादा नहीं मिला मगर सर्वर में कुछ ज्यानी के शोड़े read show as a show जरूर मिल गए मेरे प्यारे भाई एक आप सर्वर में देखेंगे rules section में एक post की गई है कि अगर जिस विशे में घ्यान चाहिए आपको तो आपको किस वक्ति से संपर्क करना है आज का थोड़ा सा team busy चल लगी है personal reasons की वज़े से जिनसे आप पूस सकते हैं तो I'm so sorry और बहुत जल्दी हम लोग इसको counter कर लेंगे हमारे आयूश का discord है जिसमें अदवयत के बारे में आप सीख सकते हैं अजय का server है जिसमें आप आरे समाज के सारे ग्रंतु के वेदाती ग्रंतु के बारे में सीख सकते हैं तो उसको हम प्रॉपर जो है एक साथ और्गनाइज करके हम लोग अच्छा कुछ अरेंज करेंगे अस्विदा के लिए खिये देशन सचिन देवकर भाई हमारे साथ बहुत दिन बाद आए हैं लाल मिर्शी दी है कह रहे हैं सभी माहनुभावों को प्रणाम ओम नमो पारवती पताए हर हर महादेव एश्डी जी कह रहे हैं जो लाइक शेयर कमेंट ना करें अंडी बंडी सेंडी सावरिकमार भाई ने फिर से बताया है हिज्टी भाई ने membership gift किये है बहुत बहुत धन्यवाद प्ढ़त पहरे भाई HD भाई ने हमें फिर से सही उग किया है और फिर से सही उग किया है बहुत बहुत धन्यवाद HD भाई Defenders आप कहा रहे है 69 Special जिसकी वी जल रही थी उसके लिए बिलकुल अरे आप लोगो एक शॉट भी दिखाना है यार बहुत प्यारा शॉट है HD भाई ने फिर से सही उग भिया है पाई भाई उन्वेसिटी वाली कह रहे है As usual वहाँ और गैजम हो रहा हो रहा हो रहा होगा वहाँ वाँ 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 खुर्रम भाई करके वहाँ लेफ्ट और राइट सहलाए जा रहे होंगे कर दो ब्रमराक्षस कमेंट कर दो उसकी फटके फ्लावर हो जाएगी बिल्कुल हो गई होगी सर और इसलिए in fact कमेंट भी किया था लेकिन क्या बता है यार मूर्ट बनाना कितना आसान होता है मेरे मूमिन भाईयो थोड़ा सा जाग जाओ या थोड़ा सा सीर्शासन वगेरा किया कर रहू सकता है जो जैनेटिक इन ब्रीडिंग का कि जो आतला आपके उपर असर है थोड़ा बहुत कम हो मैं यह नहीं कह सकता कि योगा से पूरी तरीके से आप ठीक हो जाओ लेकिन कम होगा फिर इंकी धूरतोता आप पहचान पाएंगे मुमिन भाईयो आपके भले के लिए पाएग कुछ कुछ चीज़े योगा से भी नह फ्रिवाद अश्टी भाई कह रहे हैं आद सुपर चैट कर नंगा नाच होगा सब को मिलेगी धन्यवाद नंगा नाच हो रहा है इंपैक सुपर चैट का या तजि भाई नरख मचा दिए हैं आप फ्रिवाई कह रहा हैं कि आटोबोट्स ये तुम्हारी में अपनी चामुदाओ हम तो करेंगे सूपर चैट क्योंकि हमारी मर्जी है हमारा खुशी है हमारा पैसा है और हमारी अवकात है भगवान आपको भी थोड़ा दिमाग दे ताकि आप भी कुछ कमा खा सको बिल्कुँ सही कह रहे हैं सर्व बहुत सॉलिट है भाई आप और जादा कमाए है बिल्कुल धेर सारी धेर साई कमाई है अपने भाई की अच्छा हम यह कह रहे हैं कि आज लास्ट में जोगा ना एक कमेंट आफ दा मतब तीन कमेंट आफ दा दे चूज किये जाएंगे तीन सुपचाट आप दे टे इत्ते सुपचाट आएं इसलिए गौड अफ ड्रीम जी कह रहे हैं इस राधा रियल और फ्रिक्शनल एनि स्टॉंग प्रूफ हमारे अनुसवार राधा रानी जो है वो बिल्कुल रियल है आरे समाज के अनुसार नहीं है क्योंकि वो वो उन गरंथों को जो है प्रमाडिक नहीं मानते अब शेक सिंग जी कह रहे हैं आप सभी आरे बंदुओं को साधर पडाम धर्मधवज ऐसे ही मजबूती से खड़े रही है सभी सनातनी जैसे एक्स मुस्लिम का साथ देते हैं उससे अधिक ताकत से इनका साथ दें सर्फ सबका साथ दें हमारे पास आरे समाज के अलामा कोई कोई पॉलेमिक्स की संस्था नहीं थी मुझे किसी हिंदू को पॉलेमिक्स का अर्थ भी नहीं पता होगा और जिस प्रकार जो है सोशिलिस गवर्मेंट ने आरे समाज को दबाया है हमारे पास कुछ रह नहीं किया था आरे समाज पहला इसा पंथ था हमारा जिसने जो है इसलाम में क्या था बताना शुरू किया और सद्भाव के चक्कर में गावर्मेंट ने गवर्मेंट ने इतना इतनी बुरी इस्थिती की आरे समाज के साथ यतना बुरा किया कि वो रह नहीं गया उस ताकत में तो ये जो एक्स मुसलिम्स कर रहे हैं वो सारे पंथ करते हैं एक-एक मुसल्मान को पता है कि कैसे जो है हमें जन्नत की टिकेट खरीदनी है दूसरे के पंथ में बुराईयां दिखा के एक हिंदू को पॉलेमिक्स का आर्थ भी नहीं पता तो हमारे लिए शायद एक्स मुसलिम्स कर रहे हैं बिल्कुल सही होग करिए उनका सही होग करिए और बहुत अच्छी मुव्मेंट है जिसका समर्थन किया जाना और आप हमारा समुलथन कर रहे हैं इसके लिए बहुत भूथ धन्यवाद आपका अजय तुम को सुनके अच्छा लगता बहुत अच्छा लगता अजय को सुनकर समर भाई कह रहे हैं कि 5 प्लस 5 प्लस 5 membership gift की HD भाई ने बहुत बहुत थन्यवाद HD भाई भोसरे वाला जी कह रहे है HD gifted 10 membership बहुत बहुत थन्यवाद भाई बहुत थन्यवाद भाई बहुत थन्यवाद चमा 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 अरे ये उसकी बाप सुनके तो लव और टूथ और डेर जी कह रहे हैं जाटो ने किसकी सवारी की थी सर्वो जग जाहिर है रसुल इल्लाः बिल्कुल चले ठीक है अब तुर्वा सामान अली जी से कौन बात करेगा बताईए जुना जी आप रूदरा जी आप या अरे एज़ती भाई, मतलब मिर्ची लगानी है मतलब वो जगहें में मिर्ची डालनी है वो जगहें फाड नहीं देनी है बहुत बहुत दन्यवाद आज सीरिसली बता रहे हैं आज मुस्ति साब बिचारे एक तो इमाद ने जो उनके बारे में कह दिया जो इतनी सुपर चैट आ गई है अज क्या होगा आमिर हका यार ब्रह्म लाच्छा तुम नोटिस करो कि इनकी जो जनता है मैं कुछ भू नहीं कह रहा है कि सुपर चैट वगेरा से बट पता चल जाता है कि इनकी जो जनता इनको देखती है इतने लगे हुए कुछ तो जंदा बंदा देती लेकिन इतना लोवर क्लास है कि उनकी बुद्धी सच में नहीं चलती कि पड़े लिखे नहीं है पूरी गवा इलिटरिस जनता है इनको देखने वाली है अगर आप दूसरी की भावनाओं की फीलिंग करते हुए जैसे मानलो मैं टीचर हूँ ठीक है मेरा एक बच्चा मूर्ख है जब तक नहीं बताऊंगा या गलत हरकते करता है पढ़ाई पे ध्यान नहीं देता है जब तक नहीं बताऊंगा कि तुम कितनी मूर्खता कर रहे है एक और मिर्ची सुधार भी नहीं आएगा एच्टी भाई एच्टी भाई जान लेके मानोगे क्या बिचारों कि अमान अली पीछे ही बैठा है अरे बाब रहे यार टोटल अच पांच मिर्ची लगी है पांच और इतनी लाल-लाल मिर्ची मतलब भाई जलाना है उनकी कलोजी नहीं बना दे नहीं है आप फाड के भरे जा रहे हैं बिचारों के मासाला चलिये बहुत-बहुत धजन्यवाद EDG बहुत धन्यवाद और हम चाहेंगे कि आज के लिए आप जो है पुरा सा हम चाहते हैं कि कोई एक आदमी सर्वर से Petersburg से आप में से कोई न जाए लेकिन यह जाके थोड़ा सा देख ले कि एक बार जो है यह heated debates live है जो जुल्फिकार भाई है हमारे उनके चैनल पर जाके देख ले और अगर कोई इमान यूनिन की किसी discord server या वगेरा पर जुड़ा हुआ है तो इसका screenshot लेके एक बार भेज़ दे प्लीज मिर्ची लगने में मिर्ची लगाने में हम भी शोकीन है बहुत हो धन्यवार चलिए आमान डिबेट को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं कौन बात करना चाहेगा आमान अली भाई से मैं मैं तुमसे कह रहा था है मैं इसका साक्षात उदाहर दे देना चाहता हूँ देखो जिस सब्सक्राइब करें बहुत बढ़ी है फस्क्रास सर क्या आप वाजिदी जी के वेक्तव से जो है वो सेहमत हैं मतलब उन्होंने कहा क्या है मुझे यह नहीं पता वाजिदी है और मुझे यह भी नहीं पता मैं मुसल्मान है यह निमे मुसल्मान हू अच्या आमान यली बाई आगया आपकी तो कि शौट लगाही पए थी ना अच्छा cessnau यह भी मुझे नहीं पता यह भी मुझे नहीं पता ह। यह को तुमारी फिर्च नहीं है उसकी वाचिंग, दूरेशन जो है वो हन्डेड परसंट से जाधा है ह़न्डेड परसंट से से जाधा लोगों ने वो एक बार से जाधा देखा है ao J草 Happ clo मैंने sketch year कर दी एक सेे ले यंगा जब गया your channel we are shops और पेहले तुम स्था दिखाते हैं तुम को थी बार आकाम नहीं वाली हो दिखाते हैं मजदार वाली इतम ये तुमारी वाली तुमारी वाली तुमारी वाली ये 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 स्क्रीन चैट ने हो रहा है बिसम इल्ला जो है वो अल्ला नहीं कह रहा है अल्ला कभी बिसम इल्ला नहीं कहेगा ये गलत सही नहीं तुमारी गरदन जो है वो उतार के बात करने का तरीका बड़ा प्यारा है, तो एक और टीम नाम का बंदा है, वो ये बात सुनके बहुत रोया था, लंबी कहानी है, बाहने बताएंगे, अच्छे ये नई वाली शॉर्ट देखो, बहुत मज़िता है, वही वाले क्या जो इस प्रिस के लिप निकालते रहते हैं हिंदू टाइप के मुमिन भाइब है वही वाइव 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 वी वाई, वो सारी चीजह और गुसा देथे, कुरां में हां सारी चीज़े गुरां में गुसा देथे हैं आइब ये वाली ये वाली शॉट को याप हैक करो तरफ candle है अब एक आलते करो वे क्या दम्राक्टर ब्रामराक्टर लाइफ बॉय उसक्या करो यार नहीं नहीं बहुत जाए अब लाइए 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 इसका मैंने हाफ वो देखा याथ तो एक दो वो देखें वीडियो टाइप अरे देखा कर भाई ये पहला ऐसा मोमिट चैनल जिसको मैं रिकमेंट करता हूँ मैं ये चैनल देखेंगे तो मजाक नहीं कर रहा हूँ इतनी कॉमेडी इतनी कॉमेडी अरे ये कटर भी नहीं है भाई ये कटर नहीं है ये मूर्ख है ये कटर नहीं है ये काटून है इसके लॉजिक सुनेगा न मैं इसके साथ एक डिबेट हुई थी अगर तुम लोग रुखो कि मैं एक छोटा स्क्लिप दिखाऊंगा इसको मैं दूसरे चैनल पर प्लोट करने वाला था वैसे अच्छे ठीकर रहे हैं तो काफी टाइम लग जाएगा इस बंदे का आर्गुमेंट यह है कि एक आदमी ने तुम खुछ सोचना इसकी रिसेटली स्ट्रीम हुई थी कि एक atheist ने कोई गधा डाइप का atheist था उसने क्या किया कि मुझे देखना नहीं पसंद मैं अन्धा होना चाहता हूं ठीक इसने चूज किया कि मैं अधा होना चाहता हूं उसने अपनी आखे जो है वो फोड़ ली अब उसको दिखा के यह उस पर पूरी स्ट्रीम कर रहा है कि बोलो एथियस चूतिया होते हैं समझ रहे हो तो अब मुरख वेखती है मुरख वेखती है ना अब यह हां मैं मदरसे की फोटो मदरसे की खाऊं तो दो चीज़े होंगी हां अगर यह तो एक सब्सक्राइब करते हैं यह तो लगा रहे हैं वो मुलाना वैस करनी थे वो इसके वो अलग लेवल की बात है वो वो छोड़ो कहा है उसको मत जाओ दोब है मैं मुला तोड़ा करता को भी साड़ा करता कुटा लिए अंग निकालने वाले कोमड क्या है जो आ feito लेकिन व सही था आक निकालने वाले ने मुर्खता कि ठीक है आख निकालने वाले नियुकि रहे हुं इश्वर ने आपको देखने का जो है वो दिया है मालीजी अगर आपको देखना नहीं पसंद है आप आग पर पट्टी बांच सकते हैं ठीक है आप गांधारी बता है आग फोडने वाले ने पूरी तरीके से मुर्खता की लेकिन उससे बड़ी मुर्खता हमारी ये भाई ने की कि जो उसको लेके डिबेट करने की कोशिश कर रहे है कि सामने वाले आके बोलें कि एथियस्ट मूर्ख होते हैं उस तरीके से कल मैं एक निउस लेके बैठ जाओं कि जो मदरसे में शोशन हुआ अगर तो ये आलिम है तो ये तो बलातकारी सिद्ध हो जाएंगे और जो आलिमें दीन है वो सोशिश सिद्ध हो जाएंगे सारे के सारे तो यही सीन है तुमारे खिर्मान यूनियन के चैनलों का क्या किया जाया मान भाई वाइफाई कट मारे गया तो एक साइन के लिए आपने कहा कहा में सुन नहीं पाया समाफ कीजिएगा अच्छा डिगे चलो वो छोड़ो बाद में उसके बारे में डिस्केशन किया जाएगा नेक्स स्ट्रीम में मैं यह आज की डिबेट के टॉपिक पर बात कर लिए रिखान भाई को वे वैलकम कर लेते हैं दो में तुक जाओ जी जी बहुत तो बात को बात को लेट हो रहा है मेरे को अभी जाना होगा इस उना जा रहा है तुभी चल ठीके बाइग काफी लेट हो जोगा इसलिए जरू ठीका बाइ बाइ जुड़ते रहा अगर नीड ना तो जुड़ जाना दुबारा से ठीक है अच्छा ध्यान से देखो अमान अली रेहां तुम अपने आखो म्यूटर को ठीक है अमान ये हमारे वाजिती जी का कहना है इस्क्रीन देख रही है जी इसको ध्यान से देखो फिर इसके क्वेशन पूशा जाएगा आप से ये दर्जा बंदी ये चाहे वो आप करम की बनियाद पर करें या उसकी शिक्षा और तालीम ये स्किल्स की बनियाद पर करें ये दर्जा बंदी ये जो है कि एक इंफिरियर है और दूसरा सुपिरियर ये ये बनियादी तोर पर गलत है एक इनका अब्जेक्शन ही ये था दूसरा मैं इजाफ़ा करता हूँ देखो अब ध्यान से देखना है इसमें बात क्या चल नहीं थी बागी डिबेट तुम जो है मैं तुमको अपने दूसरे चैनल का लिंक दे दूँगा पूरी डिबेट सुन सकते हो अमान भाई वाँ पे यहाँ पे इन्होंने शुरुवात की थी जन्म से ठीक है तो मैंने अधी देखे जो है सिद्ध कर दिया था कि वैदिक विवस्था में जन्म से नहीं कर्म से होता है और शूद्र जो होता है वह आपके कुल के लिए भी हो सकता है वह आपके ज्यान के लिए भी हो सकता है वह आपके गुनों के लिए भी हो सकता है वह आपके कर्मों के लिए भ कि क्या मुहम्मद साहब के कर्मों को देखते हुए उनके इल्म को देखते हुए क्या हम उनकी तुलना किसी एक ऐसे वेक्टी के साथ कर सकते हैं जैसे फॉर एक्जामपल हां मतलब इनके सामने जो है दीपक ऐलाल का उदारा नहीं देना चाहता है था हां जी बताईए उनकी यह है कि ज्यान और इंटेंशन को अगर मिला लिया जाए तो दर्जाबंदी करना चाहिए ज्यान और इंटेंशन के बेस पर तो वाजिदी जी फिर गलत कह रहे हैं और तुम को फिर ये बताना पड़ेगा अगर मुस्तिध बैख और जा कैरे ये कैसे बता हूँ? यहां पे हम जो बात कर रहे हैं मेरे भारी हम आपके वेक्तिगत उपिनियन की और वेक्तिगत तरकू की ही बात कर रहे हैं हम इनके पॉइंट को रख रहे हैं कि यह वेक्ति जो शायद इसलाम के बारे में आपसे और हमसे जादा जानते हैं वो क्यों डिसगरी कर रहे हैं क्यो प्रचिका लेलो, मोची का लेलो, या किसी का भी लेलो, क्यों हम उसको मुहमम्मद साहब की जगहां पे न रखें? नहीं, मेरा नमाना रखना चाहिए, लेकिन करम को मैं नहीं दूना प्रैयर्टी, मैं प्रैयर्टी दूना व्यक्ति की नौलिज को और इंटेंशन को. अगर आपका नॉलेज अच्छा है, देना पड़ेगा मेरे बाई, आप समझने का इस चीज को प्रहत्म करिए, किसी की नॉलेज बहुत अच्छी है, कोई एकोनॉमिस्ता प्रकार्ण पंडित है, ठीक है, लेकिन वो बलातकार करने जैसा घिनोना कर्म कर दे रहा है, क्या आप उसके करम को इग्णोर करके उसकी नॉलेज को आप जो है प्रिशेट करेंगे, नहीं, मैंने इसलिए इंटेंसन वड़ का यूज किया ना, नियत, उस व्यक्ति कि नियत उस वक्त पे सही नहीं थी, इसलिए वो गलस है, मैंने करम की जगए नियत वड़ यूज कर दिया है, करम में बहुत सारी चीजा आ जाती है जो इस्टूबिट इने करम को क्या है मेरा आस तब उस पर डाउट के लिए नहीं उपाया है कि उसको कैसे शिल्द की आ जाए तो मैं इससे दूर रहता हूं करम मुझे पल्ले नहीं पड़ा आस तक जाता है आपके संसकार है वैसे करमा है वैसे नियत आपकी बनती है ठीक है intention for example जैसे तुम्हारा intention जो है भला करने का तुम्हारा intention है कि ये बच्चा है ये अभी गुना करने के उमर में नहीं आया इसको कल्मा पढ़ा के इसको गूली मार देते हैं ठीक और ये real life example है तु क्या तुम इसमें intention को मद्दे नजर रखते हुए तो कर्म को जो है वो अग्नूर कर दोगे कर्म आवश्यक है मेरे भाई जो तहरीके तालीबान के लोग थे उन्होंने जो मारने से पहले बच्चों को कल्मा पढ़ाया था चोटे बच्चों को वो इसलिए पढ़ाया था कि हमें ने जन्नत भेज देंगे और उनकी नियत थी उनकी आखिरत बनाना एक दो उधारन को लेकर या दस भी सोबचा उधारन को लेकर आप पुरे समाज को जिस्टिफाई कर दो ये थी मेरे हिसाब से गलस है समाज को जिस्टिफाई नहीं कर सकते समाज को जिस्टिफाई नहीं कर रहा जन्नली ऐसा होता है कि अगर आप ये नियत अच्छी होती है तो कर्म आपके अच्छे ही होते है नियत और कर्म जो होता है सुना मेरी बात हैंड इन हैंड जाता है लेकिन जब हमें क्योंकि तुमने कहा है कि कर्म जो है important नहीं है इसलिए मैं तुमको एक ऐसा मुझे समझ में नहीं है हो सकता है important तो मैं जह समझ नहीं है तो मेरी बुद्धिय वीश योगे नहीं नहीं है क्योंकि जन्रली कर्म आप वैसे करेंगे जैसे आपके गुण विक्सित होंगे और सिक्षा आपके गुण विक्सित करती है, संस्कार देती है आपको, संस्कृत करती है मेरे भाई, सिक्षा ग्रहन करना कर्म है, तो वर्ड जो होता है वो आपके इनी तीनों चीजों पर जो है निर्भर करता है, हाँ जन्में पे भी करता है, कुल पे भी करता है आप शुद्र कुल में उत्पन्न होते हैं, छोटे कुल में वहाँ आपकी probability घट जाती है क्योंकि आपको वातावरण नहीं मिल पाता इतनी इसी बात है, इसमें क्या rocket science है कि यह जो आपके चार विद्वान बैठे हैं, उनको समझ में नहीं आ रहा है अमान भाई तुम एक, आम मैं यह कह रहा हूं कि थोड़ी देर के लिए बैक्स्टेज में बैठ जाओ आप आप थोड़ी देर के लिए एक शांत जगहें पर आजाओ, फिर आपके साथ अच्छी conversation करते हैं, ठीक है आगया शांत जगह पर आगया घर पर आगया अगया अभी पकी बात जी जी, confirm ठीक है मेरे भाई फिर ध्यान से मैं आपके लिए दुबारा रिपीट कर रहा हूं कि एक सिकन दीजेगा में जिस कुल में आपका जन्म होता है वैसा आपको वाता वरण मिलता है तो प्रभाव तो होता है जिस कुल में आप जन्म ले रहे हैं उसका लेकिन फिर सिक्षा करती है आपके संसकारों को आपके अंदर संसकार उत्पन करती है और वही संसकार और उनहीं गुनों के आधार पर आप कर्म करते हैं और उसी कर्म से उसी कर्म गुन और सिक्षा से आपको वर्ण मिलता है इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है कि आपकी ये चार विद्वान जो कि आपने सारी बाते ठीक है कि कर्म कर्म को मैं नहीं समझ परा लेकिन आप कहरे हैं तो ठीक होगा नरम शिक्सा और नियत को अगर डाल दे जाए तो उस रैक्ति को ऊपर दर्जा दिया जाना चाहिए बिल्कुल दिया जाना चाहिए अगर मैं चांडाल आज की डेट में आज की जाती विवस्ता है उसके अनुसार मुझे चांडाल कहा जाएगा और एक विवस्ता के अनुसार साथ मुझे ब्राहन भी कहा जाए तब जाती विवस्ता के अनुसार ही वो मूर्खता है ना मैं चांडाल हूँ ना मैं ब्राहन हूँ लेकिन कुल जहां आप पैदा हो रहे हैं, अगर आप छत्रियों के कुल में पैदा हो रहे हैं, क्या आपके लिए छत्रिय बनना, छत्रियों के संस्कार मिलना, आपके लिए आसान नहीं हो जाता comparatively, आर्मी फैमिलीज का नाम सुना है आपने? आपके वाद में कैश कर पागर हूं, लेकिन मेरा पूरा बात ये है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी घर में पैदा हुआ हो पैदाई से उसके उपर ये चीज ठोप देना मेरी नजरों में गलत है कि पैदाई से उसके उसके उपर ये चीज़ हाँ उसके लिए आसान हो जाएगा वोचीज करना कोई मोची का बेटा के लिए ये चीज़ आसान हो जाएगी कि जूते कैसे चिले जाएगी लेकिन उसको मोची कहका पुकारना या फिर संबोधित करना किसी भी सुरुत में सही नहीं है हो सकते है वह आगे ज्यान प्राक करके कुछ और बन जाए लेकिन शुरुबात में उसको उसके उपर कोई नान फोबना गलत है मैं बिल्कुल आपके साथ अगरी कर रहा हूँ बिल्कुल 110% आपके साथ अगरी कर रहा हूँ वही चीज़ मैं भी बोलना हूँ कभी भी जहां से वो पैदा हुआ है वैदिक वणववस्ता के अनुसार मैं वेद की बात कर रहा हूँ जब वैदिक वणववस्ता लागू थी मैं तब की बात कर रहा हूँ ना हमारे वेद ये कहते हैं कि जस घर में तुम पैदा हुए उसके सरनेम से बुलाए जाओ क्योंकि भगवान शीराम का कोई सरनेम नहीं था, रामचंदर चौहान नाम नहीं था उनका, ना विश्वामिंतर का विश्वामिंतर शुकला नाम था, आप अपने सिक्षा गुड और कर्म के आधार पे ही वर्ण करेंगे, वर्ण का वर्ण करेंगे, लेकिन बस फैक्ट ये ह मैं फैक्टर्स बता रहा हूँ, कि हाँ आपको बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, लेकिन फुल के आधार पे ही जज़ कर लेना, ये मुर्खता है, ये बहुत बड़ी मुर्खता है, लेकिन मैं बस फैक्टर बता रहा हूँ, कि जहां जन्म होता है, उसी प्रकार से आपको सिक्षा मिलती है, सिक्षा की availability रहती है और वैसे ही आपको संस्कार मिलते हैं वैसे ही आपके गुनविक्सित होते हैं वैसे ही आप कर्म करते हैं अगर आपने दानशील्दता के गुनविक्सित किये हैं तो generally एक normal आदमी जो लालची है उससे जादा ही दान करेंगे आप, अगर आपके अंदर rapist होने की प्रवित्ती है तो आप के rap करने की probability बढ़ जाती है, जैसा कि हमारे प्यारे भाई ने बताया भी, यह क्या नाम है इनका, आसिर्वितिकार भाई ने, quarter मुफ्ती साहब ने तो यह चीज में कितनी rocket science है कि यह मेरे प्यारे भाईयों को एक घंटे मिनी समझ में आया और उसके बाद मुफ्ती साहब हमारे जो है, यह statement दे रहे है जो statement में फिर से तुम को सुनाने लगा हूँ मैंने सिद्ध कर दिया कि जन्म से नहीं होती है ठीक है, धन्यवाद अभी हमारे पास ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद, अमान अली जी, समझने के लिए, मुफ्ती साहब से बहतर तरकशील होने के लिए, और आप उनका आधर करते हैं, मैं कभी नहीं कहूंगे, कि आप उनका नाधर करें, हमारी discussion complete रुखती है रुद्र भाई आप कुछ बात करना चाहेंगे इंसे? परसुनली अमान नभी भाही से कोई डिकतत नहीं है नजी सरभ मैं जो बहुत कहता हूँ उसमें कोशिस रहती है कि इसलामिक जरूर हो और पता है कुछ भी नहीं होता है यारामन अली शुनित अपको बहुत पता है कि कुछ इसलाविक नहीं है आपके चार महाँ अगर सूफिजम को छोड़ दें क्योंकि वो यहां से इंक्रिएंस हो गया है वन्ना उससे अगर जो कुछी बोलते हो ना एक किताब में नहीं दिखा सकते हैं एक तफिर में नहीं दिखा सकते हैं आपकिसी भी इवाम अभु हनीपा शाफी मलकी है हन्मर किस किसी की एक जगा पे निए किसी और की बनाुन है है कि आपके तुर्ह जाना कर से 07o कुछ बना खुट गोलत कोंशन को जाइंड यह और आप अपने मन्साविय मनाव थे नहीं में तक पर अनुजर कर से नहीं कुछ इनका खुछुर्ण को लेकोर आगवाशा है जहां से जो चीज़ है वहीं से लेनी चाहिए पालतु का इधार उदर के नहीं गुशाने करें तो मैं आज़ा तो भी गुशा दूँगा दूँगा दो दो चीज़ होते हैं एक होता है अपने एथिक्स अगर मेरा रिलीजन मेरे एथिक्स के अगेंस्ट नहीं है तो उस अब जाता है यार अमान जाता है जाता है इस पर भी बात कर लेंगे अमने भाई कुछ से पुरा सा होनेस्ट रही है वह सब्सक्रा नहीं क्यूंकर कर रहे हैं तो अभिय विपास्ना का बेसिक ही की पंधा मेंटला कुझ आपना जर्णा पांना पड़ेघा यहींकर इसलाम में पुनर जनम भी है, यही तो समस्या है, इसलाम की एक आयत में कहा जाता कि कयामत आएगे, दूसरी आयत में कहा जाता कि पुनर जनम होगा हमारे साथ हमदद भाई जुड़े हुए हैं, मुफ्ती हमदद, अगर यह असली वाले हैं तो, इनसे दो मिट बात कर लेते हैं, अमान एक मिट ली मिट कर दो बस, ठीक है, तो पर चैट लगाओ, तो पर चैट लगाओ, पहले, रुख जो, रुख जो, कुछ लगा देते हैं, हमदद भाई, आप असली वाले हैं? मेरे पेदाईश है, कराची मेरे ने तॉन है, तॉन हो पहले दोन हो मधरिस के तर्फिति की है, और रिकषिक आइड कर दो रिकॉर्डिंग चला रहा है, वो इसको फिर कॉपी राइट मार देगा उठाके, तो निक बन शुकी है, चालो, ठीक है, ठीक है, कोई शुकी है, अब ये कॉपी राइट की आज भी स्टार्ट होगे बाई, रूदरा ये वाला जो टॉपिक है ना, ये जो हर जगें जो है कि देखो, तुम अच्छे आदमी हो सकते हैं, इसलाम को फॉलो करते हुए, लेकिर तुमारे छुटे भाई को, तुमारे बच्चे को, या तुमारी बहन को, कोई कब सच्चा इसलाम सिखा दे, उसकी गारंटी नहीं दे सकते भाई मेरे, इसलिए तुमको अपने साथ होने क ज़रूरत अपने परिवार के लिए, मैं बस इतना कहके चाहता हूँ कि, बताओ, मैं देखो, कबीर का और सुकरात का अच्छा खासा फ्यान हूँ, और उन्होंने बड़ी अच्छे से बात कही है, कि हम से यादा गवार आज में दुनिया में कोई नहीं है, हम मतलब कबीर अच्छा जुनिया के लिए नहीं होगी, और उसके बेसे से हम सच्छा जुटा नहीं होगी, आपकी बाद यह गला है, कि किस अप्ट में आपके पास एक दुपर्सें नौलेग है, तब आप उस तीसको सच्छा जुटा नहीं बोल सकते हैं, विट रिस्ट तु वाच्छा सच्छा जुटा बोलना है, तो कुरान की भाई हमको ठीक नौलेग है, ऐसा नहीं है, इसा नहीं है, पहली बात तो जिब कुरान खुदी अपनी आयत में कह रहा है कि जो काफिर कुरान को जलाते हैं फार्द ने उनसे कह दो कि यह कुरान कुरान ही नहीं है, तो आपके पास कुरान कुरान कुरानी नहीं रहा हूँ कॉंसी है, बताएंगे ज़र आयर दिखाईए ये कुरान कुरानी नहीं आयत नोपर दीजे मुझे बस गेड़ मिनिट दीजे पार्टमिंट ले दिजे यही नीकुई क्योंकि एक आयत एक आयत में जो तुम स्पिरिच्वालिटी दिखाने की कुशिश गरोगे एक आयत से गराएंगे हम पांच आयते तुमको उसके विरोध में दिखा देंगे कुरान में तुमारे सूफियों ने ये प्यात में किया था जो तुम करने की कोशिश कर रहे है बहुत साल पहले किया था लेगिन निसी लिए सूफि भीगाली खाते हैं मुसल्मानों से क्योंकि वो अपने साथ मकाली था वो सोफियों में मनजित वाले वक्ती से एक वक्ती है जो जबने को फोलू करना एक वक्ती खाते हैं कि हमारे अंदर भी स्पिरिश्यालिटी है क्योंकि लोग उस समय भक्ती मुव्मेंट से इंस्पायर के भजन किल्पन करते करते मुसलमान जो है विरागी हुए जा रहे थे इसलिए उन्होंने तोड मरोड के कुछ आयतों को ऐसे रखना शुरू किया कि लगे कि स्पिरिश्यालिटी है एक आयत दोगे तुम को यहीं पर पांच आयते दे दी जाएंगी और उसके विरोध में हैं ब्रह्म्राग्ट सब कंटेक्स देखोगे ना उपन मीचे का तुमको सब बट्री खुल जाने वाली है और मैं यह बोलना हूं कि यह सूफी का जो है ना सूफ और एक जो है यह अपने क्या बोलते हैं जिनकी गाने चलते हैं बुल्लेशा और एक और इन तीन सूफी के अलावा एक उन जिनका नाम नहीं है कोई धंका बना बता तो जिन्नोंने रेपना किया हूं मरमास बड़ना किया हूं दुनिया फरक हैं गो से फाक वाजा मरों दियां चिश्टी साविर पार्ट के लिए निजाम उद्दीन और निजाम उद्दीन और निजाम उद्दीन ने ने यह प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है प्रैक्टिकली पॉसिट्वरिकली तत्थ है मेरे भाई यह हिस्ट्री में कई बार मेरे को सबसे बड़ी चीज यह समय नहीं आती है आपके पास जब आप कोई जीत कहते हो उस चीज के पीछे का इंटेंशन भी है कि उस व्यक्तिन एसा क्यों करवाया क्यों करते हैं रेप करवाने का इंटेंशन होगा बहीं इसलाम नहीं बोलता है दूसरी माले गनीमत बनाने के लिए नहीं बोलता है दूसरे राजा जिनको आप हरा देते हैं युद्ध में जिनके उपर कप्चा कर लेते हैं उनकी महिलाओं को मालिक अनिवत बनाने के लिए नहीं बोलता है इसलाम अधीसों को पड़के आप बोले हो पुरान के आतुमें नहीं है उनकी वाइब को कुरान से दिखा सकते है कौन से आएद है आयत नमर पांच है नाम लिखेर है नाम यम 거지 अब मैं दिखाता हूँ तरहीस न को से अए प्रवाइब कुनसी है यहां पे लिखा हुआ है ना नमाद वड़त वह उसी के दो आये दिखा हुआ है कि भाई लॉंडियों के साथ सेक्स करो नमाज पड़ो नहीं नमाज कायम करो अरे यार तो अपने शब्दों में बैठे रहा हुआ कायम करो पड़ो और जो कन्ना करते रहा है यार ऐसे के बात एक सब्द के चार मतलम में नेगेटिव मतलम किसी भी किताब को गलत साबित कर दूना है यार ऐसे तो अरे अपने मतलब जो आपका पीनस है उसकी हिफाज़त नहीं करने है आपको लॉंडियों से इसका अच्छा मतलब निकाल के दिखाईए जो आपका पीनस है फिर से बोलिया आप दिखाईए सबसे बेतर है यह देख साल में कितने दिन होते हैं उसका भी नहीं बता था अरे यह आपके जो सूफी है वो पहले आपको दिखा लें दिखा लें दिजे भाई आयत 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 नमबर करेंश है और जो अपने गुतांगों की रक्षा करने वाले हैं आगे देखिये एक्सेट विद देर वाइवस और दोस बॉंड विमन इन देर पॉसेशन स्लेव गर नीचे वाली ट्रांसलेशन देखो आप बॉंड वोमन भी वही होता है यह प्र प्रिवी राज चौहान की बीवी के साथ उन्होंने सेक्स किया था बीज बजार में आपके निजाम उद्दीन जी ने उन्होंने खुद नहीं तो प्रिवी राज चौहान की जो वो थी धरम बतनी वो निजाम उद्दीन साथ लोंडिया तो नहीं थी अब बाट रहे थे निजाम उद्दीन ओलिया ने प्रिवी राज चौहान से लड़ाई करी और उनकी बीवी को रख लिया ऐसा करना चाहरें ऑबरॉल लाड़ाई करवाई बाट बाट लो बाजार में इसको बाट लो प्रिवी राज चौहान से उसमें जो वाइफ थी उनकी लॉंडिया बन्च पर इन्होंने आक्रमर किया था कोई और देखो यह आप इस्टिर की किताब माध बता रहे हैं और मेरा यहनुमान है अरे मैं हिस्टी की किताब ने मैं आपके सामने रख राया हूं या तो बोलिए कि वह इस्लामिक नहीं था इस आलम भाई मैं आपसे अरो रोद करता हूं अपने शाथ-मान दान रहो कि इस चुछा सकते हैं उसके जांगे चुछा सकती हैं सब कर सकते हैं तो वह जो है न जो खरी जायें थे ना उसे उन्हों के देख रहे हैं वहीं कर रहे हैं अरे ये कैसे साभित कर सकते हैं, आपकी उन्होंने को चीज़ की है, किवल कि हिस्ट्री की किताब के बेशिप कर ना, मैं दो-चार रिस्ट्री किताब बैसे दिखा दूँ है, जो उन्टीज़ को खंदन करेंगी, फिर करो के, ठीक है, रूद्रा एक सिकंद देना, रूद्रा इतनी खास नोरीज नहीं है और क्या हारे हुए शेंशाह की बीडियों को लोंडी बनाने के लिए कुरान में नहीं कहा गया है है कहा गया है बेलकुल और क्या हूर जो आपके निजामuine दीन थे वो इस्लाम को नहीं मानते थे इसलाम को नहीं इमान को मानते थे कुरान को मानते थे बेसिकली जो आप दिखा रहें उसको मानते थे तो मानते थे ना मेरे भाई और ये सारी चीज़े आप ही बता रहे हैं कि कुरान में है बस यही तो तकलीफ है जो आयत जब भी भी कुरान कोई चीज़ कहत करना सकते हैं नहीं बना सकते हैं नहीं बना सकते हैं इंस्ट्रक्षन तो इसमें इसी के लिए दिया गया है ना मेरे प्यारे बाई समझने की कोशिश करना या तो फिर आप बोल दी सुनी मेरे बात, मैं मान रहा हूँ आपका पॉइंट मैंने ले लिया कि बना सकते हैं आपने नहीं लिया, आपने खुछ चारे मिनिट बोला हुआ है, इतिहास में हुआ है नहीं हुआ है कर आप इंस्टेंस दे सकते हैं अपने कुरान से अरे बोल बोले यही तत्म अच्छी आ है अरे महुँद है गोज़ा है उनके खुद के ओन कोर्ट हिस्टोरियन्स ने लिखा हुआ है यह नहीं कि किसी हिंदू ने लेग दिया किसी ने खुट अपकी तारिफ देखा हूं ने इतने लड़कियों का रेप किया है उन्हें खुट मौत से बताया है इविन अबे रुख जा में बारा नसी का हूं वारा नसी में जिसमें काशी विश्ना बंदे तोड़ा था ना उसक अब मानोगी नहीं कि यह चीज नहीं है अब इस तो प्रायटी दे रहे हो मैं इस ती किताब आपके सामने निकाल के लिखाएगा अपने बारे में कौन जूट लिखेगा भाई अबने माँ में निगामुदीन हो जाएगा लिखा हुआ खुद कुछ नहीं है यह बात मान के चला यह गोरी के खुद के कोर्ट हिस्टॉरियंस ने लिखी है और शान बखारते हुए लिखी है मेरी बात एक सिकंट सुनो और मुसल्मान अफगानिस्तान और आदी छेत्रों में बड़े शान से यह किताबे पढ़ाते हैं लोगों को बताते हैं कि हम लोगों ने हिंदू की ऐसी किताइसी कर दी थी पढ़ाना गलत है अगर ऐसा कुछ लिखा गया है तो पढ़ाना गलत है दूसरी बात अगर ऐसा कुछ हुआ है तो भी गलत है हुआ है हुआ है यह चीज़ आप नहीं साविद कर दो इसी भी तरकों में आप हिस्ट्री दिखाऊँगा आप आपको उनको भी सज मानना मैं यह कहा रहूँ है अब महाते वह उसमार विखाँ पर्स हैं प्रूफ होगा तो अगर ऐसा हुआ तो बिलकुँ अगर गया है वह बहुत अच्छे फिलोसोर थे लूट गिन विंस्टें उनकी वुक ए टेक्टेटस उसमें उनने लिखा है एक किताब पढ़ने के बाद अ अब वह पढ़ते हो जो लिखने वाले की इंटेंशन थी ठीक है तो जबी भी आप किस्ति की कोई किताब पढ़ो तो यह भी थोड़ा सा भियान दीजेगा कि सामने वाला वैक्ति किस मजए वह किस सोच में वह किताब लिख रहा है मैं कुरान की किसी आयत की तफसीर करूँ हो सकती है उसके अलगा कोई देखिक में मूत इंसानों हिस्टी को फिलोसफी तर जोड़ता हूँ है यह हमारे जो प्यारे भाई हैं वो कुलमला की यह कह रहे हैं आसान भाशा में मैं आप लों को बता देना चाहता हूँ यह डिड़क्टिव प्रूफ और इंड़क्टिव प्रूफ की बात कर रहे हैं कुलमला के इनके कहने का मतलब यह है कि आप प्रूफ दे दो लेकिन आप फुल क्यूंकि आप उस समय थे नहीं हो मुझे मेरी आँख्वों से नहीं दिखा रहे हो तो मैं हमेशा मानने से मना कर सकता हूँ आसान शब्दों में यह कह रहे हैं यह जो philosophy की बात कर रहे हैं यही कह रहे हैं थोड़ा सा नहीं आप यही कही रहे हैं inductive reasoning महममद पैदा हुआ था यह कोई था नहीं कही था भाई भाई फिर उस हिसाब से तो आप जो है आप यह भी नहीं था था महममद साहब ने रेप नहीं किये थे आप कहते हैं आप इसका inductive proof नहीं दे सकते दे तो आप भी नहीं सकते वही तो बात संगती है फिर आप negative चीज़ को पकड़ोगे मैं पोजिश को पकड़ोगे मैं दे सकता हूँ आप कुरान से नहीं दे सकते हैं अब यहाँ पर आ गए हैं अगर आप सच में philosophy के student है तो अब यहाँ पर हम deductive reasoning नहीं चल ले हैं अब मैं आपको सिद्ध करने जा रहा हूँ कि हाँ उन्होंने रेप किये थे कुरान से deductive reasoning के आधार पे deductive reasoning जो होता है वो absolute proof होता है और मैं deductively आपको बताने जा रहा हूँ कि उन्होंने रेप किये थे मेरे भाई यहाँ पर लिखा गया है कि आप जो है sex कर सकते हैं कर सकते हैं उनके साथ और आप बिल्कुल गलत नहीं होंगे जो आपकी मल्कियत में आई हुई लड़किया है और आपकी के उपर कोई गुनाह नहीं था अगर वो अपने कबजे में आई हुई लड़कियों के साथ sex करते हैं और अब मैं आपको यह बताने जा रहा हूँ कि किसी के पती जिसको आपने मारा है मैं deductively बता रहा हूँ उसकी पतनी आपके साथ सोना चाहे इसकी probability ना के बराबर है यकीन मानिए मैं आपको एक बिल्कुल लॉजिकल चीज़ बता रहा हूँ मैं अगरी कर रहा हूँ हाँ उसके साथ sex करने को जायस ठहराया जा रहा है मतलब ऐसे sex हुए है और ऐसे rape हुए है क्योंकि वो चाहती नहीं थी लड़की क्योंकि आपने उसके पती को अभी मारा यह चीज़ मैं deductively बता रहा हूँ मैं अगरी कर रहा हूँ लेकर आप यह दिखाए है कि एक जंग में हारी हुई लड़की को सभी साहबाओं के उपर फर्ज कर दिया गया हूँ या फिर सुननत कर दिया हूँ फर्ज नहीं किया गया है इसलिए मैंने प्रॉबिबिली आपको बताया है कि आपको अगर अच्छी लगती है जिसके पती को आपने मारा है आप उसके साथ सेक्स कर सकते हैं आपके उपर कोई गुना नहीं है क्योंकि जो है साहबाओं की संख्या हजारों में है तो रेप हुए है मुहम्मद साहब की वज़े से और इसके लिए जो मैं जो मैं रीजनिंग दे रहा हूँ वो ये दे रहा हूँ कि एक ऐसी लड़की आपके साथ नहीं सेक्स करना चाहेगी जिसके पती उसके भाई उसके बाप का आपने कतल किया है ठीक है? डिटक्टिव रिजनिंग है, फ्लॉलेस है समझ गहे? अरे बाई, अपर्ज भी नहीं किया अलाउ किया तो ये रे परमोटर है अगर रे पिस भी नहीं है बात बराबर ही है ये परमोटर नहीं है एक चीज़ को ध्यान से समझा जाए अगर कोई एक इस्तरी है और मतलब ऐसे समझा जाए कि अगर वह इस्तरी शुट के आ गई या फिर मैं ये कहूँ कि या चलो छोड़ो में जबाद छोड़ो आप खुद बताओ मैं कौँँगा तो फिर आप बाद तो गुमाओं के गोल गोल मैं नहीं चाहता कि एक जिगेश्य से बठकते रहो अरे मैं गुमाओं गा नहीं मैं और मैं बॉली नहीं एक सकन एक सकन मुहमद की ममी दी करे आ गानमे आमना थी और हाज़रा ती कि उन्होंने सेक्स किया था मिजामुदिन ओलिया ने आप नेगिटिव चीज को मान लिए हो मैं इस दिखेंगे कि कुछ और नाम नहीं है तुमने मान लिया एक सिकने कि यह लो दिखा दे रहा हुआ है यह पता कुरान जो है वो कहां से आई है कुरान तो वर्ड बाई प्रॉ प्रॉफ कर दिया है अमान भाई प्रॉफ नहीं हुआ है इसमें चेंज है प्रॉफिट मुहमत कभी यह नहीं कह सकते कि सभी साभाओ पर इसके साथ सेक्स करना अलाओ ने इस पोजिब नहीं है सर, रूखो, रूद्रा, एक सिक्गन रूखो, वो कह नहीं सकते हैं, मैंने कभी नहीं कहा कि फर्द किया है, मैंने आपने कभी, मुझको ये कहते हैं, बूखने सब के युद्ध कर, आपकी कुरान की रोश्नी में ही मैं आपको बता रहा हूँ, कि जिस चीज़ को उन्होंने allow किया है, वो चीज़ उन्होंने करके दिखाई है, कहीं भी कुरान के against नहीं है, अब आप इसको पढ़ने जा रहा है, मेरे प्यारे भाई, पढ़िए से. कुरान के against है, भाई, पहली बात तो ये हदीस है, यही से सबसे पहली मुझे आपको पहली बार बैक्सेज करना पर रहा है, क्योंकि आप बहुत मुल्खता पूर बाते कर रहे हैं, ठीक है, कुरान के against तब जाएगी जब किसी ऐसी चीज़ को वो हदीस कहेगी, जो चीज़ कुरान में लिखी हुई की चीज़ को काट रही हो, यह बिल्कुल supplement कर रही है, वहाँ पर अलाव किया जा रहा है, जंग में पकड़ी गई, लड़कियों के साथ सेक्स करने को, रूतरा पांच मट कर समझे तो, मैं एक मिट में जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैं यह बोलना है, मत जाओ, रुक जाओ, बस यह कि अब फोड़ी देर में, भाई मुझे सुबह उठना है, मैं यह बोलना हूँ, इसे पूछ नहीं किया गया है, असलाम में, और वो कुरान से दिखा दें, एक चीज़ फ सप्लिमेंट कर रही है, ठीक है, अगर आप इसके साथ सेक्स नहीं कर सकते, तो आपको दिखाना पड़ेगा कि नहीं कर सकते, तब ऑपोजेट जाएगी, तब काट रही होगी, यह उसको सप्लिमेंट कर रही है, वहाँ पे कह रहे हैं, बांदियों के साथ सेक्स करने के लि कुरान में ये कीज नहीं लिखी कि एक ही लोड़क के साथ सब लोग सेक्स कर सकते हैं अरे सर यहां पर कहां एक ही लड़की के साथ सब लोग सेक्स कर रहे हैं यहां पर तो एक आदमी के साथ मुहम्मद साथ 15 साल की बच्ची थिक्तम ललन टाप उसके साथ Wonderful there— hiện in the morning when it is said मुहमन दूड़ नूब त्अलिब रही उटू and I was riding फिल अब तालिब।, प्रफिट मौम्मद प्रश के टेच काई पॉतितम पहूँ आउचू है तो उसमी अडप जिलेद अविल्च्छ थाइ्ज हैं आप अब्फछ थाइ अव्हिंए आई ऊड़िए ख suisन यूज। ? मैं रखिजिएड त ऌनी सर गांव मौन्ट। खेबर इस गूंट वैनेवर वी अप्रोच नियर रा उस्टिलाइन नेशन तो फ्लाइट इवल विल बी तम ओनिव जूट फूर्ट है अब फिर उसी पर आउंगा कि ठीक आगे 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 सुन तो मैं यह बताना चाहता हूं मैं ट्रांसलेट कर दे रहा हूं कि पहले उन्होंने खैबर पे हमला किया सुबेरे का टाइम था वो लोग अपनी नौकरी पे निकले थे गए उनको काटा-पीटा सुन मेरी बात रास्ते में जो है उसके साथ क्या नाम था इसका यार रुद्रा सफिया बिंते हुई के साथ जो है सेक्स कर लिया और कुछ समय पहले ही उसके बाप को काटा गया था उसकी भाई को काटा गया था मतब कुछ कुछ रिवायतों में जो है 48 गंटे का समय आता है ठीक है और तुम मुझे इतना बता दू किस तरीके से ये कुरान के खिलाफ है और अगर नहीं है तो और इसको रेप नहीं सिद्ध करना चाहते तुमको बताना पड़ेगा कि भाई कौन सी लड़की होगी जिसक कि बाप कुमारा उसके भाई को आपने काटा है और वो दो दिन के अंदर को तुमारे साथ जो है सेक्स करना चाहेगी लॉजिकली पता दो चलू यह बात ना सहमात तुम बिल्कुल बिल्कुल कि यह आयाज पिल कुरान ने जो कहा है कि आपने जले भी नहीं पूरी बात लो अब आप छोड़े भी नहीं पॉरी पूरा धरी है अमान आपके लिए सिंपल सा संदेश है अपने लिए अपने लिए कम से कम इमानदार हो जाओ अच्छे वेक्ति हूँ अपने लिए कम से कम इमानदार हो जाओ नहीं तो यह जो जिनको तुम इनकार करते फिर रहे हो ना म मकारी करके अमान कोई सही में तुमारे बच्चों को सिखा के चला जाएगा और वो फटा हुआ मिलेगा ते को एक दिन क्योंकि ते को खुद भी पता है यह सारी चीज़ें हैं वहाँ पे थूर्सता की जीवाँ होती है यार यह कुरान को एगरी कर रहे हैं हदीस को इंकार कर पुरान सही है हदीस खराब है कैसे बन्कि हदीस की तो चेन भी मिलती है तो उसकी जादा है और वो जारा सैंस भी बनाती है लॉजिकल है वो कंटेक्स दे रेती है प्रसम बात कर यह रुती बात की पुरान पे एक जीज़ फ़र्द नहीं गड़ बचते कुछ भी नहीं है बकैती है यह जहां पर अगर यह फो नहीं की नमाज पढ़ना फर्द है न उसी के दो नाए नीचे लिखा हुगा है कि यह लॉन्डियों के साथ सेख्स करना है इग्जाक्टी बेरहल यह हदीसे रिजक्ट नहीं करता है यह हदीसे कहता है कि मतलब साबित करने कोशिश करता करते हैं और गया करते हैं कि अगर करते हैं तो फिर अलाफ करने वाला है बाद में अब कहा क्या है अपना वीडियो ऐसे ही मतलब दिमाटाइज रहता है, सारा का सारा वीडियो दिमाटाइज रहता है, तो चाहे मैं लगाऊं ना लगाऊं, यूटूब दिमाटाइज करता ही है, तो फिर मैंने एक अच्छी टेखनीक निका लिए, कि बढ़िया कोई यहां पर वू करेगा, श चैनल हिंदू धरम को प्रो मोट करने के लिए बनाया है, या इसलाम को टार्गेट करने के लिए बनाया है? भाई, अभी तो चैनल का उदेश है सिर्फ इतना है, कि भाई वाजी दीजी जो मूर्खता की हैं, उसके मज़े लिए जाएं, क्यो रुद्राव? अब बिल्कुल कर सकते हैं मुझे कुछ सवाल थे जो हमेशा कटकते रहते हैं वो मैं पूछना चाहता हूं अगर आप जाएगा, थोड़ा सा टॉपिक है आज का, टॉपिक पे बात कर लिते हैं, फिर उसके बाद आप अपने प्रशने कर सकते हैं, हिंदू चैनल पे आए हैं आप, हम हिंदिजम पे नहीं बात करेंगे, तो हम यह आपके इमान यूनियन की तरह जो है, क्या कहता उसको बेगरत थोड़े हैं, चैनल का नाम इमान यूनियन रखेंगे और बात इसलाम पे नहीं करेंगे, वह बेगरती में तुमको इसमें भी दिखाऊंगा, ध्यान से देखना है, अभी टॉपिक पे बात कर लेते हैं, हिंदिजम का ही है, ठीक है, यह लोग, पहले अपने मुफ नहीं, मैं तो सिर्फ कोश्चन करने आया था, आप फिर इमान यूनियन को कह, कह रहे हैं कि वह इसलाम के इलावा सब पर बात करता है, तो आप भी वही कर रहे हैं, तो हम इसलाम के इलावा सब बात कर रहे हैं, तो आप उस पर बात ही नहीं कर रहे हैं, अरे मेरे प्यारे भाई टॉपिक तो देखो इसलाम का टॉपिक थोड़े है, पागल हो क्या, हिंदिजम का टॉपिक है, वन वे उस था, देख लो भाई संस्क्रिट में लिखा हुआ है, यार इस प्रेंटे, देखो तो, पड़ते नहीं हो तुम लोग यही प्रॉब्लम है तुमारे साथ, इसल वो मुसलिमान होते हैं, आगए परो कि लोंडिया आजकर नहीं होती, यह सिर्फ साथ्मी सदी में होती है मुसलिमान होते हैं, भाई को 1971 का दिखाएंगे कि साला लॉंडिया बना रहे थुम लोग बंगलादेश में जानते हो यह जो जनल नहीं था पाकिस्तान का अरे रुख जा डिफरेंस रुख जा एक से रुख जा रूदा ते को पता है ना कि 1971 में जो नया वाला जनल जो गया था वो उसका सबसे पहला हाँ उनका रिकार्ड कहा है अच्छा ठीकर देखो हिंदूजम पर बात करते हैं क्योंकि हमारा हिंदू चैनल है पहले हम वर्ण वेवस्ता पर बात करेंगे ठीक है मेरे भाई उसके बात तुमारे इसलाम पर आएंगे यह देखो तुमारे मुष्ती साहब से डिबेट चल ARS यहा झाल यहां मने पार यहां फ BLACKZ अब चाहे वह आप करम की बनियाद पर यह उसकी शिक्षार और्धान पर करें यह हम्तिचा सुनाओं यहां पर मुफ्ती साहब शुरुवात में यह जो मुक्का मार रहा है पता नहीं क्या मतलब है साब कुछ अजीब टाइप की एरिया पर मैं यह कहना चाहता हूं कि पहले यह दिखाने की कोशिश कर रहा था कि हम लोग जन्म से मानते हैं ठीक है फिर मैंने अपने प् मार देती है जो हमारी actual books हैं उसके बाद मुफ्ती साहब कह रहे हैं कि आप कर्म यानि जो काम आप करते हैं सिक्षा यानि जो तालीम आपके पास होती है उसके आधार पे आप अलग ट्रीट नहीं कर सकते ठीक यह मुफ्ती साहब कह रहे हैं तो मेरा कुश्चन मेरे प्यारे भाई यह है अगर आप काम के आधार पे और सिक्षा के तालीम के आधार पे इल्म के आधार पे आप डिफ्रेंशियेट नहीं कर सकते हैं तो मेरे प्यारे भाई मैं क्यों डिफ्रेंशियेट करूं मुहम्मद साहब और दीपक कलाल में मेरे भाई अच्छा ये जो मुफ्ती सहाब है मैं इनको जानता नहीं हूँ लेकिन मैं इनको कैसे डिफेंट कर सकता हूँ मत करो तुमारी क्या राया तुम ये बताओ बस मुफ्ती कुछ को दो खटे में डालो जात पात का जो फर्क है उसमें भेदभाव नहीं होना चाहिए ये किन इल्म का जो फर्क है उसमें भेदभाव होना चाहिए डाक्टर को डाक्टर औरम रीस को शुक्त समझे जाना चाहिए Livy लौ मैं फिर से तुमको सुना रहा हूँ तो मुफ्ती सह Applause अगर तुमारा ये मानना है मेरे भाई तो इसकिल्ज के बुनियात पर करें या उसकी अब चाहे वह आप करम की बुनियात पर करें या उसकी शिक्षा और तेलिम की तो आप मुझे बताएंगे कि क्यूं अगर मुफ्ति साहब का लॉजिक सही है और मैं कर्म यानि जो काम आप करते हैं जैसे मुहम्मद साहब ने दुनिया को जो है रोश्णी से बाहर निकाला अंधेरे में डाला और पूरा तालीम फैलाई अच्छा उटा बोल गया मैं तो उनके जो कर्म थे और जो उनके इलम था उसके आधार पे क्यों ना मैं उनको डिफ्रेंशियेट करूं दीपक कलाल से मैंने कहा ना मैं इनको मुफ्ती साहब को नहीं जानता और ना मैं इनको डिफेंड करने आया हूँ मेरे कुछ कोश्चन थे जो मैं करने आया था अगर आप जवाब दे सकेंगा आप मुझे ये प्लीज बता दीजिए क्योंकि मुफ्ती साहब की मैं बड़ी इज़त करता ठीक है ये इसलाम के बड़े जानकार हैं देवबंधी फिरके스े हैं और इनको देखके काफी मुसलमान जो है वो एकस मुस्लिम भी हो रहे हैं मैं उसका आपको रेफेंस देता हूँ गा ये जानना चाहता हूँ कि क्यों गलत कहे रहे हैं भाईए आप इन्हें गलत कहे रह नहीं होना चाहिए तो मैं यह कहूँगा कि इल्म में होना चाहिए करम में ना हो लेकिन इल्म में होना चाहिए अगर किसी के पास इल्म ज्यादा है तो इसकी इज़त ज्यादा होनी चाहिए जाहिए जाहिल से चीक है तो मतलब इस पर जो है तुम मुस्ति साब को आधा साही मान रहे हूं ठीक है अब मैं तुम सी यह जानना चाहता हूं मेरे भाई कि जैसे एक मौलाना है उसके पास इल्म बहुत है लेकिन उसने एक मदरसे के बच्चे की गुल्लक फोड़ने का कर्म कर दिया तो क्या फ तो यह करम है जो उसके उपर उसको सजा मिलनी चाहिए नहीं लेकिन फीर तो तुम कर्म कर दिया है बच्चे की गुल्लक फोड़ने का तो तुम क्यों डिफ्रिंशियेट कर रहे है तुम कह रहे है कि कर्म के आधार पे होना ही नहीं चाहिए मैं तो कहता हूँ कि अगर चढ़ा रहे हो तो दोनों को फांसी चढ़ाओ जो इस मौलाना को फांसी चढ़ा रहे हो तो उसको भी चढ़ाओ और अगर छोड़ रहे हो तो इसको भी छोड़ो क्योंकि तुम्हारे इसाब से तो कर्म के बेसिस पर discrimination हो नहीं ही चाहिए मेरी बात समझ में आ रहे कि नहीं फैले यह बता ओ करम जो होता है वो यह होता है कि अगर आपने कुछ गुना किया है तो उस गुना की आपको सदा मिलेगी और अगर आपने कुछ अच्छा काम किया है तो उसका आपको सवाग यह मिलेगा यह सार तों फिर्टा आप टिषरन तीफरन टू है रहे डिफिर यह यह मता spirit का मतलब यह के वेशिस पर कर रहे हैं detailed तुमने अभी कहा कि इल्म के बेसिस पर आपको डिफेरेशियेट करना चाहिए अब मैंने तुमको एक्जामपल दिया जिसमें इल्म बराबर है लेकिन कर्म अलग हैं लेकिन तुम क्यों फिर उसके साथ अलग ट्रीट्मेंट दे रहे हो क्यों डिफरेंट ट्रीट्मेंट दे रहे हो फिर उसको अगर उसका इल्म पूरा होता तो वो ये गलत काम नहीं करता है नहीं भाई करते तो हैं आप इल्म मैं कह रहू हूँ ना बडापर है दो मुल्ले दो मुल्ली पढ़ा रहे हैं दोनों का इल्म बडापर है दोनों को कुरान अच्छे स्टेडी बता देता हूँ एक मुल्ला पकड़ा गया बच्चे के साथ ज्यात्ती करता हुआ तो लोगों ने उसे पकड़के पुलीस को दिया जब उन्होंने उसको पकड़के counter question किये तो पता चला वो हिंदू था जो मुस्लिम बनकर और ये गलत काम कर रहा था एक सिकने बता रहा था ना कि यहां पर हम ये भी logic दे सकते हैं कि पाना भी तो इल्म हासिल करना भी तो करम है ना लेकिन इस बंदे के साथ ये logic नहीं दी जा सकती ये बहुत ज़ादा dumb है समझ रहो ना इसलिए वही दिया जा रहा है बहुत हजार logical fallacies कर रहा है लेकिन इसको ये वाला logic दिया ही नहीं इसके सिर के उपर चला जाएगा ठीक है अब पता नहीं हमको ये ने सौन जा रहा है कि कौन सा daring hindu है जो मदरसे में मौलवी बनके जो है मुसलमान बच्चों का रेप कर एक मिने आप साच कर सकते है आप सर्च कर ले आपको तीन केस मिलेंगे जो आरे मैं तुमको तीन दिन का केस दे दूँगा दस केस दे दूँगा उसके लिए लेकिन मैं फिर भी पाकिस्तान के हिंदूओं से हाथ जोड के विनती कर रहा हूँ मेरे प्यारे भाईयों मदरसे में मौलवी बनके छोटे मुसल्मानों की गुल्लक न फोड़ें बिलकुल न फोड़ें क्योंकि मौलवी और अल्रेडी फोड़ रहे हैं आप से हाथ जोड के विनती है ये ना करें बहुत गंदा का में फू करते हैं अल्रेडी फूटी हुई है मत फोड़े और भाई ठीक है मेरे भाई मैंने उनके पर लानत भेज़ दी और मैंने जो है उनका अभू कर दिया क्या कहते हैं उसको अरुद्रा उसको मजब मत कर दिया ठीक है अब पॉइंट पे आ जाओ कि कर्म के बेसिस पे तालीम दोनों की बराबर है ठीक है लेकिन कर्म अगर किसी ने गुलक फोड़ दी तो उसके बेसिस पे तुम उसके साथ अलग ट्रीटमेंट क्यों कर रहे है कर्म का मुझे समझ में नहीं आया था आपने जो समझाया तो कर्म का मतलब यह है कि जो उसने गुना किये तो गुना पे तो सदा मिलती है कर्म का मतलब गुना नहीं action, action, doings action, action, doings कुछ भी आप करते हैं action, action अगर गलत होँगे तो उस पे सदा तो होगी very good, very good प्यारे भाई अब मैं फिर से तुमको दिखाने जा रहा हूँ, मुफ्ती साहब क्या कह रहे हैं, प्लीज यार मुझे समझाओ, क्योंकि ये बहुत आलिम बनते हैं अपने चैनल पे, ये ऐसा क्यों कह रहे हैं, इसके पीछ तो कुरान से, इसलाम से कोई तो इसके पीछे गूड ग्यान होग जो मैं नहीं समझ पा रहा हूँ, अब चाहे वो आप करम की बनियाद पर करें, या उसकी शिक्षा और तालीम ये स्किल्स की बनियाद पर करें, ये दरजा बंदी ये जो है, के एक inferior है और दूसरा superior, ये बनियादी तोर पर गलत है, एक इनका objection ही ये था, ठीकि मेरे प्यार जो है, सब खन मार के बैठे हुए है, तो कभी उड़ गया तो जो है, लिंक डारो भाई, दनारो, जहां तक मैं समझाओ इनको, वैसे मैं इनको जानता नहीं हूँ, ना मैं डिफेंड करता हूँ, लेकिन जहां तक मैं समझाओ, ये कह रहा हैं, हम हिंदुजम पर, भाई हम ह जो है, गुड़ और कर्म के आधार पे डिफ्रेंशियेट करते हैं मेरे भाई, इसलाम में, क्योंकि ये मुष्टी साहब इनके उपर टोपी देख रहे हो, तुमको बड़ा करके दिखाते हैं, ये बहुत बड़े वाले मुष्टी भी हैं, पुरे देवबंद के आलिमे फा ये मेरे भाई, तो आप मुझे बताएं कि ये मुष्टी साहब ऐसा क्यों कह रहे हैं? अच्छा, जहां तक मैं समझाओं इनकी बात को, ये इंफिरियर और सुपिरियर की बात कर रहे हैं, यानि करम के उपर सजा देने की नहीं, इंफिरियर या सुपिरियर, यानि किसी को बड़ा या छोटा नहीं समझ सकते, हाँ, गुना किया है, तो सजा तो मिलेगी. चीक है, अब मैं तुमसे ये जाना चाहता है, मेरे प्यारे भाई, कि जैसे दीपक कलाल है, उसके करम तुमने देखे ही हैं, दीपक कलाल को देखा है कि नहीं? दिखा है तुमको को देखा है, मैंने वो जो पेट काट के मुसलमान बच्चों को निकाला था, गुजराच की क तले आम जब हुआ था, तो बजरंगी बाबू का मुझे पेट पते हैं, नहीं असल मैं बजरंगी बाबू जो है, वो रहा होगी है अदालत से. हम मजम्मत करते हैं भाई, हम मजम्मत करते हैं. हम मजम्मत की किसी से सुपीरियर होना. हाए? कोई किसी से सुपीरियर नहीं है, रेस में, कास्ट, कुल्चर, कलंबू. पकपकस्तान से. अच्छा, एक और चीज़ बता दे ना. पाकिस्तार भाई जो खोलते है ना पता गटर के स्मेल आ जाती है वह चल जाता है इक शुटी सी और पूछना चाहता हूं क्या तुमारी मम्मी तुमारे पापा को शादी से पहले भाईया बोलती थी भाई जान शादी से पहले कोई कॉंटेक्ट नहीं था नहीं तब ही आलता है खांदारी कजिर होगे चलो ठोड़ो अरे वो जरेटिक इशू होगा अब मतलब कुछ पीडियो बाद उभरा होगा तुमें प्यारे बाई यह दिखना है इसमें कर्म भी दिख रहे हैं यह लिपिस्टिक लागा नहीं बाबू के बारे में बताएं यह देखो यह दिख कलाल है ठीक है लिपिस्टिक लगाता है लिपिस्टिक लगाने का कर्म करता है बा पहनने का कर्म करता है ठीक है और एक हमारे हजरत मुहमभद सलूआलाहु Saviwal है ठीक है जो आईशा के कपड़ पहने कर्म करते हैं अरे रुख जा रुख जा उनके इतने नेक काम क्या मुझे दीपक कलाल और हजरत मुहमद को एक बराबर समझना चाहिए क्या मुझे दीपक कलाल को नीचे और हजरत मुहम्मद को उपर नहीं समझना चाहिए मेरे भाई बिल्कुल समझना चाहिए लेकिन इंसानियत में दोनों बराबर ने ने इंफिरियर समझना चाहिए के नहीं समझना चाहिए या फिर इंसानियत में इसको मुहम्मद नभी के बराबर समझू और मैं मुहम्मद साब को इंसानियत में दीपक खलाल के बराबर समझूँ इंसानियत में सब इंसान बराबर है तो फिर ठीक है मुहम्मद साब को हम दीपक खलाल बोल सकते हैं अगर आपकी परमिशन हो तो इंसानियत में बोल सकते हैं लेकिन करम और इल्म में नहीं बोल सकते हैं माशालला, माशालला, सुभान अल्ला, हैश्टाग फिरुल्ला ठीक है, तो मेरे प्यारे मुमिन भाई कहना चाहते हैं कि मुहम्मद साहब को आप दीपकलाल बोल सकते हैं और सुबानाल्लाः, सुबानाल्लाः, सुबानाललाः इंसानियत, सब इंसान बराबर हैं लेकिन प्रॉफिट जो होते हैं वो सुपीरियर होते हैं क्योंकि उनके साथ मूर भी अटेच होता है आप अपनी बात से पलट रहे हैं क्रम के आधार पे कह रहा था, काम के आधार पे, क्रम के आधार पे inferior 싶, superior बोलने की बात कर रहा हूं, क्या ये जो काम कर रहे हैं, वो नभी जैसा काम कर रहे हैं? मैं दीपक कलाल के करम नभी वाले मान सकता हूं? क्या नभी साहब के साथ ऐसी फीलिंग होगी प्रॉफिट जो होते हैं जितने प्रॉफिट आए हैं वो सुपीरियर हैं क्यूंकि उनके साथ नूर भी लगा छोड दी happiness जोरता है यहां नूर नुर छोड़ दीजये सब करम की बात कर रहे हैं नूर छोड़यो produit यहां पर नूर चोड़ दीजये इंसानिएत में आपको गीता से दिखाया आप तो इन्सानियत की प बात कर रहे हm तो हरजीव को जो है सम मानना चाहते हैं presum की बात कर..? क्या करम के आधार पे काम के हाधार पे यद रखीएगा और यह बिल्कुल 100 आप Sayagama के अधार इम मैं कर्म के आधार पे, मैं कामों के आधार पे कह रहा हूँ और अभी मैंने शुकर करी है, मैंने वीडियो नहीं दिखाए है क्योंकि ये लिप्स्टिक जो आपको अभी इसके मुह पे दिख रही है वो कहीं और थी, दो मिनट पहले, अगर वीडियो देखेंगे तो अब मैं फिर से प्रशन पूछ रहा हूँ, क्या काम के बेसिस पे नभी और ये बराबर है, क्या मुझे नभी को ऊपर नहीं मानना चाहिए और दीपक कलाल को नीचे नहीं मानना चाहिए मेरे प्यारे भाई मानना चाहिए और इल्म के अधार पे भी मानना चाहिए लेकिन इंसान जो होता है वो एकुल होता है मेरे प्यारे भाई तो क्या इंसानियत के बेसिस पे वाजी दी जी बोल लाएं या कर्म और सिक्षा के अधार पे बोल लाएं कर्मो सिक्षा के आधार तो हो रही ना इंसानियत के लेवल पर हम आपके साथ अगरी करते हैं मेरे भाई, जितना इंसान ये हैं, उतना ही इंसान जो है रसूल उल्लावी थे, मैं अगरी कर रहा हूँ आपके साथ, मैं आपके सामने बोल ला हूँ ठीक है मेरे भाई लेकिन यहां बात हो रही है कर्म की वाजिदी जी बात कर रहे है कर्म और सिक्षा की काम और तालीम की बात कर रहे हैं तो मैं काम के आधार पे पूछ रहा हूँ मेरे भाई क्या ये नभी जैसे काम कर रहा है और काम के आधार पे क्या ये नभी के बराबर है प्लीज डिफेंटाई को जानता हूँ और प्रॉफिट जो हैं वो नॉर्मल हुमन से सुपीरियर थे क्योंकि वो नूरी वशर थे यानि स्पीरिच्वल मैन थे इसलिए वो नॉर्मल हुमन से अबव थे ये लेकर रूपजया तुमारे लिए इस बारे में आप चर्चा नहीं की जाएगी अगर कोई बोलता है काम के आधार पे डिफिरिंशियेट नहीं करना चाहिए, इल्म के आधार पे डिफिरिंशियेट नहीं करना चाहिए तो इसका मतलब ये भी है कि दीपक कलाल भी वैसा ही है जैसा नभी साहब थे और इसा मसीह भी वैसे ही है तो ऐसे आदमी के बारे में तुम क्या कहोगे मेरे भाई प्रीज बता ओ, पिर फेल्स बाई पता नहीं, आपके समझ क्यों नहीं आरी मेरी बात मैं तो आपको बड़ा किलियर बता चुका हूं मैं तुम्हारी बात को मान रहा हूं भाई लेकिन अगर कोई वो वाली बात कहेगा उसके बारे में तुम्हारी क्या रहा है बस इतना बता दू तुमको चुट्टी देते हैं मतलब आप सवाल का जवाब नहीं देंगी जो मैं करने आया था यानि आपने ऐसी फ्रोल करना फ्रोल नहीं कर रहे है इस argument के बाद तुमको question रखने देंगे ठीक है इस argument से चुट्टी देंगे जिसने कर्म के कर्म और सिख्षा के आधार पे दरजाबंदी differentiate करने के को गलत बताया है उसने ये गलत बताया है कि नभी के कर्म दीपक कलाल के कर्म के समान है नभी की सिक्षा दीपक कलाल की सिक्षा के समान है और वैसा ही ट्रीटमेंट दोनों को मिलना चाहिए क्या ऐसा कहने वाला तुमारी नजर में कैसा है मैं आपसे सिंपल कुश्चन पूछना हूँ मेरे भाई सिक्षा और इल्म के अधार पे अगर कोई किसी के मुकाबला है तो वो नहीं होना चाहिए चलो ठीगे इसे इसे बहुत आपसे नहीं करेंगे तो खट जाओगे ठीक दीपक कलाल फिर से अपालोजी आपसे चमा चाहिए नहीं मैं किलियर बता चुका हूँ कि जो सिक्षा है और करम है इस पर डिफरेंस होना चाहिए एक नॉर्मल में और जिसका इल्म जादा है उसमें डिफरेंस होना चाहिए ठीक बता बहुती है हिंदुज़म पर क्या कुछ्श्चा मेरा बस ये मैं जो देखता हूँ रमाएन या महा बारत या यह जो कार्टून में होते हैं जिसमें राम को दिखाया जाता है के माखन चोर कहा जाता है या जो है थोड़ा हस लेने तो यह सारी बातें जो हैं यह सच हैं जो दिखाया जाती है कोई कोई इशू नहीं है मैं क्लैरिफाई कर दूँगा ट्रोल नहीं करेंगे बिचारा पीड़े थे विक्टिम है यह नहीं बजना पूशना चाहरा हूं कि अगर वो बच्पन में चोरी किया करता था कृष्णा तो इ अगर एक रुपे की करें या एक लाग की करें उसकी सजा तो एक ही बराबर है तो अगर कोई घर से कुछ चुराता था तो वो कैसे फिर किसी का गॉड़ बन सकता है जिस गॉड़ चोड़ तो तुम तुम रहे हैं तुम से पूशना चाहता हूं जो नियम अभी तुमने इसको भूख लगी है वो क्या हमाने ही सक रहा है उसको बहुत तेज भूख लगी है और आए उसके हाथ काट दोगे तुम्हारे साथ से सही है खाने के लिए तो रोटी होती है अगर मक्षन तो कोई लगजरी आइटम में आता है न तो अगर कोई लगजरी आइटम चोरी कर रहा है तो वो तो चोरी कर आएगी भाई देखो हम लोग जो है रेगिस्तान में नहीं रहते थे, जहां पर गधे मार मार के खाया करें, हम लोग काफी समरिद्ध देश था, हमारे यहां मतलब तुलना दी जाती है, उपमा दी जाती है, कि मक्खन के पहाड हुआ करते थे, वो यादव कम्यूटी से थे, वहां गौपालन जो है, वो भूख लगी है अगर किसी को, कोई खाने के लिए मक्खन चोरी कर रहा है, जो बहुत पड़ा हुआ है, तो क्या तुम उसके हाथ काटना तुम्हारे साथ से सही है, मेरे भाई, हाथ काटना तो बाद में फर्ज हुआ है, लेकिन फिलहाल जो चोरी है, वो जाइज नहीं, च अरे रूदरा में को पता है, इसको बहुत लॉटिक भी आ जा सकता है, लेकिन समझ रहा है कि कितने इस तर पे इस तर पे आदमी मूर्ख है, यही किया जा सकता है भी इसके साथ, अरे ब्रहम लाक्षा वो हसी मजा की बात थी, बच्पन की खेलते, और वो खुद को क्यादा पता है मेरे भाई पता है रुग्जा अभी मैं पूछूंगा जब उस चोर की एज बताऊंगा तो मैं इसे पूछूंगा आप बाद में आया तुमारे इसाब से सही है कि गलत है किसी को भूख लगी है और कोई ऐसी चीज की चोरी कर रहा है जो बहुत है हाथ काड़ दोगे उसके अगर कोई भूक लग रही है तो रोटी चुराए तो समझ आता है माफ कर देंगे लेकिन मक्षन से पेट बनना तो कोई समझ में नहीं हाता है अरे तो वहां मक्षन जादा होता था भाई यादव कम्यूटी थी पशुपालन जो है गौपालन जो है वो उनका मुख्य प्रधान मतब कार्य था और उसके हिसाब से वहां मक्षन उतना हुआ करता था जितना तुमारे रोटी नहीं हुआ करती तो बहुत हुआ करता था कभी देखोगे यादव कम्यूटी को वहां भी देखोगे सुन मेरी बात जैसे गुरजर कम्यूटी है तुमारे पाकिस्तान तब पाकिसान का तो क्या ही एक्जामपल दूँ जैसे यादो लोगों के बारे में कभी सुना होगा तो वो बहुत अच्छे और बिल्कुल उनके पास ठीए सारी गवें हुआ करती हैं वो मक्खन बनाया करते हैं उनके हाँ रोटी से जादा तुमको मक्खन मिल जाएगा मेरे भाई ठीक है वहाँ बहुत बहुत आयत की मात्रा में है उसके हाथ काट दोगे तो जब बहुत थे था तो चोरी करने की क्या जरूरत थी मांग लेते बच्चे थे कोई अगर भूख लगी है किसी को बिना बताया अगर किसी ने खा लिया हाथ काट दोगे तो उसके हमारे हाँ एक कहावा थे कि बच्चे ने शुरू में अंडा चुराया तो मा ने उसको मना नहीं किया फिर वो बड़ा होके भाई जितना कह रहा हूँ उतना बता दो यार अंडा चुराया वो यहीं से लेके गए वो सारी चीज़े बक्चोदी ने बेकूफी नहीं करो भूख लगी है बच्चा मतब एक आदमी है भूख लगी है उसने ले लिया बिना पूछे ले लिया और अपने मा से ले लिया अपनी घर में अपनी मा ने बना के रखा था उन्होंने ले लिया हाथ काट दोगे कि नहीं पहले यह बताओ तो अच्छा इसमें तो बताया गया है कि वो किसी के भी घर से मखन चुरा लेते दे मौसी के घर से ले लिया, बगल से ले लिया, भूख लगी थी ले लिया, हाथ काट दो गितनी पहले ये बताओ नहीं, अगर बहतात है, मतलब बहुत जादा मुझूद है तो फिर चुराने की क्या जरूरत थी? कहीं से भी माँके ये धर से ले लिया, क्योंकि माँ होती है, कम्यूटी होती है, बच्छा इतना मख़न खाएगा, नुकसान करेगा लगिन मक्हन बहुत पसंद था, बहुत पसंद था, इसलिए ले लिया, बिना बताए ले लिया, हाथ काटोगी के नहीं पार ये बताओ, नहीं हाथ तो बच्चे के नहीं काटे जाते, ठीक है, अब एक कोश्चन और बताना, वो बच्चा धाई से तीन साल का था, हाथ काटोगे? धाई से तीन साल के बच्चे के तो हाथ नहीं काटी जाती है जेल वेल तो कर दोगे, मतलब क्योंकि भाई बड़ा गलत काम है, मक्खन चुराना जेल कर दोगे? नहीं, जेल भी नहीं होगा, लेकिन जो अगर बच्पन से चोड़ी के आदा थे, तो थपड भी मारूगे? थपड भी मारूगे, थपड भी मारूगे, धाई साल का बच्चा तो चल फिर मुश्किल से चाता है, तो ये घरों से चोड़ी कैसे हो जाती थी? देखो, कहिया कहिया मार के जो है, बिना बोले ले लेना, इसको देखो, तुम मूर खाते हैं, तुमको नहीं बताएंगे, तुम थपड नहीं मारोगे, यश्वमती मय्या मारा करती थी, धंडी से मारा करती थी बगवान कृष्ण को, धाई तीन साल की उमर में तो वही तो बता रहे हो कि जैसे चोरी करते हैं आदत पड़ गई फिर आदत खराब हो जाएगी तो डंडी समारा करती थी अब तुम क्रिश्ण जी को डिफेंड कर रहे हूँ अगर धाई साल का बच्चा मेरे नजदीक तो मेरा आज मखन चुरा रहा है कल कल अंड़ा चुराएगा कल यह करेगा इसलिए डंडी समारा करती थी तो फिर वह छोड़ा क्यों नहीं चुराना चुड़ दिया उन्होंने कि तो पर यह सोला हजार जो है यह क्या क्यों रुखे कांड बात करते हैं पहले चोरी पर आता है भाई उखली में बात दिया करती थी यो है वह वह बात दिया करती थी नहां को और फिर दंडी समारा करती थी यह तो ज्याती है मेरे नजदीक तो यह चाइड अभी भाई अभी धाई साल के उमर में भाई बच्चा वो उच्छ मक्षन चुरा रहा है फिर घर चुराएंगे पर कार चुराएंगे फिर मनी हैस्ट करेंगे जाई साल में को बच्चा चलने नहीं आता उसको बड़ी मुश्किल से चलता है वो तो लोगों के घर से कैसे चुरा लेता था अपने आकी कहावत भूल गया ब्रो फिर गुंडागर्दी करेंगे लॉंडिया बनाएंगे फिर गुंडागर्दी थे लिए तुमको अदवयत सिद्धान समझाना पड़ेगा कृष्ण तत्तो समझाना पड़ेगा ठीक है मेरे प्यारे भाई तुमको शॉट में समझानी कोशिश करते हैं कोशिश करना और इंसाइक मैं तुमको रिकमेंड करूंगा कि यह जो मैं समझाने जा रहा हूं तो उल्टा लटक के समझो ठीक है उससे क्या होगा तुमारे ब्रेन में ब्लड फ्लो बढ़ेगा ठीक है स्थिर समझने में आसानी होगी डिफ्रेंस कि आवतार सुना है भाई मेरे प्यारे आपने अवतार मतलब कोई किसी का रूप धार लेता है नहीं रूप नहीं धार लेता है जब ब्रह्म है अपने आपको माया में पतिभाशित करता है उसे अवतार कहते हैं ठीक है हर अगली बार अगली बार डिफ्रेंस ऐसा करो अगली बार आना प्यारे भाई अगली बार समझाएंगे ठीक है आथ तुम्हारे लिए ओर हो जाएगा ठीक है मेरे प्यारे बाई नहीं बस मुझे ये बता दें 16000 बीवियों का concept समझा दें मैं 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 समझाऊंगा अगली बार तुमको पक्का promise समझाऊंगा आज तुम ये जो मखन चोरी वाला है इस पर focus करो अगली बार आओगे मैं तुमको समझाता हूँ ठीक है मेरे प्यारे भाई ये किलियर नहीं हुआ धाई साल का बच्चा पडोसी के घर से तो नहीं चुरा सकता या महले में तो नहीं चुरा सकता है अबे मतलब सुनो ध्यान से समझने कोशिश करो ताला तोड़ के और लेजर से कूद के नहीं जाते थे जब मैया या शोदा जो है कम्यूनिटी हुआ करती थी जब मक्षन बना रही होती थी या गया चरा रही होती थी तो उनको अपनी कम्यूनिटी में छूड़ दिया करती थी तो फिर हमारे काना जी बड़े बदमाश थे उनके घर से भी मक्षन उडा लिया करते थे समझ रहे हैं मेरे प्यारे भाई वो money हाइस्ट करके नहीं जाते थे कि ताला लॉक करके फिर जो गार्ड होता था उसको ब्राइव करके थोड़ा सा बुद्धी का विकास कर लो मेरे प्यारे भाई समझ रहे हैं चाहिए जो रमाइन में दिखाया जाता है कार्टून ये तो ब पत्मी वाला तुमको एक छोड़ी सी बात बता दे रहे हैं कि हमारे लिए सब कुछ ब्रह्म है ठीक है बाकी जो कुछ देखते हूँ आभास है जब ब्रह्म है अपने आपको सम प्रतिभाशित करता है तो वह अलग-अलग चीजों के रूप में अवतरन लेता है जैसे मैं अब दूधारल हूँ लेकिन गुड़ नहीं है मेरे अंदर मैं अंशावतार के आंश का अंशावतार भी नहीं है लेकिन अवतरन edelह प्रह्मका ही माया में प्रतिभाशित हो रहा हूँ एक समय पे उसी ब्रह्म के बहुत से प्रतिभास हो सकते हैं जैसे भगवान पशुराम थे, भगवान राम थे हर अवतरण का अपना स्थूल शरीर होता है उसका अपना मन होता है, उसकी अपनी बुद्धी होती है उसका अपना चित्ता होता है, अपनी बॉडी होती है, उसी प्रकार से भगवान श्री कृष्ण जो स्वयम साक्षात ब्रह्मत है, वो अवतरित हुए, तूल शरीरों के साथ, शोला हजार मनमुद्धिचत अहंकार के साथ, शोला हजार अलग रूपों में, और उनके साथ विवाह किया, हर किसी के साथ अलग थे, अलग अवतर था मेरे भाई, तुमको हिंदी आती, मैं तुमको रेफरेंस दे देता भाई को तुम से, सोला हजार अवतर थे, हाँ, अलग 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 लोग थे, फिर अलग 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 रानियों से विवाह किया, मेरे भाई, तो सोला हजार क्यों थे, वो बीस हजार क्यों नहीं थे, मतलब सोला हजार कोई खाउट फिगर है, कोई इसकी कोई खाउस स्पिरिच्वल है, सोला हजार क्यों थे, मैं इसके लिए समझा भी नहीं रहा है, मैं अपने और्टेंस को फिर से वो कर रहा हूँ, देखो बेरे प्यारे भाई, क्योंकि हमारे यहां क्या होता है, कि एक और पे, जनरली हम लोग पसंद नहीं करते हैं, कि बिना उसकी इक्षा के जो है, एक से जादा लोग चड़ें, जब तक उसकी इक्षा ना हो, भाई अगर उसकी इक्षा तो जैसे चार, मतलब लोग जो सुला हजार थी, इसलिए सुला हजार रूपधरण किये, बीस अजार कर लेते, तो अच्छा नहीं लगता ना भाई, समझो इस बात को, ठीक है, डिफरेंस भाई, अच्छा ये सोला हजार रानियां थी, तो सोला हजार आउतार ले लिए, तो ये जो पांडव और पती से शादी करी ये concept भी मुझे समझाने है। तीन महिलाओं के साथ विवाह कर सकता है। एक महिला को भी अधिकार है। उसने वर मांगा था तपस्या करकी कि मुझे ऐसे गुणों वाले पती प्राप्त हूँ। उसका वर मिला है, उसकी इक्षा है। हाँ उसके पास अधिकार है कि वो पाँच लोगों से विवाह करें। वो तुमको नहीं समझ में आएगा, तुमको थोड़ा सा लगेगा कि ये क्या है, ये कित्या जीब चीब है। जी मेरे, difference भाई। अच्छा ये scientifically अगर चार मर्द एक ओरत के साथ सेक्स करते हैं तो उनको तो AIDS हो जाएगा। तो क्या आप ये कहना चाहरे हैं, पहला AIDS का विक्टम पांच मिनट ये बताए भी ना कि ये पाकिस्तानी नहीं है, ये पाकिस्तानी रह नहीं पाते है। जैनब की शीरनी नहीं चकली थी। तब तक मुहम्मद स्लललाहु आलेही वसल्लम साहब उनके साथ निकाल नहीं कर सकते थे। ठीक हैं? तो उन्होंने पूरा सेक्स पूरा हो जाने तक जैद ने भी उनके साथ किया, फिर उसके बाद मुहम्मद साहब ने भी किया। खतीजा जो थी, उनके मुहम्मद जो थे चौते हस्बेंट थे। अगर आप इद्दत करने देते हैं, तो एड्स के जो जम्स होते हैं, वो खतम हो जाते हैं। जितने भी हमारे पाकिस्तान के एड्स पेशन्ट हैं, आप से आग रहे कि आप इलाज मत करवाईए, आप इद्दत कर लिया खरिए। भाई मेरे पेरे आप बहुत रहे हैं। यह क्या दो है भाई। यह सच है भाई। क्या है भाई॥ यह यह अचा लौजिकल माइनमी ब्राम्र अक्षिस ठीक है, ब्राम्राक्षिस भहने मत कहिंचो bod wrists बहुत भाई। आपको इलाज विलाज कराने के आउशक्ता नहीं है आप जो है कुरान के अनुसार इद्दत कर लीजे और एड्स के जो वाइरस है वो इद्दत में मरके खतम हो जाएगा तो खुशकबरी है और कुरान का जो है चौथा मेरे कल है क्योंकि तीसरा तो ये खुद है क्योंकि इतना चूतिया जो है इनसान नहीं बना सकते हैं इसके लिए कोई मतला खुदाई ताकत चाहिए इतना मूर्ख बनाने के किसी को चलिए बैर हाल नेक्स्ट चलते हैं पिंकी पिरनी जी जुड़े हुए हमारे साथ समीर शेक भाई जुड़े हुए है अच्छा सॉरी यार असली वाला है शायर समीर सामस्टलों जी कैसे हां अब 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 हमदर्द भाई के भी आ गये हैं तो यार कैसे करता है रुख जो थोड़े दे रुख जो यह आगए हां हां समस्टलों भाई अपस अब यार असलाम वाले अरे गजब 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 सैम जी क्या हाल कैसे असली है जी सैम जी पहले तो यहां पर क्वेश्चन आप के उपर आता है कि इस यह रिलीजिन बेटर दें इसलाम है यह रिकॉर्डिंग है और यह भी हो गया है और यह भी होना चाहिए कि सर अगर आपकी माता जी जो है उनके साथ हलाला नहीं हुआ है जायज हलाला जायज वाला ठीक है जैसा कुरानिक हलाला है तो फिर जो है आप बताएंगे कि आमिरहक साहब क्यों नहीं आप पे ठीक है और वो जो का मेल आइडी और पास्वर्ड दो मॉटरेट तो इसके पास रहेगा बिल्कुल जायज हलाला हुआ है भाई के साथ अगर किसी को डाउट हो कि नहीं तो मैंने किक्विक कर दिया हो तो यह दिखे रिकॉर्डिंग है भाई नहीं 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 कोई डाउट नहीं सुद्ध रिकॉर्डिंग चल रही है वरना बात का रिप्लाई तो देता यह बोलता कि नहीं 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 कुष्ट नहीं बन गया था तो शंबू का एक शूद्रा को वेश पढ़ने की फिरूना था यह कॉपिया एक दिल मदस्ती में यह समझ रहे हो यह आचारे जी बहुत-बहुत स्वागत तसर आपका यह वही है जो मेरी आइडी की रिकॉर्डिंग जो है प्ले कर रहा था वो चुरम भाई के चैनल पर ठीक है अब यह उन लोगों ने अब इसको यहां पर भेज दिया है जी आशीर जी स्वागत हापर कैसे हैं आप गनेवाद ब्रहम्राक्सस भाही और सारे भाहियों को नमस्कार क्या था कि आज हमारे है गनेज सोच सव था तो उसका विसर्जन होती इस करण चे मेरा गला थोड़ा बैट किया है वो गनेजी कर जाए कार रहा करते करते बाकि ए इसका रूल है इसका इसका रूल इंस्टाग्राम पर कि आपके चारघ़ा फॉलवर होंगी तब ही मैं आपके साथ लाइब में डिवेट करूँगा और कॉल पर डिवेट करता है और कॉल पर क्या करता है कि यह बंदा दो चार जगा का वनदा एक टाइम का डिवेट नहीं समझ यह मैंने बात किया एक 10 मिनट पे दूसरा मैंने किया 27 मिनट पे दोनों को जोर के एक अलग ही एक क्लिप बना देता है इतना वारा धूरत है यह अरे तो तुमको दिखाते है ना कि यह वाली जब इसने धूरत हता करने शुरू की थी तो हमने इसके साथ क्या किया था है तुमको दिखाते हैं यात तो अच्छा याद ला रहे हो। रह्मत अल्लह और यदे अब चला गया अब चला गया हूं करना शुरू किया था तो हमने तो इनका जो है अच्छा वाला करन कर दिया था यह आला देखना यह आली देखी के नहीं तुमने कौन से वाली भीया अच्छा वाली मेरे को बड़ा मजाया था वह देखके वहां पर वारे सेम स्टोलन भाई कभूल कर रहें कि वह सुवर है अच्छा मैं फुल डिस्क्रीमर दे देना चाहता हूं इस गंदे आदमी ने जब मैं शिवलिंग के आखशेपों को खंडन कर रहा था तो जब मैं आखशेप पढ़ रहा था वो काटके इसने लगा दिया था कि मैं शिवलिंग को शिष्न बता रहा हूं इसलिए फिर हमने बताए कि सर गलत तरीके से वीडियो काटना सिर्फ आपको नहीं आता है तो फिर उनके साथ यह हरकत हुई थी देखिए और इंजॉय करिए यह हरकते शुवर हो वाली मुझे वरेत बंके कि अच्छा लगेगा मुझे यूंगे मैं सुवर हूँ सुवर में पला बढ़ा हूं खाऊंगा मुझे अच्छा लगता है सुवर बनके रहना या सुवरों के साथ अच्छा मैं चाहता हूं कि एक बार जो है साम स्टलोन भाई के लिए सारे और कहीं भी और्डियो चेंज करके नहीं बोला गया जो इन्होंने बोला है वो एक्जाक्ट वही चीज ली गई है बस थोड़ा सा आगे पीछे कर दिया गया है और ये सिर्फ इस वज़े से किया गया था क्योंकि इन्होंने जहां मैं शिवलिंग पे लगे आकशेपों का खंडन कर रहा था और जहां मैं आकशेप पढ़ रहा था उसने उतनी रिकॉर्डिंग काटके लगा दिया था कि मैं शिवलिंग को शिष्न कह रहा हूं और ये सारी चीजे इसने कहीं है कि दीनी भाई थोड़ा हग दो मुझे खाना है ये सारी चीजे जो है इसने कहीं है साम स्टलोन में तो चलिए बारहल साम स्टलो जी आपके सामने हाँ कुछ बता रहे था शिषा चारिये जी यही बता रहा था इसके बारे में कि यह इतना बेकार वेक्ति है और यह तो वीडियो डाल दिया और मुझे टैक कर दिया इसके बाद इसके चेले कम से कम 100-200 अकाउंट रिड मार द वो पेज था मेरा उस पेज को ऐसा हो गया कि उसका रीच खतम हो गया और फिर वही दो से तीन दिन के बाद अपनी हार कबूल नहीं करेंगे और अगर कबूल कर भी लिया तो इनके जो टट्टे हैं वो लोग आकर आपका अकाउंट को बरबाद कर वेंगे जड़े हैं और नाम वे बिए रजए पिर या आब Bझ मदेशि सब्रक लिकुर्ट को सब्सक्राइए दो प्रश्चे बंसक्राज सबस्क्राज मेरी देखा है felly कर दो कर दो कर दो कर दो कर दीया करो ना मैं कोई सिस्टम डाल दिया कि दो बार प्रेस करना पदा इस कि लिए ध्यान से देखना भाई भाई ने जो है वह बहुत हलाल किया है आपको ऐसे नाचरल हर्प जी मिलते हैं जो नाचरल है जो आपको हेल्प करते हैं स्लीपिंग नीद आने में बहुत सारे चीज़ें वाइट बेटर तिंग तो नाचरली तो ही अब्यूस्ट फर्मेंटेड ग्रेप ऑब्यूस्ट नाचरली तो है पर यह जो बियर लगर जो और अल्कोहॉल जो विस्की यह रॉम जो है यह आमेंटेड ग्रेप जूस्ट नहीं है यह अब कोई मेरा इस मूर्क को बता दे कि फर्मेंटेड ग्रेप जूस्को ही वाइन कहते हैं बैठे बैठे। चोटा गिर्गिट के उपर क्या बीती ये भी देख लो लगे हाथ ये वाला वीडियो ना आज ही देखा है आप बताइए आप रेडी हैं तो तो क्या लेजी बाई क्या आपको लेजी बाई और आपको कोई ने मिला अरे सही है भाई रबने बना दी जोड़ी लेजी को बना दिया घोड़ा और आयर पीसी को घोड़ी बरहाल अरे निर्वे भाई ये निर्वे बाई बहुत कम आते हैं डिवेट होगे नपर ने आया शायद एक मोविन आया पीछे रुग जाओ तुम्हारी बात सुन लें अच्छा हाँ तुम लोगों में से शायद कोई एक साहिन जर्णी को पेल के आया है अरे निर्वे भाई निर् अच्छा तो क्या करते हैं कि निर्वे जी को बुलाईएगा और हीटे डिबेट की टीम जो है क्योंकि जो डिबेट है और उनके रिवीव के लिए हमने एक सेपरेट चैनल लग दिया है क्योंकि इन चूतियों का सही बता रहे हैं अब में चैनल पर डिवेट रिवीव करने इतनी मूर्खता करते हैं ये और वाजीदी साब आपको नहीं बोला बाकी कि आप ये पोकेमोनों को बोला हूं इतनी मूर्खता करते हैं कि अब ये वाखारी मिन लगता कि क्या इन मूर्खों को देखा कि जो है अपनी ओडियंस का IQ लेवर डाउन करें तो उसके लिए एक स देख सकते हैं वो इतना अच्छा है एक तरफ से दो वह कह अ जो हमारे बहुत धम है उसमें जो बुक है उसका खंडण है गौतम बुद कहते हैं अगर मैं कोई बात कह रहा हूं तुसे इसलिए मत मानँ क्योंकि बहुति लगाँ और कहते हैं कि बूक को मत मानो। और कैसे कहते हैं कि एक बूक में लिखा कलाम सुथ नाम का वही बूक को पड़के कहते हैं कि बूक को मत मानो। आपके जो गीता भाष्य में भगवान शंकराचारी कहते हैं कि प्रत्यक्ष के विरुद्ध जाने वाली शुती का जो आपके अंडस्टाइंडिंग है वो भी फिर आपके लिए प्रमाड नहीं है यह सब नहीं देखेगा या अजयवान इसकी बहुत तगड़ी मारी थी सब्सक्राइब करने और पहली डिवेट वहां पे दिया की है इस्तिकार के साथ जो आज आपने यहां देखें वहां पर रिवी होती रहेंगी ठीक है यहां पर हम टाकि टॉपिक से फूकस कर पाएंगे ठीक है और जो इसके बाद नेक्स्ट डिवेट रिवी होने वाली है तो हमारे भाई की होने वाली अच्छा खासा साइंस जर्नी को जो है साइंस पढ़ा के आएं तो उसको मिस्नमत करिएगा क्योंकि मैंने भी खुश पार्डस देखें उसके बहुत प्यारी डिवेट है ठीक है हरी रतनम और जो है भी के लिए क्या करते हैं कि इनको ले ले ल कभी भी स्ट्री ठीक है बस बश्वें मुझे बस एक मिटेजिया हम चले जाएंगी यहां से आप अपना प्रश्न रख दीजिये ठीक है प्रश्न का उत्तर भी देदिया जाएगा लेकिन डॉक किया जाएगा तो ठीक का मेरे पैरे बही प्रश्न पूश लीजिए आप ब्लॉग मत करिएगा बस एक मिनिट मुझे दे दीजिए हम यह बोलना चाहते हैं कि आपका जो भी वीडियो पे यूट्यूब पे जो वीडियो आता है वह साथ गंटा चार गंटा पांच गंटा क्या होता है तो अगर आप वीडियो का सौट सगर रख सकते हैं चालिस मिनट क तो देखने में हमारे लिए आशानी होता है अगर इतनी मेहनत आप कर रहे थे मेरे भाई और अगर मैं आपको नहीं ब्लॉग करता है च्वा कर दीजह हमें बुरा लग रहा है काफी बुरा लग रहा है और हम आपसे च्वा चाहते हैं और बिल्कुल आपकी राइ ली गई तेंक यू थैंक यू थैंक यू बहुत धन्यवाद लेगिन यह कि क्योंकि आप जुड़े भाई इसलिए हम आपको बैंक कर रहे हैं अब बिल्कुल कल से आपको वीडियो मिल जाएंगी कल आपको पहली वीडियो मिल जाएगी ठीक मेरे प्यारे भाई ठीक है सुपर चैट ले लेते हैं हमारे जो भाई थे जोइन किया था प्योर माइन भाई बहुत अच्छा सजिशन है और हमारी एडिटर साहब से इंटाइक आज ही बात हुई है तो प्योर माइन साहब आपको कल वकास खान के साथ डिबेट जो हुई थी जिसमाँ हल्दी घाटी में भाले मार के जो है वकास समझाया गया था वारी डिबेट आपको मिल जाएगी और आप इंजॉय करेंगे उसको प्लीज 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 इसका शॉट बना दे भाई प्लीज शॉट बना दे यार इसका जब भाई ने बोला था इने मेरे मैं जो बोला उसका शॉट नहीं जब पारेट वाला भाई ने खुद बोला था लास्ट वाली इसका शॉट बनाना गटर जी कह रहा है गेट बहुत-बहुत धन्यवाद त्यारे भाई मानो जी कह रहे हैं मैंने आपको कुछ DC पर भेजा है होप अच्छा गया कोई अच्छा ओके मैं देखता हूँ और हमारे रॉट कॉर्टर से हम फंडिंग आ चुकी कह रहे हैं एजी हो भाई मैं तुम्हें रॉव मेंबर्शिप गिफ्ट करता हूँ सेर आपका स्वागत है रॉव में एज्टी साहब बित्युन जी भाई ने बीस मेंबर्शिप गिफ्ट के बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे भाई जिनको जिनको मेंबर्शिप मिली स्वागत है आपको परिवार में आपके गेचेजर की पता है और अच मेंबर्शिप गिफ्ट की बहुत धन्यवाद आपका अगर जेंडर ही बदल दिये थे आपने तो मैं चाहता हूँ कि मुमिनों जित्ते भी मुमिन भाई हमारे देख रहे हैं प्लीज कैल्कुलेट करें जोडें और खुर्रम साहब तक पहुँचा हैं मैं सुनना चाहता हूँ कि मैं कितना मकार हूँ कितना कमीना हूँ जो पैसे खा रहा हूँ मैं मैं सुनना चाहता हूँ कि वो सुनने में अलग ही आनंद है मित्यन जे भाई ने 50 मेंबर्शिप गिफ्ट किये बहुत बहुत थेनवाद मित्यन जे जी असवागत है आप लोगों का परिवार में जिनको जिनको मेंबर्शिप मिलिए करिए जिनको जो आपको मेंबर्शिप करते हैं गुरु जी आईटी वाले बोल ले हैं मिर्ची लगाने में हम भी शौकीन है बिल्कु सर आपने ऐसी मिर्ची लगाई थी कि जो सीधे जहां लगनी चाहिए वहां लग के जो है मुझ से निकलाई होगी जिन्होंने भी देखा होगा ठीक है सुपर चैट पूरे हो गया है आप लोग बात करिए करमेंट लीजिए अपने भाईयों से बात करिए और मौमिनों का इंतिजार करिए जो भी मौमिनों के संफर्ट में है प्रीज उनके साथ शेयर करिए और क्योंकि मैंने कॉपी राइटिट सौंग बजा दिया है इसलिए मुझे जो है ये स्ट्रीम किसी भी हाल में 6 गंटे से पहले खतम करनी पड़ेगी तो पार्त हमारे मौमिन भाईयों के साथ बात करो तब तक कि सूपर चैट मैं स्क्रीन पर रखता हूँ ताकि कोई मौमिन जो है इसका सूपर चैट लेके चुरम भाई मौमिन हो तो बात करेंगे न अरे ओडियंस से बात करो यार अज़ा ओडियंस से ओडियंस में तो बहुत लोग है आशीश भाई तो है आशीश भाई का ये चैनल है करतव डिवेट्स यहाँ पर भी बहुत तगड़ी डिवेट होती है लाइब भी होते हैं कभी और यह सब को रेलते हैं वहाँ पर सब को मतलब जो भी एंटी से नातमतत्त हो है सभी को तो इसको भी आप सब्सक्राइब करें यहाँ पर भी समय मिले तो आप बिल्कुल जाएं देखें सपोर्ट करें भाईयों का और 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 अब हम आपसे बात करेंगे बताइए कौन क्या क्या कहना चाहता है मैं इनकी तारीफ में कुछ बोल देना चाहता हूँ कि मैं एक हटे पहले जो है इनकी डिबेट देख रहा था तो आपको वो दिन याद आ जाएंगे इनलों के चैनल को जब आप देखेंगे तो जी कंटिनू करेगे सर जी धन्यवाद बैट जी शत्तन वेशी भी आप पूछ रहे हैं पार्थ वन यू गेटिंग जीएफ भी इस जनमनों पता नहीं में लगी या नहीं में लगी इंट्रस्टेट बिनूँ में और अपके डिस्कॉड का लिंक कहा मिलेगा तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इस चैनल की डिस्क्रिप्शन में या फिर मेरे चैनल की डिस्क्रिप्शन में या मेरे चैनल की वीडियो की लिंक में आपको कहीं भी मिल जाएगा या फिर अभी कोई मौड दे देंगे आपको मानो जी कह रहे हैं कि मैंने DC पर भेजा वो गा कर सुनाओ भाई मेरे को नहीं भेजा आपने अरे मुझ को भेजा है मुझ को भेजा है अच्छा आपको भेजाएं के गाने के लिए मत कहा करो समीर भाई या संदीपन भाई हुआ करें तब उस टाइम पे गाने के लिए बोला करो तो मैं पढ़के जो है तुकु गाना आता है ये अपने आचारिया हाँ बई मैं गात देता हूँ हाँ मैं गा लेता हूँ थे कि रुग जरुग जरुग जा मैं भाई किस नाम से अभी तू कौन सी आइडी पर भेज रहे हूँ वह कश्यप वाली भेजना मेरी में आइडी उड़ गई राम खरोन सर्वर उड़ा दिया हमारे यह तब तक जी केमबाई से बात करो यह कौन है जी जी केमबाई अन्मूट कीजी हिंदू है मुसलिम है ने ने भाई मैं सनातनी हिंदू हूँ और यह जुक्व आप used होने के बाद बेचारे आप को अगर मैं celebrity type का लग रहा हूँ ना आप मन लोग इत्ती मस्ति करते हैं कि आपको मैं celebrity लगना बंद हो जाओंगा अगर आप बात करने के लिए जुड़ते हैं वहां जुड़िए अगर आप ग्यान रखना चाहते हैं वहां जुड़िए, प्रूव करिए हम बिल्कुल आपके आप एक चैनल पे बोलने की बात कर रहे हैं हम कोशिश करेंगी कि आपका चैनल खुल जाए मेरे प्यारे भाई नियम मत तोड़िए, आप से अगर आप से हाथ जोड़ के बिनती है मेरे भाई जी जी भी आपने सेंड किया अरे रुख जाए आपने आप फोन लिया है, पताने इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, रुख जाए इसमें होचा मेरे से आपने सलाह नहीं लीना, कुमसा लेना चीए था अरे वो ले लिया है, ससने मिला था तुमारा मोटो जी 32 नो हजार कमें लिया बढ़िया है, आप सही है, अच्छा हुआ मेरे से सजेशन मेले है, वरना मैं कुई माहिंगई बता रहे था बढ़िया है, किटनी जाएगी बाई, किटनी हाँ, मैंने पाप दे दिया तुमको हाँ, आ गया है, ओके यह मैंने किया कॉपी और यह मैंने कर दिया प्राइवेट चैट में पेस्ट और आजिश भाई, शुरू हो जाओ अच्छा, यह साहिरी के फॉर्म में गाओं कि गाना के फॉर्म में गाओं अरे तारों ने पूछा हजारों से वाला बहना से, अम्मी से, अम्मी से, इमान लाके कहो बहना से या अम्मी से, बुर्खा हटा के देखो कहीं बहना न मिल जाए, कभी बहना मिल जाए, कभी अम्मी मिल जाए करूं तुम को यह इसारा, हलाला ना हो सकता करूंगा मैं तुम्हें इसारा, कि हलाला हो नहीं सकता हलाला तुम करोगे या, हलाला मैं करूंगा या, या दोनों मिल के करेंगे हलाला हो नहीं सकता हलाला दिल पे हमारा, बहत्तर हूर जान है हलाला दिल में है मेरा बहत्तर हूर जान है ये प्रेम मेरा है या ये तेरा हो नहीं सकता कभी अम्मी मिलती तो कभी बहन चल जाती है आठीश तुमारे भरोसा उठता जा रहा है बिच्छा मैं यह गह रहा हूँ जैसा लिखने वाले वैसे गाने बाले कि अगाने की तरज में गादिया कौम सा था है अगाने को नमों ओड़ा कुछ दिवाना कायता है आठीज गाने की तनिशा जी कह रही है की डिस्कॉरड के वरिफिकेशन में डिफिकल्ट कुश्चन पुछते हैं कह भिए बहुत इजी कुश्चन रहते हैं मॉडेटर सापको गाइड भी कर देंगे तो उतनी टींशन में आप जाइन कर लीजे हाँ एक चीज ये है कि डिस्कॉर्ड का वेरिफिकेशन लंबा होता है ताकि हम जानना चाहते हैं कि आपको क्या मतलब देखे हम नहीं चाहते कि किसी भी तरीके से गलत उपयोग किया जाए इसलिए वेरिफिकेशन लंबा होता है मुश्किल कोश्चिन उतने नहीं होंगे ठीक है आप फसें आसीज भाई आसीज भाई ये मानों ने कम लिखा है बता हूँ जो आपने अभी गारे अचा हाँ मैं सोचा कि वो गिंद के चार लाइन लिखा था इतना लंबा कैसे पढ़ डाला इसनों वही तो मैं पसाने के लिए देख रहा था कि मानों ने लिख दिया था भाईया ये वान लिखा ही नहीं बंदे इतना खड़े बना दिया भाई मानो टेंशन न ले भाई कोई कोई तो आएगा जिसकी गाने की जो अच्छी होगी तो तु पक्का मानो भाई के और अपने सारे सूपर चैट जो है आपने मानो भाई के और इनके पाई भाई के सारे उसी दिन पढ़वा दिये जाएगे जिसन संदिपन्दात आएगे ठीक है मेरे प्यारे भाई हूं कोई मोमिन क्योंकि काफी स्ट्रीम शल लाए है इस वज़े से हो सकता है कि मोमिन शाय当 हमसे बहتर उनको समझते हूं तो इस वज़े से जो है शाय हमसे डिबेट ना करना चाहते हूं इसलिए मोमिन भाई हमारे नहीं जोईन कर रहे हैं तो हम stream close कर रहे हैं अभी के लिए, बाकि आप सब जल्दी से एक comment लिख के बता दीजिए, कि live chat में बता दीजिएगा और कोशिश करिएगा कि detailed suggestion वो आप comment में लिख दीजिएगा, क्योंकि मैं सारे comments पढ़ता हूँ, आप सबको पता है, क्योंकि सबको star मिलता है, सबको heart मिलता है, तो आप सबको पता है कि आपके सारे comment पढ़े जाते हैं, और मैं personally पढ़ता हूँ, तो comment करिएगा, detail में बताईएगा कि क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, और कैसे बहतर कर सकते हैं, जे, अच्छा एक और एक question है, सेन पले भाई का, भाई मेरे description में heated debates का link किसी ल मेरी आवाज आ रही है, भाई कोई confirm करता है, मैं को लग रहा है, नेटवर्क उड़ गया, अरे आ रही है, मैं खुद mute पर बोले पड़ा था, उन्हें mute किया गया मैं को, नई मैंने नहीं किया, मैं क्यों करूँगा, आच्छा ठीक, कोई बात नहीं, फिर कुश announcements कर देते है अपने प्यारे भाईयों के लिए, कि एक्स मुसलिम दीदी कह रही है, सुल्ताना जी हमारी, ब्रमर आक्षास भाई, थांक यू, किसलिए मुझे बिलकुल आइडिया नहीं है, लेकिन इनको देखके announcement यह है कि परसों, जो हमारी podcast होगी, सुल्ताना जी के साथ होगी, आप स कुछ सीखने को मिलेगा, इसलाम के बारे में, उसके बाद प्रयत्मरत है, कि किसी दिन सनाता समिक्षा जी से contact रुपाए, उनको invite करेंगे, podcast के लिए, और कुछ और हमारे पार्थ की जो है तबियत खराब होगी थी, इसकी वज़े से वो Gems of Christianity की stream नहीं कर पाया, वो तो इसलिए आपको धन्यवाद का, क्योंकि इनका शुरूम मैंने कमेंट पड़ा था कि हमारे चैनल की वज़े से इनको हिंदी सिखने में आसानी हुई है, तो हो सकता है शायद है, इसलिए थैंक्यू, not sure, बट कहा था उन्होंने अरे मैं यह गह रहा हूँ कि आप पुराने वीडियो देखिए, अभी तो हिंदी काफी करप्ट हो गई है, मेरी मोमनों के साथ डिबेट करते-करते, पुरानी वीडियो देखिए, उसमें और शुद्ध हिंदी है सनातर रिवीज को भी दिया, अरे सनातर रिवीज फेवरेट है, कुश्वाह जी की टीम से मेरा इतना positive vibe आती है उस बंदे से, literally, he's just like the best part है वो और कुश्वाह जी तो भाई है ही, कुश्वाह जी ठीक है, थोड़ी देर के लिए आपको उप्रथा कर लेते हैं, अपने हिंदु भाईयों के लिए कर लेते हैं, भाईयों कोई प्रश्णों पूछ लीजे, फिर पांच मेट जो है आपके साथ spend करके, फिर हम stream close करते हैं, क्योंकि कोई moment नहीं आ रहा और गुड़ा कहा रही, एटेड डिबेट भाईया, क्या moment भी DC जोईन कर सकते हैं, HD का नहीं, उनके लिए हम लोगोंने बनाया था, एक डिस्कॉर्ड बनाया था उनके साथ डिबेट आदी करने के लिए, लेकिन वो इतने मकार होते हैं, कि सालोंने कंप्लेंड करकर के वो पूरी DC उडवा दी थी, तो, भाई, सर्वर और आईडी उड़ा देते हैं, हमारी क्या इन्वाइट करें ऐसे लोगों को, इसलिए हम लोग मोमिनों को नहीं लेते हैं, परशुराम जी कहा रहा है, कि हिमावारी चलो, देखता हूँ, कौन, ये हैश कि महनद बहुत अच्छी कर रहा है, उनकी स्टड़ी बहुत अच्छी है, एक स्फेरिकल सनातनी जी है, उनको एक बार जरू चेक आउट करिएगा आप लोग और इस बार कनफर्म है, इस मंडे बिलकुल मैं स्कीप नी करूँगा, इस मंडे पक्का हमारा पार्ट थी आने वाला है, और इस बार तगडी रिसर्च के साथ आने वाला है, डिनॉमिनेशन और काउंसिल्स के उपर, तो मज़ आएगा, अब तक मेरा गला भी ठीक हो जाए तो आज सकते हो लोग भी, और अजय भाई भी शायद अगर उनके पास समय होतो, वसे तो उनकी वितवित खराब है, उसकी वितवित खराब है, वह जैसे से मैनेज कर रहा है, यहाँ पर आगया बहुत बड़ी बात है, तो आप लोग को नहीं पता है कि आजय को यूटूब भी आपका DC सर्वर जॉइन कर सकते हैं, नहीं, मेरी पैरी बेहन, योगेश्वर जी कह रहा है कि ब्रह्मराक्षस कहां से पढ़ना स्टार्ट करें, चलो अब अब अजय चला गया है, तो तत्तो बोद प्रकास से पढ़ना स्टार्ट करो, क्योंकि आपने नाम भी योगेश जरूर पढ़िएगा, एक सत्यार्ट प्रकाश, एक तत्तो बोद, एक भागुत गीता, बिल्कुल भाई, तीनों पढ़ो, आपका दिमाग खुल जाएगा, खुल जाएगा दिमाग पूरा, तीनों पढ़ो, एक साथ पढ़ो जादे ही तो, इन फैक्ट मैं ऐसे बताऊंग अगर तत्तो बोद समझ में नहीं आ रही तो है, मैं गीता फेष्ट है, लेकिन गीता मैं इसलिए कह रहा हूँ कि तत्तो बोद और सत्याथ प्रकाश पढ़िए ताकि आप गीता को पूरता समझे सकें, क्रिप्टो फैमिली जी कह रहा है, आसक हाइपर क्वेस्ट से कोई बात हुई, सर अभी उनसे बिल्कुल बात नहीं हो पाई, लेकिन स्लोली स्लोली हम लोग बात करेंगे, पॉड्कास्ट वाले सेग्मेंट के लिए, गोल्टिक भाई बता रहे हैं कि ब्रहमराक्षा सांग के दर्शन कहां से पढ़ू, बताओ, नहीं तो सप्लाई बन कर दूँगा, इनको डिस्कॉर्ट पर बुला लिजा, मारे पास पीडियाफ रखे हुएं सारे दर्शन के, तो हम प्रोवाइड कर देंगे, आपको फ्री में भी मिल जाएगी, और जो है, आप चाहें तो हार्ड कॉपी चाहते हैं, तो आप बहुत इजी अवेलिबिलिटी करवा देता है, समाज, गोल्टिक भाई कहा रहे हैं, तो के हाँ यहाला कुशन लिया जा चुका है, ठीक हमाज़ा शायद एक मोमिन जुड़े हुआ है, मोमिन भाई, आप मोमिन है? जी बैटमैन जी, अल, जी मोमिन है सर आप? अरे सर मैं जब आप जोइन होता हूँ यार, आप लोग बोलते हो मोमिन की लाईवे निकाल देते हो यार, जी सर आपको बैन किया जा रहा है, आप दिसकार्ट पर जोब से के कोई बात करने हो, ठीक है कि लेटर, किल हेटर्स, किल हेटर्स, अच्छा-च्छा, ठीक है, ठीक है, अरे हां तो कुभलाएगा, अच्छा, बता, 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 अपने हम जरूर मारेंगे खेला कहा से कहलोगे आरे समाज से की हिंदू धरम से आरे समाज से की हिंदू धरम जो है यह क्या है इसका बिलीफ के है यह हमारा भाई जो है मोमिन है असल में अपने मोमिन दोस्तों के साथ जा रहा था फिर रास्ते में गढ़ा और यह गिर गया और मोमिन उसके उपर गिर गया काफी काफी उत्सुक अवस्था में था तो वो दर्द है उससे जो इससे सदमा लगा है उसकी वज़े से इसकी ये स्थिति है जी बैड मैं अच्छा अच्छा इसको अजय से बात करना है न सुनना जो भी नाम है आपका बैड मैं एक मेटा रुद्रवाई जो डाए उसकर वार को लाइव करने का उसने कहा है यानि की है तो आहिए चुले क्वेए इथने हो Teil喔 क्यों बैक्स्टेज होने का शौक होता है तुमको थोड़ा सा सुन लिया करो अजय ने बोला शुक्रवार ये शनिवार दोनों इसकी एक दिन प्रोबैबली वो या तो शुक्रवार को लाइव करेगा आज उसकी लाइव में तुक्य चैनल पर आज या सरचमा चैनल मिल जाए कोई शुनिए कोई शुनिए हाँ बताओ रूद्रा ले रहा है बैडमान दो में टुक जाओ ले रहा है कोई पूछ रहा था ना सांख में क्या कहां से पढ़ना चाहिए इश्वा कृष्ण की सांख कारिका वो ओल्डस टेक्स्ट है सांख का अभी जो हमारे पास अभी बस इसकरी आये तहर में चलता हूं भई नानी बहुत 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 सांख कारिका पढ़ली जी ने लिखी है और एक तो यार पुराने लोग जो जातिवादी नहीं हुआ करते नाम के आगे वूसम नहीं लगाए खते है समझें नहीं आता किसकी बात चल लए है कुछ ऐसे एक शुकला कुछ ऐसे कुछ कुछ लगाता है तो आज आजा था कि भगवान कृष्ण की बात नहीं हो रही है हम और हमारी ओटियंस हम लोग साथ हमिलके थोड़ा सा मिच्शूर होने कोशिश करेंगे पूरी कोशिश करेंगी कि भाई कोई गालिया ना दी जाए हां बैटमन भाई बाई गाली दोगे तो फ़री मैंने चला जाओंगा यहांसे क्यों डिवेट गाली होती नहीं है अरे मैं नहीं दे रहे यार तुछ रूटा कहरा हूं भाई की गाली नहीं देंगे अच्छा अभी एक अभी जो मिन आया था में गाली दीखेगा है मैं इसको गाली नहीं दी बिल्कुल बता तो भाईया निकाल दो ऐसे लोग को डिरेक्ट और क्या है निकाल दिया मैने गाली दो गया तो फिर वो ठीक नहीं रहेगा पहले अगर आप शुरूआत करो तो फि किताबों पर डिबेट कर सकते हैं आपको किक किया जा रहा है मेरे प्यारे भाई ऐसा नहीं है कि अब बैट में लिया है उसमें आर्थ अठाने के पहले जितना कुछ भी था वह आपके पिता जी का नाम है तो सत्याथ प्रकाश को आपने अपने पिता जी के नाम से जोड़के गल्ती की और यह मैं सत्याथ प्रकाश की जो है बहुत देज़ती मानता हूं इसलिए आपको सब्सक्राइब करते हैं कि अधियुक्त कर देते हैं तुमिज नाम की चीज नहीं नामक प्राणी क्या था मोमिन का जाए यह एंटिथियस्ट है इसका आवाद मैंने कहीं सुना सुना लग रहा है अरे उनी का चेला विला है अपना छोटा सा दावा करने वाला अरे क्या नाम था है जो बच्चों की तरह बात करता था अली अलीकर के नाम था उसको शायद जिसका अपना टेलग्राम पर चैनल अरे पार्थ क्या नाम थे आरे उसका जो शुरुआत में आया था शुरुआत में रगड़ा था बहुत चिला रहा था फिर फिर हम लों डिसकेशन किया था कि भाई पॉइंट सही था लेकिन आवाज नहीं जा रही थी फिर जब अगली बाराया था तो वो फुल करके जो है फिर रगड़ा था उसको अच्छे से जो टेलिग्राम पर नहीं चलाता अपना छोड़े-छोड़े बच्चों चन्वर्ट करता लिए तो वो इमान आरे टेलिग्राम पर इमान रिस्पॉंसर ये डिस्कॉर्ड पर वो दोनों चूती हैं ये तो मुझे लगड़ा थे हो टेलिग्राम पर चैनल है एक्स हिंदू करके और इसका साहिड मुझे लगड़ा में इस डिबेट हुआ है इसका जो आवाद सुनकर अभी इस चूतिय की बात तो नहीं कर रहे हैं नमन नमन नम पढ़िया अरे वो पाकिस्तानी है भाई उसके उसकी बुद्धी पहला शब्द बोलेगा तो पता चल जाएगा इसकी मम्मी जो है पहले इसकी बुगा थी यतनी अच्छी स्ट्रीम जा रहे थी विया सुरुष अभी तक शांत वैठे होते हैं इनके चुले खतम नहीं होते हैं गाली सुनने के चलो कोई शू नहीं है हमारे ब्लास्फेमी नहीं होती है वो मूर्ख है जो विद्ध्या को गालिया दे रहा है इसलिए वो मूर्ख ही रह जाएगा हमेशा चलो हमारे रहमतुल्ला आले हमारे नभी रूद्रा भाई अपना वेक्तब रखी पर स्ट्रीम करते हैं क्योंकि इस पर कॉपिराइट स्ट्राइक आने वाली है क्योंकि वो जो म्यूजिक प्ले की गई है उसके शॉर्ट में वो एक शुरॉट में एक जोड़ा रहा था जो यह बतारा था गी यह लोजिक दे रहा था है AIDS इदा करने से AIDS कटम हो जाती है Difference हाँ हाँ भई भई difference हैस्टाइग say no to kids like difference तक गरब बात के भी option है आपके पास तो अचाब यह सलमान आया इसका क्या करना है टाइम तो हो रहा है क्यूकि आज का सलमान भाई जल्दी से बता दीजिए सल्मान भाई आको ब्लॉक कर दिया जाएगा तीन तकी किलिटे में आप नहीं बोले कुछ यहाद करने के मूझ में आ पहले कवर कर लेते हैं हाँ सल्मान भाई को अग्ली बाल जूड़ पाएं चीक है कुल्मला के हमारे उद्रा भाई बताना चाहते हैं कि अब आश्चन लीगल होना चाहिए और इसली लीगल होना चाहिए कि डिफरेंस जैसे बच्चे होते हैं जी आचारे आशीश रफन जी जी मेरा यही कहना है हर बार और जब जब जुड़ता हूँ कि तो रहा सास्त्रा ध्यान करना जरूरी है और ऐसे मुलेचों का मलेच हंटिंग करना भी जरूरी है वह आप की उपर में हैं कि आप कि सुरुक में कर रहे हैं वाकि जो अनपर गमार है इन लोग को समझा कैसे फाइदा तो नहीं दिक इतना समझा सकते हैं आखरी में फिर अपने अपने अंदर च्छत्री गुन जरू रखे और च्छत्री गुन बहुत काम आएगा जैसरी राम बहुत बहुत धन्यवत त्यारे भाई आर्या जी तो सभी भाईयों से वही निवेदाना जाने के बाद एक कमेंट जरूर करें अपना फीडबैक जरूर रखें और हाँ मेरे पास दर्शन और वेद और हमारे उपनिशद और मनुस्मृति और कुछ और ग्रंथों की जिस त अगर आपको कहीं नहीं मिलता है तो आप हमें डिस्कॉर्ट सर्वर पर आईए में को एक बार आपके लिए अविलेबल करा दूँगा और इसीक साथ अगली स्ट्रीम हमारी पक्का होगी मंडे को इस बार स्कीप नहीं करूँगा ध्यान से और सभी को धन्यवाद नमस्ते जारवत शुब्रातरी मिलते अगली स्ट्रीम में बहुत बहुत धन्यवाद आ रहे जी तो आज की स्ट्रीम जो उत्ती लंभी हम नहीं कर पाए कि हमारे मोमिनों को काफी अकाल पड़ा रहा अभी लास में जाते जाते हैं हमारे पास एक मोमिन आया है लेकिन आप क्योंकि इतना कह दिया गया है तो फिर जो है ना क्लोस करना काफी बेगैरती वाली बात रहेगी तो इस वज़े से चले ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे भाईयों आपका जो लोग हमारे साथ इतनी देर तक जुड़े रहे एक बहुत स्पेशल धन्यवाद उन लोग एक बहुत स्पेशल धन्यवाद उन लोगों के लिए जिन्होंने स्ट्रीम को शेर किया धन्यवाद हमारे पैनलिस्ट को जिन्होंने हमारा साथ दिया जिनकी वज़े से स्ट्रीम इतनी प्रॉपरली चल पाई जिनकी वज़े से हमारी ओडियंस को इतना कुछ सीखने को मिल तो ठीक है धन्यवाद जै श्री राम हर हर महादेर